इरान के बंकर में घातक मिसाइलों का ऐसा जखीरा मौजूद है जो इसरेल को विनाश करने के लिए काफी है शायद यही बज़े है कि अब इसरेल इरान के पर्माणू ठिकानों पर इसलिए हमला करने जा रहा है ताकि इरान के पर्माणू हमलों से बचा जा सकते ज़रा देखिए खुफिया रिपोर्ट के आधार पर इस्रेल इरान के किन परमाणू ठिकानों पर हमला करने जा रहा है इस्रेल के अफ़ार दे टाइम्स आफ इस्रेल के मताबिक इरान के फोटो और नटाजन परमाणू ठिकानों पर इस्रेल हमला करने जा रहा है खबरों में दावा किया गया है कि इसरेल अपने लड़ा को विमाद F-35A और F-15E-X को हमले में इस्तेमाल करने जा रहा है 80 मीटर गहराई में मौझूद इरान के फोडो परमाणू ठेकाने पर 30,000 पाउंड बंकर ब्लस्टर बम गिराने का प्लान है ताकि 80 मीटर गहराई में इरान के फोडो परमाणू ठेकाने को तबाख किया जा सके दाबा किया जा रहा है कि 1200 किलोमेटर दूर मौझूद फोडो परमाणू ठेकाने को अगर इस्रेल के F-35A और F-15E-X लड़ाकों विमान तबाख कर देते हैं तो ये इरान के लिए बहुत बड़ा नुक्सान इसाबित होगा ऐसा नहीं है कि इस्रेल के हमले का दाबा खोखला है क्योंकि इस सुवत इस्रेल के फाइटर जेट इरान के परमाणू ठेकानों पर जबरदस्थ हमला करने की प्रैक्टिस कर रहे हैं एफ-35A और एफ-15E-X लड़ा को एक ऐसा अभ्यास कर रहे हैं जिसमें इस्रेल से इरान के बीच और सक 1500 किलोमेटर दूर पर बम गिराना है हमले से जोड़ी इस खबर के पुष्टी एक और खबर भी कर रही है International Atomic Energy Agency यानि IAEA ने ऐसा खुलासा किया है जो वाकई दिल तहला देने वाला है IAEA के चीफ राफेल ग्रासी ने मीडिया को गताया कि इरान के परमाणों ठेकानों पर इस्रेल के हमले का खत्रा बढ़ चुका है जिसकी वज़े से इरान में अपने कई परमाणों ठेकानों को बंद कर दिया है राफेल ग्रासी के मुताबिक IAEA के अधिकारी इरान के परमाणों ठेकानों का निरिक्षन नहीं कर सकते जिनकी जाच रोज होती थी इरान में इस्रेली खत्रे को देखते हुए परमाणों साइटें बद का भी है और अधिक्षन नहीं कर सकते हैं इरान ने भी कच्छी गोलिया नहीं खेली है इरान को भी कही न कहीं दूस से जबरदस्त मदद मिल रही है इस वक्द इरान दुनिया में आत्मखाती ध्रून बनाने में काफी आगे निकल चुका है उसके पास हजारों की दादाद में बलेस्टे, क्रूस और हाइपरसोनिक मिसाइले हैं जिसमें से कई पर्माणो वम से बहुत कम वक्ष में लैस हो सकती है इसी वज़ा से दावा किया जा रहा है कि इरान के पर्माणो फैसलेटी पर हमला करना इस्रेल के लिए इराक और सीरिया की तरह आसान नहीं होने वाला है सबसे पहली बाद इरानी पर्माणो फैसलेटी बिखरी होई है और उनमें से कई पहाड़ीों में इस्थित है दूसरी बाद ये कि इस्रेल से इरान के पर्माणो फैसलों तक सीधी उडान के लिए भी हवा में इंधन भरने या इंधन भरने के लिए लैंड करने की अवश्यक्ता होगी इरान और इस्रेल के बीच जॉडन, इरान और सौधी अरब इस्थित है जिन मसे कोई भी इस्रेली लड़ाको विमान को ना तो लैंडनिंग के अजाज़त देंगे और ना ही अपने अस्थित है और आन पदने के मनजूरी देगा तीसरा ये है कि इस्रेल से इरान के बीच की दूरी अच्तार सौ किलोमेटर दे जहाँ पर इस्रेली वायूसेना के लड़ाको विमानों के लिए परमान और फिकानों पर हमला करना जरा भी आसान नहीं होगा अब चनाँच रजीम इस्राईल दस दस पा खता बकने इन बार पासुख एरान हमान तोरी के मुनीराई मसल्ला इलाम करदन इधर इस्रेल के पी-म बैनमिन नेतन्याहू फाइटर जट एफ-15 बेस का दोरा कर चुके है नेतन्याहू भले ही इरान को दबाही की धमकिया दे लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत खदरनाक है जरा देखिये इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है युद्ध तो होना अभी बाकी है इरान को अपनी मिसाइल और ड्रोन ताकत पर जबरदस्थ भरूसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इसरेल के बीच चल रही जंग से दूर हो जा जरा देखिये कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकत इरान के पास नो ऐसी बलेस्टिक मिसाइल्स हैं जो हजारों किलोमेटर दूर इसरेल पर हमला बोल सकती है इन मिसाइल में अगर सबसे खतरनाक मिसाइल की बात की जाए तो वो है सेचिक ये मिसाइल 17,000 किलोमेटर प्रतिगंटे की तेजी से 2500 किलोमेटर दूर हमला कर सकती है तो वहीं किबर मिसाइल की मारख्षम ताक 2000 किलोमेटर है इसके साथ ही हज कासेम की अटांकिंग रेंज 1400 किलोमीटर है। इरान के पास क्रूज मिसाइल भी है जो न्यूक्लियर पावसलेस है। इसकी रेंज 3000 किलोमीटर है। इरान ने अपने डून के जखीरे में भी खास काम किया है। पूरे मिडलीस चित्र की बात की जाये तो इरा इरान आत्मधाती ध्रोन का सबसे बड़ा निर्माता है। इरान के पास मोहाजर 10 नाम का घातक ध्रोन है, जिसकी रेंज 2000 किलोमीटर है। तो वहीं मोहाजर 10 अपने साथ 300 किलोग्राम का विस्पो टक भी ले जा सकता है। अब सवाल उड़ता है कि इरान ऐसे हालत में क्या कर करता है। खोल मिलाकर अगले 24-48 घंटे में अगर इसराइल इरान पर परमाणू हमला करता है, तो पूरा पश्ची मेश या परमाणू भट्टी में भस हो जाए। तो एरान ने इसराइल पर ताबर तोड़ कई हमले किये हैं और दावा किया है कि ये तो अभी ट्रेलर है, असली युद्ध अभी बाकी है। ऐसे में अब सवाल ये है कि क्या अब होगा परमाणू युद्ध? पूरा तो इसराइल और इरान जन से पूरी दुनिया खौफ में आ चुकी है। इरान ने पांच घंटे तक इसराइल पर मिसाल और ड्रोन हमले किये है। इरानी जनरों का दावा है कि ये तो अभी ट्रेलर है, युद्ध भी बाकी है। और इस बीच कुछ रिपोर्ट अब दावा किया जाने लगा है कि अगर इरान पर इसराइल और अमेरका मिलकर हमला करते हैं तो ऐसी सिती में रूस इरान के साथ युद्ध में कूट पड़े अगा, देखियो ये रिपोर्ट। इसराइल से युद्ध इरान के साथ रूस अगर इसराइल, अमेरिका, ब्रित्र और पश्यम देश ये सोच रहे हैं कि हम इरान को अगले 48 गंटे में तबाह कर देंगे तो ये गलत फैमी वो जितनी जल्दी दूर कर सकते हैं कर ले क्योंकि कुछ खुफिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि राश्रोपति पुतिन का रूस इरान का जंग में साथ बेने जा रहा है दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि अगर अमेरिका, बिटन और इस्रेल मिलकर इरान पर हमला करते हैं तो रूस की घातक मिसाइले, धून और लड़ाकु जहाज इरान को बचाने के लिए जंग में सीधे कूद पड़ेंगे राश्वपती पोतिन ने इरान को खुफिया तरीके से पूरा वार प्लैन पहुचा दिया है पश्य मीडिया के जानकारों के मुताबिक इस्रेल पर इरान का सीधा हमला साबित करता है कि इरान को रूस से हमले की हरी जंडी पहले ही मिल गई थी अब सबाल औरता है कि रूस इरान को बचाने के लिए अमेरिका, ब्रिटन, इस्रेल और नाटो देशों से जंग क्यो करने पर उतारो है क्या इरान को बचाना रूस का मिशन बन चुका है ज़रा देखिये क्यो रूस इरान का साथ जंग में देने जा रहा है दो साल से ज्यादा समय से चल रही रूस इरान जंग में इरान जंग कर रूस का साथ दे रहा है इसलिए रूस इरान का जंग में साथ देने के लिए तयार हो चुका है इरान योकरेन युद में रूस को हजारो गाती ड्रोन शाहिब 136, मुहासे 10 जैसे ड्रोन दे रहा है जिसके जरिये रूस योकरेन को जग में रौन चुका है यहां तक की खुफिया रिपोर्ट में ये भी दावा किया गया है कि इरान ने रूस को यूकरेन जंग में अपनी घातक में साई ले तीन लाख तोप के गोले दस करोड गोलियां तक दी हैं और उसके बाद भी हजारों रॉकेट जंग का सामान रूस अभी भी भी भेज रहा है डेफेंस एक्सपोर्ट्स का दावा है कि पोतिन इरान के एसान को दिल से मानते हैं और इरान से वफ़दारी दिखाते हुए अब जंग में इरान का साथ देने जा रहे हैं रूस के दम से ही इरान ने इसरेल पर घातक हमले किये हैं और दीन साथ दीस मिसाईल और गूम से हमला किया है बरादरान व दूस्तान मान दर मनतके के एलात मुदादी अमरीका दर आन किशवर हा दाराई पाईगाह निजामी इस इलाम करदीम के हदफ मा दर दिफाए मशरू सिर्फन तन्बीह रजीम इसराईल हस्त इरान के साथ मुस्लिम वार्ड, इसरेल के साथ नाटू इसरेल और इरान की जंग में दुनिया तेजी से बट रही है जहां रूस इरान के साथ खड़ा है तो वहीं अमेरिका, बिट्र, फ्रांस समेथ तमाम पशिमी और नैटो देश इसरेल के साथ खड़े है अब ज़र आप ये भी जान लीजिए कि इरान के साथ मुस्लिम वाल्ड के कौन-कौन से देश खड़े है और कौन से मुस्लिम देशों ने इरान के साथ गद़दारी किये पहले आप ये जान लीजिए कि जब इरान आधी रात में इसरेल पर भायानक हमले कर रहा था तो उस सुख अरब देश जॉर्डन ने इरान के घातक हमलों को नाकाम करने के लिए क्या किया टाइमस अफ इसरेल ने इसरेली सेना के सूत्रों के हवाले से बताया है कि जॉर्डन के जट विमानों ने उत्तरी और मध्धी जॉर्डन से होकर इसरेल की ओर जाने वाले दरजनों इरानी ड्रोन को मार गिराया है जॉर्डन की तरफ से इस्रेयल की मदद के लिए अपने जेट भेजना एक बड़ा कदम है इस्रेयली सूत्रों का कहना है कि इरान के ड्रोन जॉर्डन घाटी और हवा में उतारे गए थे और यरुशलम की ओर जा रहे थे लेकन उससे पहले ही जॉर्डन की फाइटर जेट्स ने इरान के ड्रोन को मार किराया इरान जॉर्डन की गद्दारी से बेहत नाराज है इस्रेयल की मदद करने के लिए इरान की IRGC ने जॉर्डन को धमकी दी है कि अगर वो इस्राइल की और मदद करता है तो इरान का अगला टारगेट जॉर्डन होगा एक पश्यमी न्यूज एजनसी ने इरान के सूत्रों के हवाले से दाबा किया है इरान की सेना जायोनी शासन के खिलाफ हमले के दोरान जॉर्डन की गदेविधियों की सावधानी पूर्वक नेगरानी कर रही है और अगर जॉर्डन हस्तक्षिप करता है तो इरान का अगला टारगेट जॉर्डन होगा इस्रेल पर इरान के हमले के बाद से पूरे इरान में जश्ट मनाया जा रहा है इरान का दावा है कि उसने कई घंटे तक इस्रेल पर हमले किये लेकिन वहीं इस्रेल और अमेरिका का दावा है कि उसने इस्रेल के 300 से ज़ादा ड्रोन और मिसाइलों को मार गिराया है जरा देखिए इरान के कितने ड्रोन और मिसाइले दबा हुई है इरान ने इस्रेल पर करीब पांच घंटे तक हमला किया इस्रेल पर इरान के हमले की दौरान अमेरिकी सेना ने 70 से जादा ड्रोन और कम से कम 3 बैलस्टिक मिसाइलों को मार गिराने का दावा किया है इस्रेली सेना का कहना है कि उसने इरान द्वारा दागे गए करीब 99-30 ड्रून और मिसाइल को मार किराया है दावे की मुताबे इरान के 170 मिसाइल और ड्रून को इस्रेल के बाहर ही मार दिया गया जबकि एरान की 30 क्रूज मिसाइले एक भी इस्रैली एर स्पेस में नहीं घुस्पाई 30 में से 25 मिसाइले तबाह कर दी गई एरान की 120 बैलेस्टिक मिसाइले दागी गई जिने तबाह करने का दावा किया गया है लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि एरान की कुछ बैलेस्टिक मिसाइलों ने इस्राइल के निवात्म ऐर बेस में गिर गई थी इस्राइली सेना ने माना है कि उसे मामूली नुकसान हुआ है कुल मिलाकर एरान के 320 ड्रॉन और मिसाइलें तबा हुई एरान नेखाया ट्रेलर इस्राइब तो अभी बाकिये पिछले कुछ घंटों में जो हालात पश्शिम एशिया में जंग से बने है उससे ऐसा लग रहा है कि अमेरिका, बिटन जंग में सीधे तोर पर कूट पड़े है इस्राइल भी इरान पर जबावी हमले की तैयारी कर रहा है इस्राइल के पिम बैन्यमी नेतनियाहू फाइटर जेट एफ 15 बेस का दोरा कर चुके है नेतनियाहू भले ही इरान को तबाही की धंटिया दें लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत खदरनाक है ज़रा देखिये इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है युद्ध तो होना अभी बाकी है इरान को अपनी मिसाइल और रून ताकत पर जबरदस्ट भरुसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इस्राइल के बीट चल रही जंग से दूर हो जाओ ज़रा देखिये कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकत इरान के पास नो ऐसी बैलेस्टिक मिसाइल्स हैं जो हसारों किलोमेटर दूर इस्रैल पर हमला बोल सकती है इन मिसाइल में अगर सबसे ख़दरनाक मिसाइल की बात की जाये तो वो है सेच ये मिसाइल 17,000 किलोमेटर प्रती घंटे की तेजी से 2500 किलोमेटर दूर हमला कर सकती है तो वहीं खीबर मिसाइल की मारफशमताद 2000 किलोमेटर है इसके साथ ही हज कासेन की अटैकिंग रेंज 1400 किलोमेटर है इरान के पास क्रूज मिसाइल भी है जो न्यूकलियर पावर से लैस है इसके रेंज 3000 किलोमेटर है इरान ने अपने ड्रोन के जखीरे में भी खास काम किया है पूरे मेडलिस्ट क्शे तरकीबात कीजाए तो ईरान अटगाती ड्रोन का सबसे बड़ा नर्माता है ईरान के पास मोहाज़ 10 नाम का धातक ड्रोन भी है जिसके रेंग 2000 किलोमेटर है तो वही मोहाज़ 10 अपने साथ 300 किलोग्राम का विस फो तक भी लेजा सकता है अमश एरान पत्का बमतकफा नेगद इसराइल वशिगरा योतर मे-300 यूमी में सुगीं शोनी ऐयूम ऐरानी पगश अट अलियूनות अवीरीत वाट तेखनोलोगीट चल बशिलोव कोऐलिट्सिया लोखमत खजका शियाखद इरतो अट रुबाम हमकरिया शिला यूमीम अब ऐसे हालात में अगर एरान रूस के साथ सीधे जंग में पूट पड़ता है तो फिर अमेरिका बिटन मिल कर भी इसराइल को एरान से बचा नहीं पाएंगे अब देखना होगा इरान का अगला कदम क्या होगा और इसराइल इरान के हमले का बदला कैसे लेता है चोंकि रूस अब इरान के साथ चटान बन कर खड़ा हो गया है पुरा अटालीस गहन्टे यही डेडलाइन है युद्ध की आर पार के युद्ध की इसराइल अपने दुश्मनों को वक्त बता कर मारता है समहलने का मौका भी नहीं देता है हमास के हमले के महज 72 घंटे बाद इसराइल ने ऑपरेशन शुरू कर दिया था लेकिन इरान के पास उतना टाइम भी नहीं है अगर ड्रोन हमले में हिजबुल्ला इसराइल की 14 सेनिकों को घाल करने में काम्याब रहा तो उसका मतलब ये है कि इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम इस हमले को रोक पाने के लिए बिलकुल भी तयार नहीं था इरान के आमले से भी इसराइल का आत्म विश्वास बढ़ गया है और नेत्याहूं की भी वार कैबिनिट के अंदर इरान से बदला लेनी की कस्मे खा रही है बिलकुल साफ है कि इरान इसराल युद्ध चलता हुआ नजर नहीं आ रहा इसराइल की तरफ से 100% कन्फर्म हो गया है कि वो इरान पर हमला करेगा इसराइल ने अपने मित्र देश के विदेश मंत्रियों को बता दिया है कि इरान पर पलटवार भ्यानक होगा और इरान को सवक सिखाने के लिए सभी मित्र देशों को इखटा होना होगा पश्चिमेश्या की युद्ध पहेली अब धीरे धीरे खुन रही है एक तरफ इरान के युद्ध पोत इसराइल की जमीन के आसपास समंदर के किनारों पर चक्कर लगा रहे है और दूसरी तरफ इरान अब दसगुना तेज हमले करने की धमकी दे रहा है किसी भी वक्त इसराइल और इरान का बेहत खतरनाक युद्ध छिडने वाला है दूसरी तरफ इसराइल पर तीन तरफ से हुए 180 डिग्री हमले के बावजूद भी घजा पट्टी पर इसराइल का कहर इतनी खतरनाक तरीके से टूट रहा है कि इसराइल ने सिर्फ एक गोले में 5,000 लोगों को मार डाला है यह हमला घजा सिटी के अलबस्मा IVF सेंटर यानि इन विट्रो फर्टिलाइजेशन सेंटर पर हुआ जहां पर हजारों की संख्या में मानव भून रखे हुए थे सबसे पहले हम बिटेन की विदेश मंत्री डेविट केमरून के उस बयान की चर्चा करेंगे जिसने इसराइल इरान युद पर 100% मोहर लगा दी है दरसल इरान के पलटवार के बाद इसराइल के मित्र देशों के तमाम विदेश मंत्री रक्षा मंत्री इसराइल के दौरे कर रहे हैं बिटेन और जर्मनी के विदेश मंत्रियों से इसराइल के विदेश मंत्री ने मुलाकात की है इसराइल के रक्षा मंत्री यॉफ गैलिंट ने इटली के रक्षा मंत्री से मुलाकात की है इसराइल के अंदर बिटेन के विदेश मंत्री डेविट केमरान और इसराइल के राश्टपती साख हगोर्स की मुलाकात हुई है और इस मुलाकात के बाद बिटेन की विदेश मंत्री डेविट किमरॉन ने इसाब कर दिया है कि इसराइल ने एरान पर पलटवार करने का फैसला कर लिया है इसराइल की राजधानी के अंदर और क्या चल रहा है इसके बारे में आगे हम बात करेंगे लेकिन सबसे पहले आपको ले चलते हैं तहरान जहां ऐसी रणनीती बन चुकी है कि युक्रेन और घजापट्टी से भी भीशन युद अटल हो गया है एक तरफ बिटेन की विदेश मंत्री डेविट किमरान ये ऐलान कर रहे हैं कि युद अटल है इसराइल हमला करेगा और दूसरी तरफ इरान के उप्विदेश मंत्री अली बागेरी ने एक बियान जारी किया है और बिल्कुल साफ साफ कहा है कि इसराइल को ये समझ लेना चाहिए कि इरान इस बार इसराइल के हमले का पलटवार करने के लिए 12 दिन का लंबा समय बिल्कुल भी नहीं लेगा इसराइल का हमला होते ही फौरण इरान के पलटवार की प्रतिक्रिया मिल जाएगी और इसराइल को दहला दिया जाएगा इसराइल की राजधानी तेल अवीव में इसराइल के बंतरी अपने साथी गडबंदन देशों के प्रतिनिद्यों के साथ युद के शुरुआत से पहले जबरदस बैठके कर रहे हैं और दूसरी तरफ इरान की राजधानी सेना दिवस मना रही है लेकिन इस बार सेना दिवस तेहरान की घुली सलक पर नहीं मनाया गया इस बार इरान ने सीक्रिट तरीके से एक बैरिक के अंदर अपना सेना दिवस मनाया है जो अपकी पिछले साल इरान की सेना ने आयातुला, रोहिला, खामनेई के मकबरे पर सेना दिवस मनाया था हाला कि एरान ने इसका कोई कारण नहीं दिया है कि उसने गुब तरीके से सेना दिवस क्यूं मनाया लेकिन इसे इसराइल के पलटवार के खौफ से जोड़ कर देखा जा रहा है एरान के सेना दिवस में बाकाइदा एरान के राज़्टपती अबराहीम रईसी का एक बियान भी सामने आया और इस बियान में उन्होंने कहा कि अगर इसराइल ने हमला किया तो इस बार प्रतिक्रिया बहुत बड़े पहमाने पर होगी और बहुत कठोर होगी अगर खुचकतरीन तार्रोजी अजनाहिये रजीम स्यूनिस्टी बेखाच वतन मासूरत बिगीरत वब मनाफ़ जम्हूरी इसलामी एरण यगीन बेदानेंट बर खुर्दी बिस्यार शडीद इरान को पता है कि इसराइल समुदर में भी कोई बड़ा एक्शन लेकर उसे चौका सकता है इसलिए इरान ने अपने युद्दपोत को लाल सागर की तरफ भेज़ दिया है इरान की नौसेना अपने वेपारिक जहाजों को बाकाइदा एसकौर्ट कर रही है इरान का युद्पोत जमरान फ्रिगेट अधन की खाड़ी में मौझूद है इरान को इस बात का डर है कि कहीं इसराइल उसके किसी वेपारिक जहाज पर अबजा न कर ले इसराइल के सामने इरान का गड़बंदन काफी कमजोर नजर आ रहा है एक तरफ इसराइल की सरकार अपने देश की राजधानी के अंदर इटली के रक्षा मंत्री के साथ मीटिंग कर रही है लेकिन दूसरी तरफ इरान अभी भी अपने सायोग्यों के साथ मजबूत रिष्टे की तलाश में लगा हुआ है इसराइल का पड़ोसी देश जौडन खुलकर इसराइल के साथ खड़ा नजर आ रहा है वेस्ट इशिया के बाकि इसलामी देश असमंजस में नजर आ रहे हैं और वो इस युद्ध से दूर रहने की नीती पर अमल करते हुए दिख रहे हैं इरान और रूस के विदेश मंतरियों ने आपस में फोन पर बाचीज जरूर की है लेकिन फिर भी ये गड़बंदन इसराइल के गड़बंदन के सामने बेहत कमजोर नजर आता है तोकि इसराइल के साथ अमेरिका ना सिर्फ खुलकर खड़ा है बलके अमेरिका के जनरल और अमेरिका फ्रांस और बिटेन का पूरा साजो सामान इसराइल की सुरक्षा में तैनात है इरान और उसके सायोग्यों के लिए इस वक्त भी सबसे बड़ी मुसीबत इसराइल का सुरक्षा कवज बना हुआ है लिबनान में एरान के सयोगी इस बुल्ला के पास एरान के द्वारा दी गई मिसाइल ही है और दक्षिन लिबनान में एक बार फिर इस्राइल पर टेस्ट फायर किये गए इसराइल पर 6 मिसाइले दागी गई लेकिन इसराइल ने 6 की 6 मिसाइले बेकार कर दी और उन्हें इसराइल की धर्ती पर गिनने से पहले ही मार दिया दूसरी तरफ इसराइल बेखौफ होकर गाज़ापटी में लगातार कोहरा मचा रहा है बीते 24 घंटे के अंदर इसराइल ने गाज़ा पट्टी में 24 ठिकानों पर हमले किये और इन में 56 लोगों को मार दिया है इसराइल अब तक 33,899 फिलिस्तीनियों को गाज़ा में मार चुका है और 76,664 फिलिस्तीनियों को घायल कर चुका है दूसरी तरफ फिलिस्तीन हर साल की तरह इस साल भी 17 अपरेल को कैदी दिवस मना रहा है इस वक्त भी इसराइल की जेलों में साड़े 9,000 फिलिस्तीनी राज़नीतिक कैदी मौजूद है इन में से 561 को उम्र कैद की सजा मिली हुई है गाजा पट्टी में 7 अक्तूबर से 15 मार्च के बीच 394 ऐसे हमले हुए जो संयुक्त राश्ट से जुड़े संगठनों पर हुए है जिसमें संयुक्त राश्ट का जंड़ा पहरा रहा था और इन हमलों में भी 408 विस्तापित दोगों की मौत हुई पर्माणू शुद्ध इरान मरेगा या फिर मारेगा अगर इस्रेल ने धोखे से भी इरान के पर्माणू ठिकानों पर हमला किया तो ये तैय मानिये कि इरान के सुप्रीम लीडर के आदेश पर इरान के टॉप जनरल इस्रेल पर सीधा हमला पलग जपकते ही करतेंगे इरान के पंकर में घातक मिसाईलों का ऐसा जखीरा मौजूद है जो इस्रेल को विनाश करने के लिए काफी है शायद यही वज़े है कि अब इस्रेल इरान के पर्माणू ठिकानों पर इसलिए हमला करने जा रहा है ताकि इरान के पर्माणू हमलों से बचा जा सकते जरा देखिये खुफिया रिपोर्ट के आधार पर इस्रेल इरान के किन परमाणू ठिकानों पर हमला करने जा रहा है इस्रेल के अफ़ार The Times of Israel के मताबिक इरान के फोटो और नटजन परमाणू ठिकानों पर इस्रेल हमला करने जा रहा है खबरों में दाबा किया गया है कि इसरेल अपने लड़ा को विमान F-35A और F-15E-X को हमले में इस्तेमाल करने जा रहा है 80 मीटर गहराई में मौझूद इरान के फोडो परमाणू ठिकाने पर 30,000 पाउंड बंकर ब्लस्टर बम गिराने का प्लान है ताकि 80 मीटर गहराई में इरान के फोडो परमाणू ठिकाने को तबाख किया जा सके ताबा किया जा रहा है कि 1200 किलोमेटर दूर मौझूद फोडो परमाणू ठिकाने को अगर इस्रेल के F-35A और F-15E-X लड़ाकों विमान तबाख कर देते हैं तो ये इरान के लिए बहुत बड़ा नुक्सान थाबित होगा ऐसा नहीं है कि इस्रेल के हमले का दाबा खोखला है क्योंकि इस सुवक्ट इस्रेल के फाइटर जेट इरान के परमाणू ठिकानों पर जबर्दस्थ हमला करने की प्रैक्टिस कर रहे हैं एफ-35A और एफ-15E-X लड़ा को एक ऐसा अभ्यास कर रहे हैं जिसमें इस्रेल से इरान के बीच और सक 1500 किलोमेटर दूर पर बम गिराना है हमले से जोड़ी इस खबर के पुष्टी एक और खबर भी कर रही है International Atomic Energy Agency यानि IAEA ने ऐसा खुलासा किया है जो वाकई दिल तहला देने वाला है IAEA के चीफ राफेल ग्रासी ने मीडिया को बताया कि इरान के परमाणों ठेकानों पर इस्रेल के हमले का खत्रा बढ़ चुका है जिसकी वज़े से इरान ने अपने कई परमाणों ठेकानों को बंद कर दिया है राफेल ग्रासी के मुताबिक IAEA के अधिकारी इरान के परमाणों ठेकानों का निरिक्षन नहीं कर सकते जिनकी जाच रोज होती थी इरान में इस्रेली खत्रे को देखते हुए परमाणों साइथें बद कर भी है इस अधिक आपने को बढ़ देखते हुए परमाणों साइथें बद कर भी है परमाणों शुद इरान मरेगा या फिर मारेगा इरान ने भी कच्छी गोलिया नहीं खेली है इरान को भी कही न कहीं दूस से सबरदस्त मदद मिल रही है इस वक्त इरान दुनिया में आत्मगाती ध्रून बनाने में काफी आगे निकल चुका है उसके पास हजारों की दादाद में बलेस्टिक, कूस और हाइपरसोनिक मिसाइले हैं जिसमें से कई परमाणों वं से बहुत कम वक्त में लैस हो सकती हैं इसी वज़ा से दावा किया जा रहा है कि इरान के परमाणों फैसलेटी पर हमला करना इस्रेल के लिए इराक और सीरिया की तरह आसान नहीं होने वाला है सबसे पहली बार ईरानी परमाणों फैसलेटी विखरी होई है और उनमें से कई पहाड़ीों में इस्तित है दूसरी बाग ये कि इस्रेल से इरान की पर्माणू उस्थलों तक सीधी उडान के लिए भी हवा में इंधन भरने या इंधन भरने के लिए लैंड करने की आवश्यक्ता होगी इरान और इस्रेल के बीच जॉडन, इरान और सॉड़ी अरब इस्थिक है जिन मसे कोई भी इस्रेली लड़ाको विमान को ना तो लैंडिन के अजाज़त देंगे और ना ही अपने अस्थमान से उरान पदने के मनजूरी देगा तीसरा ये है कि इस्रेल से इरान के बीच की दूरी 800 किलोमेटर देगे जहाँ पर इस्रेली वारु सेना के लड़ाको विमानों के लिए परमान और फिकानों पर हमला करना जरा भी आसान नहीं होगा अधर इस्रेल के पीम बेनमिन नेतनियाहू फाइटर जट एफ 15 बेस का दारा कर चुके है नेतनियाहू भले ही इरान को दबाही की धमकिया दे है लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत खदरनाक है ज़रा देखिये इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है युद्ध तो होना अभी बाकि है इरान को अपनी मिसाइल और ड्रोन ताकत पर जबरदस्थ भरूसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इसरेल के बीच चल रही जंग से दूर हो जाओ ज़रा देखिये कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकर इरान के पास नो ऐसी बलेस्टिक मिसाइल्स हैं जो हजारों किलोमेटर दूर इसरेल पर हमला बोल सकती है इन मिसाइल में अगर सबसे खतरनाक मिसाइल की बात की जाये तो वो है सेजिन ये मिसाइल 17,000 किलोमेटर प्रति घंटे की तेजी से 2500 किलोमेटर दूर हमला कर सकती है तो वहीं कीबर मिसाइल की मारफशम ताक 2000 किलोमेटर है इसके साथ ही हज कासेम की अटांकिंग रेंज 1400 किलोमेटर है इरान के पास क्रूज मिसाइल भी है जो न्यूक्लियर पावसलेस है इसकी रेंज 3000 किलोमेटर है इरान ने अपने डूरून के जखीरे में भी खास काम किया है पूरे मिडलीस च्रित्र की बात की जाये तो इरान आतुधाती भून का सबसे बड़ा निर्मा था है इरान के पास मोहाजर 10 नाम का खातक भून है जिसकी रेंज 2000 किलोमेटर है तो वही मोहाजर 10 अपने साथ 300 किलोग्राम का विस्पूटर भी ले जा सकता है अब सवाल उड़ता है कि इरान ऐसे हालत में क्या कर सकता है और क्या वाकई में इरान के पास ऐसे परमाणू बंब है जो इस्रेल को तबाह कर सकते है ज़रा देखिए International Atomic Energy Agency यानि IAEA इरान की परमाणू क्षमता पर क्या दाबा करता है गोल मिलाकर अगले 24 से 48 घंटे में अगर इस्रेल इरान पर परमाणू हमला करता है तो पूरा पश्ची मेश या परमाणू भट्टी में भस्म हो जाए तो इरान ने इस्रेल पर ताबर तोड़ कई हमले किये है और दावा किया है कि ये तो अभी ट्रेलर है असलिए युद्ध अभी बाकी है ऐसे में अब सवाल ये है कि क्या अब होगा परमाणू युद्ध? तो इस्राइल और इरान जंग से पूरी दुनिया खौफ में आ चुकी है इरान ने पाँच गंटे तक इस्राइल पर मिसाल और ड्रोन हमले किये है इरानी जनरों का दावा है कि ये तो अभी ट्रेलर है युद्ध भी बाकी है और इस बीच कुछ रेपोर्ट अब दावा किया जाने लगा है कि अगर इरान पर इस्राइल और अमेरका मिलकर हमला करते है तो ऐसी सिथी में रूस इरान के साथ युद्ध में कूट पड़ेगा देखिए ये रेपोर्ट इस्राइल से युद्ध इरान के साथ रूस अगर इस्राइल, अमेरिका, ब्रित्राइल और पश्चम देश ये सोच रहे हैं कि हम इरान को अगले 48 गंटे में तबाह कर देंगे तो ये गलत फैमी वो जितनी जल्दी दूर कर सकते हैं कर ले क्योंकि कुछ खुफिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि राश्रपती पुतिन का रूस इरान का जंग में साथ देने जा रहा है दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि अगर अमेरिका, ब्रित्राइल और इस्राइल मिलकर इरान पर हमला करते हैं तो रूस की घातक मिसाइलें, धून और लड़ाकु जहाज इरान को बचाने के लिए जंग में सीधे कूद पड़ेंगे राश्रपती पुतिन ने इरान को खुफिया तरीके से पूरा वार प्लैन पहुचा दिया है वश्य मीडिया के जानकारों के मताबिक इस्रेयल पर इरान का सीधा हमला साबित करता है कि इरान को रूस से हमले की हरी जंडी पहले ही मिल गई थी अब सबाल उड़ता है कि रूस इरान को बचाने के लिए अमेरिका, ब्रिटन, इस्रेयल और नैटो देशों से जंग क्यों करने पर उतारू है क्या इरान को बचाना रूस का मिशन बन चुका है ज़रा देखिए क्यों रूस इरान का साथ जंग में देने जा रहा है दो साल से ज्यादा समय से चल रही रूस योकरेन जंग में ईरान जम कर रूस का साथ दे रहा है इसलिका रूस इरान का जंग में साथ देने के लिए टैयार हो चुका है यहाँ तक क्कि खफिया रिपोर्ट में ये भी दावा किया गया है कि इरान ने रूस को यूकरेन जंग में अपनी घातक में साइल तीन लाख तोप के गोले, दस करोड गोलियां तक दी हैं और उसके बाद भी हजारों रॉकेट, जंग का सामान रूस अभी भी भी भेज रहा है डेफेंस एक्सपोर्ट का दावा है कि पोतिन इरान के एसान को दिल से मानते हैं और इरान से वफ़दारी दिखाते हुए अब जंग में इरान का साथ देने जा रहे हैं रूस के दम से ही इरान ने इस्रेल पर घातक हमले किया है और 330 मिसाइल और भून से हमला किया है इस्रेल और इरान की जंग में दुना तेजी से बट रही है जहां रूस इरान के साथ खड़ा है तो वहीं अमेरिका, बिटे, फ्रांस समेथ तमाम पशिमी और नेटो देश इस्रेल के साथ खड़े हैं अब ज़र आप ये भी जान लीजिए कि इरान के साथ मुस्लिम वॉल्ड के कौन-कौन से देश खड़े है और कौन से मुस्लिम देशों ने इरान के साथ गट़दारी किये पहले आप ये जान लीजिए कि जब इरान आधी रात में इस्रेल पर भायानक हमले कर रहा था तो उस सुख अरब देश जॉर्डन ने इरान के घातक हमलों को नाकाम करने के लिए क्या किया टाइमस अफ इस्रेल ने इस्रेली सेना के सूत्रों के हवाले से बताया है कि जॉर्डन के जट विमानों ने उत्तरी और मध्ध जॉर्डन से होकर इस्रेल की ओर जाने वाले दरजनों इरानी ड्रोन को मार गिराया है जॉर्डन की तरफ से इस्रेयल की मदद के लिए अपने जेट भेजना एक बड़ा कदम है इस्रेयली सूत्रों का कहना है कि इरान के ड्रोन जॉर्डन घाटी और हवा में उतारे गए थे और यरुशलम की ओर जा रहे थे लेकन उससे पहले ही जॉर्डन की फाइटर जेट्स ने इरान के ड्रोन को मार किराया इरान जॉर्डन की गद्दारी से बेहत नाराज है इस्रेयल की मदद करने के लिए इरान की आई आर जीसी ने जॉर्डन को धमकी दी है कि अगर वो इस्राइल की और मदद करता है तो इरान का अगला टारगेट जॉर्डन होगा एक पश्यमी न्यूज एजनसी ने इरान के सूत्रों के हवाले से दाबा किया है इरान की सेना जायोनी शासन के खिलाफ हमले के दोरान जॉर्डन की गदेविध्यों की सावधानी पूरवक निगरानी कर रही है और अगर जॉर्डन हस्तक्षेप करता है तो इरान का अगला टारगेट जॉर्डन होगा इस्रेल पर इरान के हमले के बाद से पूरे इरान में जश्ट मनाया जा रहा है इरान का दावा है कि उसने कई घंटे तक इस्रेल पर हमले किये लेकिन वहीं इस्रेल और अमेरिका का दावा है कि उसने इस्रेल के 300 से ज़ादा ड्रोन और मिसाइलों को मार गिराया है जरा देखिए इरान के कितने ड्रोन और मिसाइले तबाह हुई है इरान ने इस्रेल पर करीब पांच घंटे तक हमला किया इस्रेल पर इरान के हमले की दौरान अमेरिकी सेना ने 70 से जादा ड्रोन और कम से कम तीन बैलेस्टिक मिसाइलों को मार गिराने का दावा किया है इस्रेली सेना का कहना है कि उसने इरान द्वारा दागे गए करीब 99 फीस्दी ड्रोन और मिसाइल को मार गिराया है दावे के मुताबे इरान के 170 मिसाइल और ढोन को इस्रेल के बाहर ही मार दिया गया जबकि इरान की 30 क्रूज मिसाइलें एक भी इस्रेली एर स्पेस में नहीं घुस्पाई 30 में से 25 मिसाइलें तबाह कर दी गई एरान की 120 बलेस्टिक मिसाइले दागी गई, जेने तबाग करने का दावा किया गया है लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि एरान की कुछ बलेस्टिक मिसाइलों ने इस्राइल के निवात्म एयर बेस में गिर गई थी इस्राइली सिना नमाना है कि उसे मामूली नुकसान हुआ है, कौल मेलाकर एरान के 320 ड्रून और मिसाइलें तबा हुई एरान नדखाया घ्रूलर इस्ट तो अभी बाकी है पिछले कुछ घंटों में जो हालात पश्यम एशिया में जंग से बने हैं उससे ऐसा लग रहा है कि अमेरिका, बिटन जंग में सीधे तोर पर कूट पड़े हैं इस्रेल भी इरान पर जवावी हमले की तैयारी कर रहा है इस्रेल के पिम बेन्यमिन नेतनियाहू फाइटर जेट एफ-15 बेस का दोरा कर चुके हैं नेतनियाहू भले ही इरान को तबाही की धम्तियां दें लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत खदरनाक है ज़रा देखिए इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है युद्ध तो होना अभी बाकी है इरान को अपनी मिसाइल और रोन ताकत पर जबरदस्ट भरुसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इस्रेल के बीट चल रही जंग से दूर हो जाओ ज़रा देखिए कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकत इरान के पास नो ऐसी बैलेस्टिक मिसाइल्स हैं जो हजारों किलोमेटर दूर इस्रेल पर हमला बोल सकती है इन मिसाइल में अगर सबसे ख़तरनाक मिसाइल की बात की जाये तो वो है सेच ये मिसाइल 17,000 किलोमेटर प्रती घंटे की तेजी से 2500 किलोमेटर दूर हमला कर सकती है तो वहीं खीबर मिसाइल की मारफ्शमताद 2000 किलोमेटर है इसके साथ ही हज कासेन की अटैकिंग रेंज 1400 किलोमेटर है इरान के पास क्रूज मिसाइल भी है जो निूखलियर पावर से लैस है इसके रेंज 3000 किलोमेटर है इरान ने अपने ड्रोन के जखीरे में भी खास काम किया है पूरे मेडल इस्ट क्षेतर की बात की जाये तो इरान आतिगाती ड्रोन का सबसे बड़ा निर्माता है अब ऐसे हलात मेडर इरान रूस के साथ सीधे जंग में पूट परता है तो फिर अमेरिका बिटन मिल कर भी इस्रेल को इरान से बचा नहीं पाएंगे अब देखना होगा इरान का अगला कदम क्या होगा और इस रेल इरान के हमले का बदला कैसे लेता है चोंकि रूस अब इरान के साथ चटान बन कर खड़ा हो गया है पुरा अटालीस गहन्टे यही डेडलाइन है युद्ध की आर पार के युद्ध की इसराइल अपने दुश्मनों को वक्त बता कर मारता है समहलने का मौका भी नहीं देता है हमास के हमले के महज 72 घंटे बाद इसराइल ने ओपरेशन शुरू कर दिया था लेकिन इरान के पास उतना टाइम भी नहीं है अगर ड्रोन हमले में हिजबुला इसराइल की 14 सेनिकों को घाल करने में काम्याब रहा तो उसका मतलब ये है कि इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम इस हमले को रोक पाने के लिए बिलकुल भी तयार नहीं था इरान के आमले से भी इसराइल का आत्म विश्वास बढ़ गया है और नेत्याहूं की भी वार कैबिनिट के अंदर इरान से बदला लेनी की कसमे खा रही है बिलकुल साफ है कि इरान इसराल युद्ध चलता हुआ नजर नहीं आ रहा इसराइल की तरफ से 100% कन्फर्म हो गया है कि वो इरान पर हमला करेगा इसराइल ने अपने मित्र देश के विदेश मंत्रियों को बता दिया है कि इरान पर पलटवार भ्यानक होगा और इरान को सवक सिखाने के लिए सभी मित्र देशों को इखटा होना होगा पश्चिमेश्या की युद्ध पहेली अब धीरे धीरे खुन रही है एक तरफ इरान के युद्ध पोत इसराइल की जमीन के आसपास समंदर के किनारों पर चक्कर लगा रहे है और दूसरी तरफ इरान अब दस गुना तेज हमले करने की धमकी दे रहा है किसी भी वक्त इसराइल और इरान का बेहत खतरनाक युद्ध छिडने वाला है दूसरी तरफ इसराइल पर तीन तरफ से हुए 180 डिग्री हमले के बावजूद भी घजा पट्टी पर इसराइल का कहर इतनी खतरनाक तरीके से टूट रहा है कि इसराइल ने सिर्फ एक गोले में 5,000 लोगों को मार डाला है यह हमला घजा सिटी के अलबस्मा IVF सेंटर यानी इन विट्रो फर्टिलाइजेशन सेंटर पर हुआ जहां पर हजारों की संख्या में मानव भून रखे हुए थे सबसे पहले हम बिटेन की विदेश मंत्री डेविट केमरून के उस बयान की चर्चा करेंगे जिसने इसराइल इरान युद पर 100% मोहर लगा दी है दरसल इरान के पलटवार के बाद इसराइल के मित्र देशों के तमाम विदेश मंत्री रक्षा मंत्री इसराइल के दोरे कर रहे हैं ब्रिटेन और जर्मनी के विदेश मंत्रियों से इस्राइल के विदेश मंत्री ने मुलाकात की है इस्राइल के रक्षा मंत्री यॉफ गैलिंट ने इटली के रक्षा मंत्री से मुलाकात की है इसराइल के अंदर बिटेन की विदेश मंतरी डेविट केमरान और इसराइल के राश्टपती साख हगोर्स की मुलाकात हुई है और इस मुलाकात के बाद बिटेन की विदेश मंत्री डेविट किमरॉन ने एसाब कर दिया है कि इसराइल ने इरान पर पलटवार करने का फैसला कर लिया है इसराइल की राजधानी के अंदर और क्या चल रहा है इसके बारे में आगे हम बात करेंगे लेकिन सबसे पहले आपको ले चलते हैं तहरान जहां ऐसी रणनीती बन चुकी है कि युक्रेइन और घजापट्टी से भी भीशन युद अटल हो गया है एक तरफ बिटेन के विदेश मंत्री डेविट किमरान ये ऐलान कर रहे हैं कि युद अटल है इसराइल हमला करेगा और दूसरी तरफ इरान के उपविदेश मंत्री अलिव आगेरी ने एक बियान जारी किया है और बिल्कुल साफ साफ कहा है कि इसराइल को ये समझ लेना चाहिए कि इरान इस बार इसराइल के हमले का पलटवार करने के लिए 12 दिन का लंबा समय बिल्कुल भी नहीं लेगा इसराइल का हमला होते ही फौरण एरान के पलटवार की प्रतिक्रिया मिल जाएगी और इसराइल को दहला दिया जाएगा इसराइल की राजधानी तेलवीव में इसराइल के बंतरी अपने साथी गड़बंदन देशों के प्रतिनिदियों के साथ युद के शुरुआत से पहले जबरदस बैठके कर रहे हैं और दूसरी तरफ इरान की राजधानी सेना दिवस मना रही है लेकिन इस बार सेना दिवस तेहरान की खुली सड़क पर नहीं मनाया गया इस बार इरान ने सीक्रिट तरीके से एक बैरिक के अंदर अपना सेना दिवस मनाया है जो अपकी पिछले साल एरान की सेना ने आयातुला, रोहिला, खामनेई के मकबरे पर सेना दिवस मनाया था हाला कि एरान ने इसका कोई कारण नहीं दिया है कि उसने गुप तरीके से सेना दिवस क्यों मनाया लेकिन इसे इसराइल के पलटवार के खौफ से जोड़ कर देखा जा रहा है एरान के सेना दिवस में बाकाइदा एरान के राश्टपती इबराहिम रईसी का एक बयान भी सामने आया और इस बयान में उन्होंने कहा कि अगर इसराइल ने हमला किया तो इस बार प्रतिक्रिया बहुत बड़े पैमाने पर होगी और बहुत कठोर होगी अगर कुचकतरीन तर्रोजी अज नाहिया रजीम सेनिस्टी बे खाक वतन मासूरत बिगीरत वे मनाफ़ जमूरी इसलामी इरान यगीन बदानन बर खुर्दी बस्यार शड़ीद इरान को पता है कि इसराइल समुद्र में भी कोई बड़ा एक्शन लेकर तुसे चौका सकता है इसलिए इरान ने अपने युद्दपोत को लाल सागर की तरफ भेज दिया है इरान की नौसेना अपने वेपारिक जहाजों को बाकाइदा एसकौर्ट कर रही है इरान का युद्पोत जमरान फ्रिगेट अदन की खाड़ी में मौझूद है इरान को इस बात का डर है कि कहीं इसराइल उसके किसी वेपारिक जहाज पर अबजा न कर ले इसराइल के सामने इरान का गड़बंदन काफी कमजोर नजर आ रहा है एक तरफ इसराइल की सरकार अपने देश की राजधानी के अंदर इटली के रक्षा मंत्री के साथ मीटिंग कर रही है लेकिन दूसरी तरफ इरान अभी भी अपने सयोग्यों के साथ मजबूत रिष्टे की तलाश में लगा हुआ है इसराइल का पड़ोसी देश जौडन खुल कर इसराइल के साथ ख़़ा नजर आ रहा है वेस्ट इश्या के बाकि इसलामी देश असमंजस में नजर आ रहे हैं और वो इस युद्ध से दूर रहने की नीती पर अमल करते हुए दिख रहे हैं इरान और रूस के विदेश मंत्रियों ने आपस में फोन पर बाचीज जरूर की है लेकिन फिर भी ये गड़बंदन इसराइल के गड़बंदन के सामने बेहत कमजोर नजर आता है तोंकि इसराइल के साथ अमेरिका ना सिर्फ खुल कर खड़ा है बलके अमेरिका के जनरल और अमेरिका फ्रांस और बिटेन का पूरा साथ औ सामान इसराइल की सुरक्षा में तैनात है इरान और उसके सयोग्यों के लिए इस वक्त भी सबसे बड़ी मुसीबत इसराइल का सुरक्षा कवज बना हुआ है लिबनान में एरान के सयोगी इस बुल्ला के पास एरान के दुआरा दी गई मिसाइल ही है और दक्षिन लिबनान में एक बार फिर इस्राइल पर टेस्ट फायर किये गए इस्राइल पर 6 मिसाइलें दागी गई लेकिन इस्राइल ने 6 की 6 मिसाइलें बेकार कर दी और उन्हें इस्राइल की धरती पर गिर्णने से पहले ही मार दिया दूसरी तरफ इस्राइल बे खौफ होकर गाजा पट्टी में लगातार कोहरा मचा रहा है बीते 24 घंटे के अंदर इस्राइल ने गाजा पट्टी में 24 ठिकानों पर हमले किये और इन में 56 लोगों को मार दिया है इसराइल अब तक 33,899 फिलिस्तीनियों को गाजा में मार चुका है और 76,664 फिलिस्तीनियों को घायल कर चुका है दूसरी तरफ फिलिस्तीन हर साल की तरह इस साल 20-17 अपरेल को कैदी दिवस मना रहा है इस वक्त भी इजरायल की जेलों में साड़े नौ हजार फिलिस्तीनी राज़नीतिक कैदी मौजूद है इन में से 561 को उम्र कैद की सजा मिली हुई है गाजा पट्टी में 7 अक्तुबर से 15 मार्च के बीच 394 ऐसे हमले हुए जो संयुक्त राज्ट से जुड़े संगठनों पर हुए है जिसमें संयुक्त राज्ट का जंडा पहरा रहा था और इन हमलों में भी 408 विस्तापित दोगों की मौत हुई परमाणू शुद्ध इरान मरेगा या फिर मारेगा अगर इस्रेल ने धोखे से भी इरान के परमाणू ठितानों पर हमला किया तो ये तै मानिये कि इरान के सुप्रीम लीडर के आदेश पर इरान के टॉप जनरल इस्रेल पर सीधा हमला पलग जपकते ही करतेंगे इरान के पंकर में घातक मिसायलों का ऐसा जखीरा मौजूद है जो इस्रेल को विनाश करने के लिए काफी है शायद यही वज़े है कि अब इस्रेल इरान के परमाणू ठिकानों पर इसलिए हमला करने जा रहा है ताकि इरान के परमाणू हमलों से बचा जा सकते ज़रा देखिए खुफिया रिपोर्ट के आधार पर इस्रेल इरान के किन परमाणू ठिकानों पर हमला करने जा रहा है इस्रेल के अफ़बार The Times of Israel के मताबिक इरान के फोटो और नटसन परमाणू ठिकानों पर इस्रेल हमला करने जा रहा है खबरों में दाबा किया गया है कि इस्रेल अपने लड़ा को विमान F-35A और F-15E-X को हमले में इस्तेमाल करने जा रहा है 80 मीटर गहराई में मौझूद इरान के फोटो परमाणू ठिकाने पर 30,000 पाउंड बंकर ब्लस्टर बम गिराने का प्लान है ताकि 80 मीटर गहराई में इरान के फोटो परमाणू ठिकाने को तबाख किया जा सके ताबा किया जा रहा है कि 1200 किलोमेटर दूर मौझूद फोटो परमाणू ठिकाने को अगर इस्रेल के F-35A और F-15E-X लड़ाकों विमान तबाख कर देते हैं तो ये इरान के लिए बहुत बड़ा नुकसान थाबित होगा ऐसा नहीं है कि इस्रेल के हमले का दाबा खोखला है क्योंकि इस सुवक्व इस्रेल के फाइटर जेट इरान के परमाणू ठिकानों पर जबर्दस्थ हमला करने की प्रैक्टिस कर रहे हैं एफ-35A और एफ-15E-X लड़ा को एक ऐसा अभ्यास कर रहे हैं जिसमें इस्रेल से इरान के बीच और सक 1500 किलोमेटर दूर पर बम गिराना है हमले से जोड़ी इस खबर के बुष्टी एक और खबर भी कर रही है International Atomic Energy Agency यानि IAEA ने ऐसा खुलासा किया है जो वाकई दिल तहला देने बाला है IAEA की चीफ राफेल ग्रासी में मीडिया को बताया कि इरान के परमाणों ठेकानों पर इस्रेल के हमले का खत्रा बढ़ चुका है जिसकी वज़े से इरान ने अपने कई परमाणों ठेकानों को बंद कर दिया है राफेल ग्रासी के मुताबिक IAEA के अधिकारी इरान के परमाणों ठेकानों का निरिक्षन नहीं कर सकते जिनकी जाच रोज होती थी इरान में इस्रेली खत्रे को देखते हुए परमाणों साइथें बढ़ का भी है परमाणों शुद इरान मरेगा या फिर मारेगा इरान ने भी कच्छी गोलिया नहीं खेली है इरान को भी कही न कहीं दूस से जबरदस्त मदद मिल रही है इस वक्त इरान दुनिया में आत्मगाती ध्रून बनाने में काफी आगे निकल चुका है उसके पास हजारों की दादाद में बलेस्टे, क्रूस और हाइपरसोनिक मिसाईले हैं जिसमें से कई परमाणों वम से बहुत कम वक्त में लैस हो सकती हैं इसी वज़ा से दावा किया जा रहा है कि इरान के परमाणों फैसलेटी पर हमला करना इस्रेल के लिए इराक और सीरिया की तरह आसान नहीं होने वाला है सबसे पहली बाद इरानी परमाणों फैसलेटी विखरी होई है और उनमें से कई पहाड़ीों में इस्थित है दूसरी बाग ये कि इस्रेल से इरान की पर्माणू उस्थलों तक सीधी उडान के लिए भी हवा में इंधन भरने या इंधन भरने के लिए लैंड करने की आवश्यक्ता होगी इरान और इस्रेल के बीच जौडन, इरान और सौधी अरब स्थिक जिन में से कोई भी इस्रेली लडाको विमान को ना तो लैंडनिंग के अजाज़त देंगे और ना ही अपने आस्वान से उडान खदने के मनजूरी देगा तीसरा ये है के इस्रेल से एरान के बीच की दूरी अटबार सौ किलो में करें जहाँ पर इस्रेली वरु सेना के लड़ाको विमानो के लिए परमान और प्रिगानो पर हमला करना जरा भी आसान नहीं होगा इधर इस्रेल के पीम बेनमी नेतनियाहू फाइटर जट एफ 15 बेस का दारा कर चुके है नेतनियाहू भले ही इरान को तबाही की धमकिया दे लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत खदरनाक है जरा देखिये इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है युद्ध तो होना अभी बाकि है इरान को अपनी मिसाइल और ड्रोन ताकत पर जबरदस्थ भरूसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इसरेल के बीट चल रही जंग से दूर हो जाओ जरा देखिये कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकत इरान के पास नो ऐसी बलेस्टिक मिसाइल्स हैं जो हजारों किलोमेटर दूर इसरेल पर हमला बोल सकती है इन मिसाइल में अगर सबसे खतरनाक मिसाइल की बात की जाए तो वो है सेजिए यह मिसाइल 17,000 किलोमेटर प्रतिगंटे की तेजी से 25-100 किलोमेटर दूर हमला कर सकती है तो वही कीबर मिसाइल की मारक्षम ताक 2000 किलोमेटर है इसके साथ ही हज कासेम की अटांकिंग रेंज 1400 किलोमेटर है इरान के पास क्रूज मिसाइल भी है जो न्यूक्लियर पावसलेस है इसकी रेंज 3,000 किलोमीटर है इरान ने अपने डून के जखीरे में भी खास काम किया है पूरे मिडलीस च्रित्र की बात की जाये तो इरान आत्मुधाती डून का सबसे बड़ा निर्माता है इरान के पास मुहाजर 10 नाम का खातक भून है जिसकी रेंज 2,000 किलोमीटर है तो वहीं मुहाजर 10 अपने साथ 300 किलोग्राम का विस्पूटक भी ले जा सकता है अब सवाल उड़ता है कि इरान ऐसे हालत में क्या कर सकता है और क्या वाकई में इरान के पास ऐसे परमाणू बंब हैं जो इसरेल को तबाह कर सकते हैं जरा देखिए International Atomic Energy Agency यानि IAEA इरान की परमाणू क्षमता पर क्या दावा करता है खोल मिलाकर अगले 24 से 48 घंटे में अगर इसरेल इरान पर परमाणू हमला करता है तो पूरा पश्ची मेश या परमाणू भट्टी में भस्म हो जाएगी तो इरान ने इसराइल पर ताबर तोड़ कई हमले किये हैं और दावा किया है कि ये तो अभी ट्रेलर है असलिए युद्ध अभी बाकी है ऐसे में अब सवाल ये है कि क्या अब होगा परमाणू युद्ध तो इसराइल और एरान जन से पूरी दुनिया खौफ में आ चुकी है इरान ने 5 गंटे तक इसराइल पर मिसाइल और ड्रोन हमले किये है इरानी जनरों का दावा है कि ये तो अभी ट्रेलर है युद्ध भी बाकी है और इस बीच कुछ रेपोर्ट अब दावा किया जाने लगा है कि अगर एरान पर इसराइल और अमेरका मिलकर हमला करते हैं तो ऐसी सिथी में रूस एरान के साथ युद्ध में कूट पड़ेगा ये कि येरे बात तो अप्राइल अवने बाते हैं एल्ट उल्टूशन खड़ेगा एसराइल बाते हैं ऑर एसराइल झार शजड़े खआँ आर जाराएल और हैं इस्रेल से युद्ध इरान के साथ रूस अगर इस्रेल, अमेरिका, बित्र और पश्यम देश ये सोच रहे हैं कि हम इरान को अगले 48 गंटे में तबाह कर देंगे तो ये गलत फैमी वो जितनी जल्दी दूर कर सकते हैं कर ले क्योंकि कुछ खुफिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि राश्रोपति पुतिन का रूस इरान का जन्ग में साथ बेने जा रहा है दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि अगर अमेरिका, ब्रिटर और इस्रेल मिलकर इरान पर हमला करते हैं तो रूस की घातक मिसाइले, धून और लड़ाकु जहाज इरान को बचाने के लिए जन्ग में सीधे कूद पड़ेंगे राश्वपती पोतिन ने इरान को खुफिया तरीके से पूरा वार प्लैन पहुचा दिया है बश्य मीडिया के जानकारों के मताविक इस्रेल पर इरान का सीधा हमला साबित करता है कि इरान को रूस से हमले की हरी जंडी पहले ही मिल गई थी अब सबाल उड़ता है कि रूस इरान को बचाने के लिए अमेरिका, ब्रिटन, इस्रेल और नाटो देशों से जंग क्यों करने पर उतारू है क्या इरान को बचाना रूस का मिशन बन चुका है जरा देखिए क्यों रूस इरान का साथ जंग में देने जा रहा है दो साल से ज्यादा समय से चल रही रूस योकरेन जंग में इरान जम कर रूस का साथ दे रहा है इसलिए अब रूस इरान का जंग में साथ देने के लिए तयार हो चुका है इरान योकरेन युद में रूस को हजारों आपन घाती ढोंग शाहित 136 मौहासर 10 जैसे ढोंग दे रहा है जिसके जरिये रूस योकरेन को जंग में रौंद चुका है यहां तक की खुफिया रिपोर्ट में ये भी दावा किया गया है कि इरान ने रूस को योकरेन जंग में अपनी घातक में साई ले तीन लाख तोप के गोले 10 करोड गोलियां तक दी है और उसके बाद भी हजारों रौकेट जंग का सामान रूस अभी भी भी भेज रहा है डेफेंस एक्सपोर्ट का दावा है कि पोतिन इरान के ऐसान को दिल से मानते हैं और इरान से वफ़दारी दिखाते हुए अब जंग में इरान का साथ देने जा रहे हैं रूस के दम से ही इरान ने इसरेल पर घातक हमले किया है और दीन साथ दीस मिसाईल और गूम से हमला किया है बरादरान व दूस्तान मान दर मनतगे के एलात मुदादी अमरीका दर आन किशवर हा दाराई पाईगाह निजामी इस इलाम करदें के हदफ मा दर दफाव मश्रू सिर्फन थन्बी है रेजीम इसराईल है इरान के साथ मुस्लिम वाल्ड इसरेल के साथ नेटो इसरेल और इरान की जंग में दुनिया तेजी से बट रही है जहां रूस इरान के साथ खड़ा है तो वहीं अमेरिका, बिटे, फ्रांस, समेथ तमाम पशिमी और नेटो देश इसरेल के साथ खड़े हैं अब जर आप ये भी जान लीजिए कि इरान के साथ मुस्लिम वाल्ड के कौन-कौन से देश खड़े हैं और कौन से मुस्लिम देशों ने इरान के साथ गद़दारी किये पहले आप ये जान लीजिए कि जब इरान आधी रात में इसरेल पर भायानक हमले कर रहा था तो उस स्वक अरब देश जॉर्डन ने इरान के घातक हमलों को नाकाम करने के लिए क्या किया टाइमस अफ इसरेल ने इसरेली सेना के सूत्रों के हवाले से बताया है कि जॉर्डन के जट विमानों ने उत्तरी और मध्ध जॉर्डन से होकर इसरेल की ओर जाने वाले दरजुनों इरानी ड्रोन को मार गिराया है जॉर्डन की तरब से इसरेल की मदद के लिए अपने जट भेजना एक बड़ा कदम है इस्रेली सूत्रों का कहना है कि इरान के ड्रोन जॉर्डन घाटी और हवा में उतारे गए थे और यरुशलम की ओर जा रहे थे लेकन उससे पहले ही जॉर्डन के फाइटर जेट्स ने इरान के ड्रोन को मार किराया इरान जॉर्डन की गद्दारी से बेहत नाराज है इस्रेल की मदद करने के लिए इरान की IRGC ने जॉर्डन को धमकी दी है कि अगर वो इस्रेल की और मदद करता है तो इरान का अगला टार्गेट जॉर्डन होगा एक पश्यमी न्यूज एजनसी ने इरान के सूत्रों के हवाले से दाबा किया है इरान की सेना जायोनी शासन के खिलाफ हमले के दौरान जॉर्डन की गदेविद्यों की सावधानी पूरवक नेगरानी कर रही है और अगर जॉर्डन हस्तक्षेप करता है तो इरान का अगला टार्गेट जॉर्डन होगा इस्रेल पर इरान के हमले के बाद से पूरे इरान में जश्ट मनाया जा रहा है इरान का दावा है कि उसने कई घंटे तक इस्रेल पर हमले किये लेकिन वहीं इस्रेल और अमेरिका का दावा है कि उसने इस्रेल के 300 से ज़ादा ड्रोन और मिसाइलों को मार गिराया है जरा देखिए इरान के कितने ड्रोन और मिसाइले दबा हुई है इरान ने इस्रेल पर करीब पांच घंटे तक हमला किया इस्रेल पर इरान के हमले की दोरान अमेरिकी सेना ने 70 से जादा ड्रोन और कम से कम तीन पैलेस्टिक मिसाइलों को मार गिराने का दावा किया है। इसरेली सेना का कहना है कि उसने इरान द्वारा दागे गए करीब 99- Amsterdam थीजदी ड्रोन और मिसाइल को मार गिराया है। दावे की मुताबे इरान के 170 मिसाइल और ढोन को इसरेल के बाहर ही मार दिया गया जबकि इरान की 30 क्रूज मिसाइलें एक भी इसरेली एर स्पेस में नहीं घुस्पाई 30 में से 25 मिसाइलें तबाह कर दी गई एरान की 120 बलेस्टिक मिसाइले दागी गई, जिने तबाह करने का दावा किया गया है लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि एरान की कुछ बलेस्टिक मिसाइलों ने इसरेल के 99 एर बेस में गिर गई थी इसरेली से नहीं माना है कि उसे मामूली नुकसान हुआ है तोल मलाकए ओिरान केतीज सौबी स्ड़ून औरमसाइलन तबा हुई हमारेका अदोत अदेळा अदेल मतानित अदिसल just weeks और कंदूध लियां अठेगा रहा हुषिद लगासी बादेल प्कूड़ीट, ब्लामसाइकीज पिछले कुछ घंटों में जो हालात पश्यम एशिया में जंग से बने हैं। यी तो ट्रेलर देखा है, युद्ध तो होना अभी बाकी है। इरान को अपनी मिसाइल और ड्रोन ताकत पर जबरदस्ट भरुसा है। और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इसरैल के बीट चल रही जंग से दूर हो जाओ। ज़रा देखिए कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकत। इरान के पास नो ऐसी बैलेस्टिक मिसाइल्स हैं जो हसारों किलोमेटर दूर इसरैल पर हमला बोल सकती है। इन मिसाइल में अगर सबसे ख़दरनाक मिसाइल की बात की जाये तो वो है सेचे। इरान ने अपने ड्रोन के जखीरे में भी खास काम किया है। पूरे मेडलीस्ट क्शेत की बात की जाये तो इरान अगरती ड्रोन का सबसे बड़ा निर्माता है। इरान के पास मोहाज़र टेन नाम का धातक ड्रोन भी है। जिसकी रेन, वो हजार किलोमीटर है, तो वही मोहाज़र टेन अपने साथ 300 किलोग्राम का वे स्पोर्टक भी लेजा सकता है। अमश एरान पत्का बमतकफा नगद इसराइल वशिगरा योतर म-300 इयोमी मसुगीं शुनीं ऐयूम ऐरानी पगश अता अलियनות अवीरीत वाट तेकनोलोगीत शल बशिलूव कौलिटिया लोगमत-चजका शियाखद यर्टो एत रुबम हमकरिया श्योमीम अब ऐसे हालात में अगर इरान रूस के साथ सीधे जंग में पूर पड़ता है तो फिर अमेरिका बिटन मिल कर भी इसराइल को इरान से बचा नहीं पाएंगे अब देखना होगा कि इरान का अगला कदम क्या होगा और इसराइल इरान के हमले का बदला कैसे लेता है चोंकि रूस अब इरान के साथ चटान बन कर खड़ा हो गया है पुरा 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 अनतालीस गहन्टे यही डेडलाइन है युद्ध की आर पार के युद्ध की इसराइल अपने दुश्मनों को वक्त बता कर मारता है समहलने का मौका भी नहीं देता है हमास के हमले के महज 72 घंटे बाद इसराइल ने आपरेशन शुरू कर दिया था लेकिन इरान के पास उतना टाइम भी नहीं है अगर ड्रोन हमले में इसराइल की 14 सेनिकों को घाल करने में कामियाब रहा तो उसका मतलब ये है कि इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम इस हमले को रोक पाने के लिए बिलकुल भी तैयार नहीं था इरान के हमले से भी इसराइल का आत्म विश्वास बढ़ गया है और नेत्याहूं की भी वार कैबिनिट के अंदर इरान से बदला लेनी की कसमे खा रही है बिलकुल साफ है कि इरान इसराइल युद्ध चलता हुआ नजर नहीं आ रहा इसराइल की तरफ से 100% कन्फर्म हो गया है कि वो इरान पर हमला करेगा इसराइल ने अपने मित्र देश के विदेश मंत्रियों को बता दिया है कि इरान पर पलटवार भ्यानक होगा और इरान को सवक सिखाने के लिए सभी मित्र देशों को इखटा होना होगा पश्चिमेश्या की युद्ध पहेली अब धीरे धीरे खुन रही है एक तरफ इरान के युद्ध पोत इसराइल की जमीन के आसपास समंदर के किनारों पर चक्कर लगा रहे है और दूसरी तरफ इरान अब दसगुना तेज हमले करने की धमकी दे रहा है किसी भी वक्त इसराइल और इरान का बेहत खतरनाक युद्ध छिडने वाला है दूसरी तरफ इसराइल पर तीन तरफ से हुए 180 डिग्री हमले के बावजूद भी घजा पट्टी पर इसराइल का कहर इतनी खतरनाक तरीके से टूट रहा है कि इसराइल ने सिर्फ एक गोले में पाँच हजार लोगों को मार डाला है यह हमला घजा सिटी के अलबस्मा आईवी अफ सेंटर यानी इन विट्रो फर्टिलाइजेशन सेंटर पर हुआ जहां पर हजारों की संख्या में मानव भून रखे हुए थे सबसे पहले हम बिटेन की विदेश मंत्री डेविट केमरून के उस बयान की चर्चा करेंगे जिसने इसराइल इरान युद पर 100% मोहर लगा दी है दरसल इरान के पलटवार के बाद इसराइल के मित्र देशों के तमाम विदेश मंत्री रक्षा मंत्री इसराइल के दौरे कर रहे हैं बिटेन और जर्मनी के विदेश मंत्रियों से इसराइल के विदेश मंत्री ने मुलाकात की है इसराइल के रक्षा मंतरी यॉफ गैलिंट ने इटली के रक्षा मंतरी से मुलाकात की है इसराइल के अंदर बिटेन के विदेश मंतरी डेविट केमरान और इसराइल के राश्टपती साख हगोर्स की मुलाकात हुई है और इस मुलाकाद के बाद बिटेन की विदेशमंत्री डेविट किमरॉन ने साब कर दिया है कि इसराइल ने इराण पर पलटवार करने का फैसला कर लिया है इसराइल की राजधानी के अंदर और क्या चल रहा है इसके बारे में आगे हम बात करेंगे लेकिन सबसे पहले आपको ले चलते हैं तहरान जहां ऐसी रणनीती बन चुकी है कि युक्रेन और घजापट्टी से भी भीशन युद्ध अटल हो गया है एक तरफ बिटेन की विदेश मंतरी डेबिट किमरान यह एइलान कर रहे हैं कि युद्ध अटल है इसरायल हमला करेगा और दूसरी तरफ इरान की विदेश मंतरी अली बागेριी ने एक बयान जारी किया है और बिल्कुल साफ साफ कहा है कि इसराइल को ये समझ लेना चाहिए कि इरान इस बार इसराइल के हमले का पलटवार करने के लिए 12 दिन का लंबा समय बिल्कुल भी नहीं लेगा इस्राइल का हमला होते ही फौरण एरान के पलटवार की प्रतिक्रिया मिल जाएगी और इस्राइल को दहला दिया जाएगा इसराइल की राजधानी तेल अवीव में इसराइल के बंतरी अपने साथी गडबंदन देशों के प्रतिनिद्यों के साथ युद के शुरुआत से पहले जबरदस बैठके कर रहे हैं और दूसरी तरफ इरान की राजधानी सेना दिवस मना रही है लेकिन इस बार सेना दिवस तेहरान की खुली सलक पर नहीं मनाया गया इस बार इरान ने सीक्रिट तरीके से एक बैरिक के अंदर अपना सेना दिवस मनाया है जो अपकी पिछले साल इरान की सेना ने आयातुला, रोहिला, खामनेई के मकबरे पर सेना दिवस मनाया था हाला कि एरान ने इसका कोई कारण नहीं दिया है कि उसने गुब तरीके से सेना दिवस क्यों मनाया लेकिन इसे इसराइल के पलटवार के खौफ से जोड़ कर देखा जा रहा है एरान के सेना दिवस में बाقाइदा एरान के राजडपती अबराहिम रईसी का एक बयान भी सामने आया और इस बयान में उनुने कहा कि अगर इसराइल ने हमला किया तो इस बार प्रतिक्रिया बहुत बड़े पैमाने पर होगी और बहुत कठोर होगी इरान को पता है कि इसराइल समुद्र में भी कोई बड़ा अक्शन लेकर तुसे चौका सकता है इसलिए इरान ने अपने युद्द पोत को लाल सागर की तरफ भेज़ दिया है इरान की नौसेना अपने वेपारिक जहाजों को बाकाइदा एसकौर्ट कर रही है इरान का युद्द पोत जमरान फ्रिगेट अदन की खाड़ी में मौझूद है इरान को इस बात का डर है कि कहीं इसराइल उसके किसी वेपारिक जहाज पर कबजा न कर ले इसराइल के सामने इरान का गड़बंदन काफी कमजोर नजर आ रहा है एक तरफ इसराइल की सरकार अपने देश की राजधानी के अंदर इटली के रक्षामंत्री के साथ मीटिंग कर रही है लेकिन दूसरी तरफ इरान अभी भी अपने सयोग्यों के साथ मजबूत रिष्टे की तलाश में लगा हुआ है इसराइल का पड़ोसी देश जॉडन खुलकर इसराइल के साथ ख़़ा नजर आ रहा है वेस्ट इशिया के बाकि इसलामी देश असमंजस में नजर आ रहे हैं और वो इस युद्ध से दूर रहने की नीती पर अमल करते हुए दिख रहे हैं इरान और रूस के विदेश मंत्रियों ने आपस में फोन पर बाचीज जरूर की है लेकिन फिर भी ये गड़बंदन इसराइल के गड़बंदन के सामने बेहत कमजोर नजर आता है तोकि इसराइल के साथ अमेरिका ना सिर्फ खुल कर खड़ा है बलके अमेरिका के जनरल और अमेरिका फ्रांस और बिटेन का पूरा साजो सामान इसराइल की सुरक्षा में तैनात है इरान और उसके सयोग्यों के लिए इस वक्त भी सबसे बड़ी मुसीबत इसराइल का सुरक्षा कवज बना हुआ है लिबनान में एरान के सयोगी इस बुल्ला के पास एरान के दुआरा दी गई मिसाइल ही है और दक्षिन लिबनान में एक बार फिर इस्राइल पर टेस्ट फायर किये गए इस्राइल पर 6 मिसाइलें दागी गई लेकिन इस्राइल ने 6 की 6 मिसाइलें बेकार कर दी और उन्हें इस्राइल की धर्थी पर गिर्णने से पहले ही मार दिया दूसरी तरफ इस्राइल बेखौफ होकर गाज़ा पट्टी में लगातार कोहरा मचा रहा है बीते 24 घंटे के अंदर इस्राइल ने गाज़ा पट्टी में 24 ठिकानों पर हमले किये और इनमे 56 लोगों को मार दिया है इसराइल अब तक 33,899 फिलिस्तीनियों को غذا में मार चुका है और 76,664 फिलिस्तीनियों को घायल कर चुका है दूसरी तरफ फिलिस्तीन हर साल की तरह इस साल 20-17 अपरैल को कैदी दिवस मना रहा है इस वक्त भी इजरायल की जेलों में साड़े नौ हजार फिलिस्तीनी राज़नीतिक कैदी मौजूद है इन में से 561 को उम्र कैद की सजा मिली हुई है गाजा पट्टी में 7 अक्तूबर से 15 मार्च के बीच 394 ऐसे हमले हुए जो संयुक्त राज़ से जुड़े संगठनों पर हुए है जिसमें संयुक्त राज़ का जंडा पहरा रहा था और इन हमलों में भी 408 विस्तापित दोगों की मौत हुई परमाणू शुद्ध इरान मरेगा या फिर मारेगा अगर इस्रेल ने धोखे से भी इरान के परमाणू ठिकानों पर हमला किया तो ये तै मानिये कि इरान के सुप्रीम लीडर के आदेश पर इरान के टॉप जनरल इस्रेल पर सीधा हमला पलक जपकते ही करतेंगे इरान के बंकर में घातक मिसायलों का ऐसा जखीरा मौजूद है जो इस्रेल को विनाश करने के लिए कापी है शायद यही वज़े है कि अब इस्रेल इरान के परमाणू ठिकानों पर इसलिए हमला करने जा रहा है ताकि इरान के परमाणू हमलों से बचा जा सकते जड़ा देखिए खुफिया रिपोर्ट के आधार पर इस्रेल इरान के किल परमालू ठिकानों पर हमला करने जा रहा है इस्रेल के अफ़ार दे टाइम्स आफ इस्रेल के मताबिक इरान के फोटो और नटाजन परमालू ठिकानों पर इस्रेल हमला करने जा रहा है खबरों में दाबा किया गया है कि इसरेल अपने लड़ा को विमान F-35A और F-15E-X को हमले में इस्तेमाल करने जा रहा है 80 मीटर गहराई में मौझूद इरान के फोडो परमाणू ठेकाने पर 30,000 पाउंड बंकर ब्लस्टर वम गिराने का प्लान है ताकि 80 मीटर गहराई में इरान के फोडो परमाणू ठेकाने को तबाख किया जा सके ताबा किया जा रहा है कि 1200 किलोमेटर दूर मौझूद फोडो परमाणू ठेकाने को अगर इस्रेल के F-35A और F-15E-X लड़ाकों विमान तबाख कर देते हैं तो ये इरान के लिए बहुत बड़ा नुक्सान थाबित होगा ऐसा नहीं है कि इस्रेल के हमले का दाबा खोखला है क्योंकि इस स्वक्ट इस्रेल के फाइटर जेट इरान के परमाणू ठेकानों पर जबरदस्थ हमला करने की प्रैक्टिस कर रहे हैं एफ-35A और एफ-15E-X लड़ा को एक ऐसा अभ्यास कर रहे हैं जिसमें इस्रेल से इरान के बीच और सक 1500 किलोमेटर दूर पर बम गिराना है हमले से जोड़ी इस खबर के पुष्टी एक और खबर भी कर रही है International Atomic Energy Agency यानि IAEA ने ऐसा खुलासा किया है जो वाकई दिल तहला देने वाला है IAEA के चीफ राफेल ग्रासी ने मीडिया को बताया कि इरान के परमाणों ठेकानों पर इस्रेल के हमले का खत्रा बढ़ चुका है जिसकी वज़े से इरान ने अपने कई परमाणों ठेकानों को बंद कर दिया है राफेल ग्रासी के मुताबिक IAEA के अधिकारी इरान के परमाणों ठेकानों का नीरिक्षन नहीं कर सकते जिनकी जाच रोज होती थी इरान में इस्रेली खत्रे को देखते हुए परमाणों साइथें बढ़ कर भी है और आज परमाणों को बंद कर दिया है परमाणों शुद इरान मरेगा या फिर मारेगा इरान ने भी कच्छी गोलिया नहीं खेली है इरान को भी कही न कहीं दूस से जबरदस्त मदद मिल रही है इस वक्त इरान दुनिया में आत्मगाती ध्रून बनाने में काफी आगे निकल चुका है उसके पास हजारों की दादाद में बलेस्टिक, कूस और हाइपरसोनिक मिसाइले हैं जिसमें से कई परमाणों वं से बहुत कम वक्त में लैस हो सकती है इसी वज़ा से दावा किया जा रहा है कि इरान के परमाणों फैसलेटी पर हमला करना इसरेल के लिए इराक और सीरिया की तरह आसान नहीं होने वाला है सबसे पहली बाद इरानी परमाणों फैसलेटी विखरी होई है और उनमें से कई पहाड़ीों में इस्थित है दूसरी बाद ये कि इसरेल से इरान की परमाणों फैसलों तक सीधी उडान के लिए भी हवा में इंधन भरने या इंधन भरने के लिए लैंड करने की आवश्यक्ता होगी इरान और इसरेल के बीच जॉडन, इरान और सौटी अरब इस्थित है जिन मसे कोई बी इसरेली लड़ाको विमान को ना तो लैंडिन के अजाज़त देंगे और ना ही अपने अस्थित है अरान पदने के मनजोरी देगा तीसरा ये है कि इसरेल से इरान के बीच की दूरी 800 किलोमेटर दे जहाँ पर इसरेली वारु सेना के लड़ाको विमानों के लिए परमान और फिकानों पर हमला करना जरा भी आसान नहीं होगा इधर इसरेल के पीम बेनमिन नेतनियाहू फाइटर जट एफ 15 बेस का दारा कर चुके है नेतनियाहू भले ही इरान को दबाही की धमकिया दे लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत खदरनाक है ज़रा देखिये इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है युद्ध तो होना अभी बाकी है इरान को अपनी मिसाइल और ड्रोन ताकत पर जबरदस्त भरूसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इसरेल के बीच चल रही जंग से दूर हो जाओ ज़रा देखिये कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकर इरान के पास नो ऐसी बलेस्टिक मिसाइल्स हैं जो हजारों किलोमेटर दूर इसरेल पर हमला बोल सकती है इन मिसाइल में अगर सबसे खतरनाक मिसाइल की बात की जाये तो वो है सेजिन ये मिसाइल 17,000 किलोमेटर प्रति घंटे की तेजी से 2500 किलोमेटर दूर हमला कर सकती है तो वहीं कीबर मिसाइल की मारक्षम ताक 2000 किलोमेटर है इसके साथ ही हज का सेम की अटांकिंग रेंज 1400 किलोमेटर है इरान के पास क्रूज मिसाइल भी है जो न्यूक्लियर पावस एलैस है इसकी रेंज 3000 किलोमेटर है इरान ने अपने डूरून के जखीरे में भी खास काम किया है पूरे मिडलीस्ट च्रित्र की बात की जाये तो इरान आतुधाती ध्रोन का सबसे बड़ा निर्मा था है इरान के पास मुहाजर 10 नाम का खातक ध्रोन है जिसकी रेंज 2000 किलोमेटर है तो वहीं मुहाजर 10 अपने साथ 300 किलोग्राम का विस्पोटर भी ले जा सकता है अब सवाल उड़ता है कि इरान ऐसे हालत में क्या कर सकता है और क्या वाकई में इरान के पास ऐसे परमाणू बंब है जो इसरेल को तबाह कर सकते है जरा देखिए International Atomic Energy Agency यानि IAEA इरान की परमाणू प्षमता पर क्या दावा करता है खोल मिलाकर अगले 24 से 48 घंटे में अगर इसरेल इरान पर परमाणू हमला करता है तो पूरा पश्ची मेश या परमाणू बढ़ती में भस्मो जाए तो एरान ने इसराइल पर तावर तोड़ कई हमले किये हैं और दावा किया है कि ये तो अभी ट्रेलर है असलिए युद्ध अभी बाकी है ऐसे में अब सवाल ये है कि क्या अब होगा परमाणू युद्ध तो इसराइल और इरान जन से पूरी दुनिया खौफ में आ चुकी है इरान ने पांच घंटे तक इसराइल पर मिसाइल और ड्रोन हमले किये है इरानी जनरों का दावा है कि ये तो अभी ट्रेलर है युद्ध भी बाकी है और इस बीच कुछ रेपोर्ट अब दावा किया जाने लगा है कि अगर इरान पर इसराइल और अमेरका मिलकर हमला करते है तो ऐसी सिथी में रूस इरान के साथ युद्ध में कूट पड़ेगा देखिए ये रेपोर्ट इसराइल से युद्ध इरान के साथ रूस अगर इसराइल, अमेरिका, ब्रित्राइल और पश्चम देश ये सोच रहे हैं कि हम इरान को अगले 48 गंटे में तबाह कर देंगे तो ये गलत फैमी वो जितनी जल्दी दूर कर सकते हैं कर ले क्योंकि कुछ खुफिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि राश्रपति पुतिन का रूस इरान का जंग में साथ देने जा रहा है दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि अगर अमेरिका, ब्रिटन और इस्रेल मिलकर इरान पर हमला करते हैं तो रूस की घातक मिसाइले, धून और लड़ाकु जहाज इरान को बचाने के लिए जंग में सीधे कूद पड़ेंगे राश्वपती पोतिन ने इरान को खुफिया तरीके से पूरा वार प्लैन पहुचा दिया है बश्य मीडिया के जानकारों के मुताबिक इस्रेल पर इरान का सीधा हमला साबित करता है कि इरान को रूस से हमले की हरी जंडी पहले ही मिल गई थी अब सबाल ओरता है कि रूस इरान को बचाने के लिए अमेरिका, ब्रिटन, इस्रेल और नाटो देशों से जंग क्यो करने पर उतारू है क्या इरान को बचाना रूस का मिशन बन चुका है ज़रा देखिए क्यों रूस इरान का साथ जंग में देने जा रहा है दो साल से ज्यादा समय से चल रही रूस योकरेन जंग में इरान जम कर रूस का साथ दे रहा है इसलिए रूस इरान का जंग में साथ देने के लिए तयार हो चुका है इरान योकरेन युद में रूस को हजारो अगाती ड्रोंग शाहिद 136, वहाँ से 10 जैसे ड्रोंग दे रहा है जिसके जर्ये रूस योकरेन को जंग में रॉंद चुका है यहां तक कि खुफिया रिपोर्ट में ये भी दावा किया गया है कि इरान ने रूस को यूकरेन जंग में अपनी घातक में साई ले तीन लाख तोप के गोले दस करोड गोलियां तक दी हैं और उसके बाद भी हजारों रॉकेट जंग का सामान रूस अभी भी भी भेज रहा है डेफेंस एक्सपोर्ट्स का दावा है कि पोतिन इरान के एसान को दिल से मानते हैं और इरान से वफ़दारी दिखाते हुए अब जंग में इरान का साथ देने जा रहे हैं रूस के दम से ही इरान ने इसरेल पर घातक हमले किया है और 330 मिसाइल और घून से हमला किया है इसरेल और इरान की जंग में दुना तेजी से बट रही है जहां रूस इरान के साथ खड़ा है तो वहीं अमेरिका, बिट्र, फ्रांस समेथ तमाम पशिमी और नेटो देश इसरेल के साथ खड़े है अब ज़र आप ये भी जान लीजिए कि इरान के साथ मुस्लिम वॉल्ड के कौन-कौन से देश खड़े है और कौन से मुस्लिम देशों ने इरान के साथ गद़दारी किये पहले आप ये जान लीजिए कि जब इरान आधी रात में इसरेल पर भायानक हमले कर रहा था तो उस सुख अरब देश जॉर्डन ने इरान के घातक हमलों को नाकाम करने के लिए क्या किया टाइमस अफ इसरेल ने इसरेली सेना के सूत्रों के हवाले से बताया है कि जॉर्डन के जट विमानों ने उत्तरी और मध्य जॉर्डन से होकर इसरेल की ओर जाने वाले दरजनों इरानी ड्रोन को मार गिराया है जॉर्डन की तरफ से इसरेल की मदद के लिए अपने जट भेजना एक बड़ा कदम है इस्रेली सूत्रों का कहना है कि इरान के ड्रोन जॉर्डन घाटी और हवा में उतारे गए थे और येरुशलम की ओर जा रहे थे लेकन उससे पहले ही जॉर्डन के फाइटर जेट्स ने इरान के ड्रोन को मार गिराया इरान जॉर्डन की गद्दारी से बेहत नाराज है के हवाले से दाबा किया है इरान की सेना जायोनी शासन के खिलाफ हमले के दौरान जॉर्डन की गद्दियों की सावधानी पूरवक निगरानी कर रही है और अगर जॉर्डन हस्तक्षेप करता है तो इरान का अगला ठार्गेट जॉर्डन होगा इस्रेल पर इरान के हमले के बाद से पूरे इरान में जश्ट मनाया जा रहा है इरान का दावा है कि उसने कई घंटे तक इस्रेल पर हमले किये लेकिन वहीं इस्रेल और अमेरिका का दावा है कि उसने इस्रेल के 300 से ज़ादा ड्रोन और मिसाइलों को मार गिराया है जरा देखिए इरान के कितने ड्रोन और मिसाइले तबा हुई है इरान ने इस्रेल पर करीब 5 घंटे तक हमला किया इस्रेल पर इरान के हमले की दोरान अमेरिकी सेना ने 70 से जादा ड्रोन और कम से कम 3 बैलस्टिक मिसाइलों को मार गिराने का दावा किया है इस्रेली सेना का कहना है कि उसने इरान द्वारा दागे गए करीब 99-30 ड्रोन और मिसाइल को मार गिराया है दावे की मुताबे इरान के 170 मिसाइल और ड्रोन को इस्रेल के बाहर ही मार दिया गया जबकि इरान की 30 क्रूज मिसाइले एक भी इस्रेली एर स्पेस में नहीं घुस्पाई 30 में से 25 मिसाइले तबाह कर दी गई इरान की 120 बलेस्टिक मिसाइले दागी गई जिने तबाह करने का दावा किया गया है लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि एरान की कुछ बेलस्टिक मिसाइलों ने इसरेल के निवात्म एर बेस में गिर गई थी इसरेली से नहने माना है कि उसे मामूली नुकसान हुआ है कुल मिलाकर एरान के 320 डुरॉन और मिसाइलें तबा हुई एरान नदिका ट्रेलर इसरे तो अभी बाकिये पिछले कुछ घंटों में जो हालात पश्यम एशिया में जंग से बने है उससे ऐसा लग रहा है कि अमेरिका, बिटन जंग में सीधे तोर पर कूट पड़े है इसरेल भी इरान पर जवावी हमले की तैयारी कर रहा है इसरेल के पिम बेनियमिन नेतनियाहू फाइटर जेट एफ-15 बेस का दोरा कर चुके है नेतनियाहू भले ही इरान को तबाही की धंटियां दे लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत खदरनाक है ज़रा देखिये इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है युद्ध तो होना अभी बाकी है इरान को अपनी मिसाइल और रोन ताकत पर जबरदस्ट भरुसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इसरेल के बीट चल रही जंग से दूर हो जाओ ज़रा देखिये कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकत इरान के पास नो ऐसी बैलेस्टिक मिसाइल्स हैं जो हसारों किलोमेटर दूर इसरेल पर हमला बोल सकती है इन मिसाइल में अगर सबसे ख़तरनाक मिसाइल की बात की जाये तो वो है सेज़ ये मिसाइल 17,000 किलोमेटर प्रती घंटे की तेजी से 25-100 किलोमेटर दूर हमला कर सकती है तो वहीं खीबर मिसाइल की मारफ शमताद 2000 किलोमेटर है इसके साथ ही हज कासेन की अटैकिंग रेंज 1400 किलोमेटर है इरान के पास क्रूज मिसाइल भी है जो न्यूकलियर पावर सेलैस है इसके रेंज 3000 किलोमेटर है इरान ने अपने ड्रोन के जखीरे में भी खास काम किया है पूरे मेडल इस्ट क्षेतर की बात की जाये तो इरान आतिभाती ड्रोन का सबसे बड़ा निर्माता है एरान के पास मोहाज़त 10 नाम काधा तक ब्रॉन भी है, जिसकी रेन 2,000 किलोमीटर है, तो वही मोहाज़त 10 अपने साथ 300 किलोग्राम काव बस्पोर तक भी लेजा सकता है एमश एरान पत्का बमतकफा नגद इसराइल वशिगरा योतर में 300 इयומים मसुगים शונים ऐयूम ऐरानी पगश अता अलियनות अवीरית वाट तकनोलोगी शल चाल बशिलूव कौलिटिया लोगमत चजका शियाख़गा यगद यरतू एत रुबम हमकरिया शिल ऐयूमी अब ऐसे हालात में अगर इरान रूस के साथ सीधे जंग में कूट पड़ता है तो फिर अमेरिका बिटन मिल कर भी इसराइल को इरान से बचा नहीं पाएंगे अब देखना होगा कि इरान का अगला कदम क्या होगा और इसराइल इरान के हमले का बदला कैसे लेता है चोंकि रूस अब इरान के साथ चट्टान बन कर खड़ा हो गया है पुरा अनतालीस गहन्टे यही डेडलाइन है युद्ध की आर पार के युद्ध की इसराइल अपने दोश्मनों को वक्त बता कर मारता है समहलने का मौका भी नहीं देता है हमास के हमले के महज 72 घंटे बाद इसराइल ने ओपरेशन शुरू कर दिया था लेकिन इरान के पास उतना टाइम भी नहीं है अगर ड्रोन हमले में हिजबुल्ला इसराइल की 14 सेनिकों को घाल करने में काम्याब रहा तो उसका मतलब ये है कि इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम इस हमले को रोक पाने के लिए बिलकुल भी तैयार नहीं था इरान के आमले से भी इसराइल का आत्म विश्वास बढ़ गया है और नेत्याहूं की भी वार कैबिनिट के अंदर इरान से बदला लेनी की कस्मे खा रही है बिलकुल साफ है कि इरान इसराल युद्ध चलता हुआ नजर नहीं आ रहा इसराइल की तरफ से 100% कन्फर्म हो गया है कि वो इरान पर हमला करेगा इसराइल ने अपने मित्र देश के विदेश मंत्रियों को बता दिया है कि इरान पर पलटवार भ्यानक होगा और इरान को सवक सिखाने के लिए सभी मित्र देशों को इखटा होना होगा पश्चिमेश्या की युद्ध पहेली अब धीरे धीरे खुन रही है एक तरफ इरान के युद्ध पोत इसराइल की जमीन के आसपास समंदर के किनारों पर चक्कर लगा रहे है और दूसरी तरफ इरान अब दस गुना तेज हमले करने की धमकी दे रहा है किसी भी वक्त इसराइल और इरान का बेहत खतरनाक युद्ध छिडने वाला है दूसरी तरफ इसराइल पर तीन तरफ से हुए 180 डिगरी हमले के बावजूद भी घजा पट्टी पर इसराइल का कहर इतनी खतरनाक तरीके से तूट रहा है कि इसराइल ने सिर्फ एक गोले में 5,000 लोगों को मार डाला है यह हमला घजा सिटी के अलबस्मा IVF सेंटर यानी इन विट्रो फर्टिलाइजेशन सेंटर पर हुआ जहां पर हजारों की संख्या में मानव भून रखे हुए थे सबसे पहले हम बिटेन की विदेश मंत्री डेविट केमरून के उस बयान की चर्चा करेंगे जिसने इसराइल इरान युद पर 100% मोहर लगा दी है दरसल इरान के पलटवार के बाद इसराइल के मित्र देशों के तमाम विदेश मंत्री रक्षा मंत्री इसराइल के दौरे कर रहे हैं ब्रिटेन और जर्मनी के विदेश मंत्रियों से इस्राइल के विदेश मंत्री ने मुलाकात की है इस्राइल के रक्षा मंत्री यॉफ गैलिंट ने इटली के रक्षा मंत्री से मुलाकात की है इसराइल के अंदर बिटेन की विदेश मंतरी डेविट केमरान और इसराइल के राश्टपती साख हगोर्स की मुलाकात हुई है और इस मुलाकात के बाद बिटेन की विदेश मंतरी डेविट किमरॉन ने एसाब कर दिया है कि इसराइल ने एरान पर पलटवार करने का फैसला कर लिया है इसराइल की राजधानी के अंदर और क्या चल रहा है इसके बारे में आगे हम बात करेंगे लेकिन सबसे पहले आपको ले चलते हैं तहरान जहां ऐसी रणनीती बन चुकी है कि युक्रेन और घजापट्टी से भी भीशन युद अटल हो गया है एक तरफ बिटेन की विदेश मंतरी डेविट किमरान ये एलान कर रहे हैं कि युद अटल है इसराइल हमला करेगा और दूसरी तरफ इरान के उप्विदेश मंतरी अलीब आगेरी ने एक बियान जारी किया है और बिल्कुल साफ साफ कहा है कि इसराइल को ये समझ लेना चाहिए कि इरान इस बार इसराइल के हमले का पलटवार करने के लिए 12 दिन का लंबा समय बिल्कुल भी नहीं लेगा इसराइल का हमला होते ही फौरण इरान के पलटवार की प्रतिक्रिया मिल जाएगी और इसराइल को दहला दिया जाएगा इसराइल की राजधानी तेलवीव में इसराइल के बंतरी अपने साथी गड़बंदन देशों के प्रतिनिद्यों के साथ युद के शुरुआत से पहले जबरदस बैठके कर रहे हैं और दूसरी तरफ इरान की राजधानी सेना दिवस मना रही है लेकिन इस बार सेना दिवस तेहरान की खुली सड़क पर नहीं मनाया गया इस बार इरान ने सीक्रिट तरीके से एक बैरिक के अंदर अपना सेना दिवस मनाया है जो अपकी पिछले साल एरान की सेना ने आयातुला, रोहिला, खामनेई के मकबरे पर सेना दिवस मनाया था हाला कि एरान ने इसका कोई कारण नहीं दिया है कि उसने गुब तरीके से सेना दिवस क्यों मनाया लेकिन इसे इसराइल के पलटवार के खौफ से जोड़ कर देखा जा रहा है एरान के सेना दिवस में बाकाइदा एरान के राश्टपती इबराहिम रईसी का एक बयान भी सामने आया और इस बयान में उन्होंने कहा कि अगर इसराइल ने हमला किया तो इस बार प्रतिक्रिया बहुत बड़े पैमाने पर होगी और बहुत कठोर होगी अगर कुचकतरीन तर्रोजी अजनाहिया रजीम सेयुनिस्टी बेखाच वतन मासूरत बिगीरत वे मनाफ़ जमूरी इसलामी इरान यगीन बदानन बर खुर्दी बस्यार शड़ीद इसलाल सागर की तरफ भेज दिया है इरान की नौसेना अपने वेपारिक जहाजों को बाकाइदा एसकौर्ट कर रही है इरान का युतपोद जमरान फ्रिगेट अदन की खाड़ी में मौजूद है इरान को इस बात का डर है कि कहीं इसराइल उसके किसी वेपारिक जहाज प साथ मीटिंग कर रही है लेकिन दूसरी तरफ एरान अभी भी अपने सयोग्यों के साथ मजबूत रिष्टे की तलाश में लगा हुआ है इसराइल का पड़ोसी देश जौडन खुल कर इसराइल के साथ खड़ा नजर आ रहा है वेस्ट एशिया के बाकि इसलामी देश असम नजर आता है तोकि इसराइल के साथ अमेरिका ना सिर्फ खुल कर खड़ा है बलके अमेरिका के जनरल और अमेरिका फ्रांस और बिटेन का पूरा साजो सामान इसराइल की सुरक्षा में तैनात है इरान और उसके सयोग्यों के लिए इस वक्त भी सबसे बड़ी मुसीबत इ लिबनान में एरान के सयोगी इस बुल्ला के पास एरान के दुआरा दी गई मिसाइल ही है और दक्षिन लिबनान में एक बार फिर इसराइल पर टेस्ट फायर किये गए इसराइल पर 6 मिसाइले दागी गई लेकिन इसराइल ने 6 की 6 मिसाइले बेकार कर दी और उन्हें इस पट्टी में 24 ठिकानों पर हमले किये और इन में 56 लोगों को मार दिया है इसराइल अब तक 33,899 फिलिस्तीनियों को गाजा में मार चुका है और 76,664 फिलिस्तीनियों को घायल कर चुका है दूसरी तरफ फिलिस्तीन हर साल की तरह इस साल 27 अपरेल को कैदी दिवस मना रहा है इस वक्त भी इजराइल की जेलों में 9,000 फिलिस्तीनी राज़नीतिक कैदी मौजूद है इन में से 561 को उम्र कैद की सजा मिली हुई है गाजा पट्टी में 7 अक्तूबर से 15 मार्च के बीच 394 ऐसे हमले हुए जो संयुक्त राश्ट से जुड़े संगठनों पर हुए हैं जिसमें संयुक्त राश्ट का जंड़ा पहरा रहा था और इन हमलों में भी 408 विस्तापित दोगों की मौत हुई परमाणू शुद्ध इरान मरेगा या फिर मारेगा अगर इसरेल ने धोखे से भी इरान के परमाणू ठिकानों पर हमला किया तो ये तैय मानिये कि इरान के सुप्रीम लीडर के आदेश पर इरान के टॉप जनरल इसरेल पर सीधा हमला पलक जपकते ही करतेंगे इरान के बंकर में घातक मिसाइलों का ऐसा जखीरा मौझूद है जो इसरेल को विनाश करने के लिए काफी है शायद यही वज़े है कि अब इसरेल इरान के पर्माणू ठिकानों पर इसलिए हमला करने जा रहा है ताकि इरान के पर्माणू हमलों से बचा जा सकते जड़ा देखिए, खुफिया रिपोर्ट के आधार पर इस्रैल के किन परमाणु ठिकानों पर हमला करने जा रहा है इस्रैल के अफ़ार The Times of Israel के मताबिक, इस्रैल के फोटो और नसन परमाणु ठिकानों पर इस्रैल हमला करने जा रहा है खबरों में दावा किया गया है कि इसरेल अपने लड़ा को विमान F-35A और F-15E-X को हमले में इस्तेमाल करने जा रहा है 80 मीटर गहराई में मौझूद इरान के फोडो परमाणू ठिकाने पर 30,000 पाउंड बंकर ब्लस्टर बम किराने का प्लान है ताकि 80 मीटर गहराई में इरान के फोडो परमाणू ठिकाने को तबाख किया जा सके ताबा किया जा रहा है कि 1200 किलोमेटर दूर मौझूद फोडो परमाणू ठिकाने को अगर इस्रेल के F-35A और F-15E-X लड़ाकों विमान तबाख कर देते हैं तो ये इरान के लिए बहुत बड़ा नुक्सान थाबित होगा ऐसा नहीं है कि इस्रेल के हमले का दाबा खोखला है क्योंकि इस सुवत इस्रेल के फाइटर जेट इरान के परमाणू ठिकानों पर जबरदस्थ हमला करने की प्रैक्टिस कर रहे हैं एफ-35A और एफ-15E-X लड़ा को एक ऐसा अभ्यास कर रहे हैं जिसमें इस्रेल से इरान के बीच और सत 1500 किलोमेटर दूर पर बम गिराना है हमले से जोड़ी इस खबर के बुश्टी एक और खबर भी कर रही है International Atomic Energy Agency यानि IAEA ने ऐसा खुलासा किया है जो वाकई दिल तहला देने वाला है IAEA के चीफ राफेल ग्रासी ने मीडिया को गताया कि इरान के परमाणों ठेकानों पर इस्रेल के हमले का खत्रा बढ़ चुगा है जिसकी वज़े से इरान ने अपने कई परमाणों ठेकानों को बंद कर दिया है राफेल ग्रासी के मुताबिक IAEA के अधिकारी इरान के परमाणों ठेकानों का नीरिक्षन नहीं कर सकते जिनकी जाच रोज होती ही इरान में इस्रेली खत्रे को देखते हुए परमाणों साइथें बद का भी है परमाणों शुद इरान मरेगा या फिर मारेगा इरान ने भी कच्छी गोलिया नहीं खेली है इरान को भी कहीं न कहीं दूस से जबरदस्त मदद मिल रही है इस वक्द इरान दुनिया में आत्मगाती भून बनाने में काफी आगे निकल चुका है उसके पास हजारों की दादाद में बलेस्टे, कूस और हाइपरसोनिक मिसाइले हैं जिसमें से कई परमाणों बं से बहुत कम वक्त में लेस हो सकती हैं इसी वज़़ा से दावा किया जा रहा है कि इरान के परमाणों फैसलेटी पर हमला करना इस्रेल के लिए एराक और सीरिया की तरह आसान नहीं होने वाला है सबसे पहली बार इरानी परमाणों फैसलेटी विखरी होई है और उनमें से कई पहाड़ियों में इस्थित है दूसरी बाग ये कि इस्रेल से इरान के परमाणों फैसलों तक सीधी उरान के लिए भी हवा में इंधन भरने या इंधन भरने के लिए लैंड करने की अवश्यक्ता होगा इरान और इस्रेल के बीच जॉडन, इरान और साओडी अरब इस्थित है जिन मसे कोई भी इस्रेली लड़ाको विमान को ना तो लैंडिन के अजाज़त देंगे और ना ही अपने अस्थित है अज़ान फद्ने के मनजूरी देगा तीसरा ये है कि इस्रेल से इरान के बीच की दूरी अट-थार सा किलो मेड़ दे जहाँ पर इस्रेली वरुसेना के लड़ाको विमानों के लिए परमानों फिकानों पर हमला करना जरा भी आसान नहीं होगा इधर इस्रेल के पी-म बेनमिन नेतनियाहू फाइटर जट F-15 बेस का दोरा कर चुके है नेतनियाहू भले ही इरान को दबाही की धमकिया दे लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत खदरनाक है ज़रा देखिये इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है युद्ध तो होना अभी बाकि है इरान को अपनी मिसाइल और ड्रोन ताकत पर जबरदस्त भरूसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इसरेल के बीच चल रही जंग से दूर हो जाओ ज़रा देखिये कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकर इरान के पास नो ऐसी बलेस्टिक मिसाइल्स हैं जो हजारों किलोमेटर दूर इसरेल पर हमला बोल सकती है इन मिसाइल में अगर सबसे खतरनाक मिसाइल की बात की जाए तो वो है सेजे ये मिसाइल 17,000 किलोमेटर प्रति घंडे की देजी से 25-100 किलोमेटर दूर हमला कर सकती है तो वही कीबर मिसाइल की मारफ्षम ताग 2000 किलोमीटर है। इसके साथ ही हज कासेम की अटांकिंग रेंज 1400 किलोमीटर है। इरान के पास क्रूज मिसाइल भी है जो न्यूक्लियर पावसलेस है। इसकी रेंज 3000 किलोमीटर है। इरान ने अपने डून के जखीरे में भी खास काम किया है। पूरे मिडलीस्ट छेत्र की बात की जाये तो इरान आत्मिधाती डून का सबसे बड़ा निर्माता है। इरान के पास मुहाजर 10 नाम का खातक डून है, जिसकी रेंज 2000 किलोमीटर है। तो वही मुहाजर 10 अपने साथ 300 किलोग्राम का विस्पू टक भी ले जा सकता है। अब सवाल उड़ता है कि इरान ऐसे हालत में क्या कर सकता है। और क्या वाकई में इरान के पास ऐसे परमाणू बंब हैं, जो इसरेल को तबाह कर सकते हैं। ज़रा देखें, International Atomic Energy Agency यानी IAEA इरान की परमाणू क्षमता पर क्या दावा करता है। खोल मिलाकर अगले 24 से 48 घंटे में अगर इसरेल इरान पर परमाणू हमला करता है, तो पूरा पश्ची मेश या परमाणू भट्टी में भस्म हो जाए। तो एरान ने इसराइल पर ताबर तोड़ कई हमले किये हैं और दावा किया है कि ये तो अभी ट्रेलर है, असलिए युद्ध अभी बाकी है। ऐसे में आप सवाल ये है कि क्या अब होगा परमाणू युद्ध? पूरा तो इसराइल और इरान जंग से पूरी दुनिया खौफ में आ चुकी है। इरान ने पाँच घंटे तक इसराइल पर मिसाल और ड्रोन हमले किये हैं। इरानी जनरों का दावा है कि ये तो अभी ट्रेलर है, युद्ध भी बाकी है। और इस बीच कुछ रिपॉर्ट अब दावा किया जाने लगा है कि अगर इरान पर इसराइल और अमेरिका मिलकर हमला करते हैं, तो ऐसी सिथी में रूस इरान के साथ युद्ध में कूट पड़ेगा। देखिए ये रिपॉर्ट अगर इसराइल से युद्ध इरान के साथ रूस अगर इसराइल, अमेरिका, ब्रित्र और पश्च्रम देश ये सोच रहे हैं कि हम इरान को अगले 48 गंटे में तबाह कर देंगे तो ये गलत फ्यमी वो जितनी जल्दी दूर कर सकते हैं कर ले क्योंकि कुछ खुफिया रिपॉर्ट में दावा किया जा रहा है कि राश्रपती पुतिन का रूस इरान का जंग में साथ बेने जा रहा है दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि अगर अमेरिका, बिटर और इस्रेल मिलकर इरान पर हमला करते हैं तो रूस की घातक मिसाइले, धून और लडाकु जहाज इरान को बचाने के लिए जंग में सीधे कूद पड़ेंगे राश्वपती पोतिन ने इरान को खुफिया तरीके से पूरा वार प्लैन पहुचा दिया है बश्य मीडिया के जानकारों के मताबिक इस्रेल पर इरान का सीधा हमला साबित करता है कि इरान को रूस से हमले की हरी जंडी पहले ही मिल गई थी अब सबाल उड़ता है कि रूस इरान को बचाने के लिए अमेरिका, ब्रितन, इस्रेल और नाटो देशों से जंग क्यों करने पर उतारू है क्या इरान को बचाना रूस का मिशन बन चुका है ज़रा देखिये क्यों रूस इरान का साथ जंग में देने जा रहा है दो साल से ज्यादा समय से चल रही रूस योकरेन जंग में इरान जम कर रूस का साथ दे रहा है इसलिए अब रूस इरान का जंग में साथ दिने के लिए तयार हो चुका है इरान योकरेन युद में रूस को हजारो अगाती ढों शाहित 136 मुहासर 10 जैसे ढों दे रहा है जिसके जरिये रूस योकरेन को जंग में रौंद चुका है यहां तक की खुफिया रिपोर्ट में ये भी दावा किया गया है कि इरान ने रूस को योकरेन जंग में अपनी घातक में साई ले तीन लाख तोप के गोले 10 करोड गोलियां तक दी है और उसके बाद भी हजारो रौकेट जंग का सामान रूस अभी भी भी भेज रहा है डेफेंस एक्सपोर्ट का दावा है कि पोतिन इरान के एसान को दिल से मानते हैं और इरान से वफ़दारी दिखाते हुए अब जंग में इरान का साथ देने जा रहे हैं रूस के दम से ही इरान ने इसरेल पर घातक हमले किया है और 330 मिसाइल और रूम से हमला किया है बरादरान व दूस्तान मान दर मनतगे के एलात मुदादी अमरीका दर आन किशवर हा दाराई पाईगाह निजामी इस इलाम करदीम के हदफ मा दर दिफाए मश्रू सिर्फन तन्बीह रजीम इसराईल हस्त इरान के साथ मुस्लिम वर्ड, इसरेल के साथ नाटू इसरेल और इरान की जंग में दुनिया तेजी से बट रही है जहां रूस इरान के साथ खड़ा है तो वहीं अमेरिका, बिटन, फ्रांस समेथ तमाम पशिमी और नैटो देश इसरेल के साथ खड़े है अब ज़र आप ये भी जान लीजिए कि इरान के साथ मुस्लिम वर्ड के कौन-कौन से देश खड़े है और कौन से मुस्लिम देशों ने इरान के साथ गद़दारी किये पहले आप ये जान लीजिए कि जब इरान आधी रात में इसरेल पर भायानक हमले कर रहा था तो उस वक्त अरब देश जॉर्डन ने इरान के घातक हमलों को नाकाम करने के लिए क्या किया टाइमस अफ इसरेल ने इसरेली सेना के सूत्रों के हवाले से बताया है कि जॉर्डन के जट विमानों ने उत्तरी और मध्ध जॉर्डन से होकर इसरेल की ओर जाने वाले दरजुनों इरानी ड्रोन को मार गिराया है जॉर्डन की तरफ से इस्रेयल की मदद के लिए अपने जेट भेजना एक बड़ा कदम है इस्रेयली सूत्रों का कहना है कि इरान के ड्रोन जॉर्डन घाटी और हवा में उतारे गए थे और येरुशलम की ओर जा रहे थे लेकन उससे पहले ही जॉर्डन की फाइटर जेट्स ने इरान के ड्रोन को मार किराया इरान जॉर्डन की गद्दारी से बेहत नाराज है इस्रेयल की मदद करने के लिए इरान की IRGC ने जॉर्डन को धमकी दी है कि अगर वो इस्राइल की और मदद करता है तो इरान का अगला टारगेट जॉर्डन होगा एक पश्यमी न्यूज एजनसी ने इरान के सूत्रों के हवाले से दाबा किया है इरान की सेना जायोनी शासन के खिलाफ हमले के दोरान जॉर्डन की गदेविधियों की सावधानी पूरवक निगरानी कर रही है और अगर जॉर्डन हस्तक शेप करता है तो इरान का अगला टारगेट जॉर्डन होगा इस्राइल पर इरान के हमले के बाद से पूरे इरान में जश्ट मनाया जा रहा है इरान का दावा है कि उसने कई घंटे तक इस्राइल पर हमले किये लेकिन वहीं इस्रेल और अमेरिका का दावा है कि उसने इस्रेल के 300 से ज़ादा ड्रोन और मिसाइलों को मार गिराया है जरा देखिए इरान के कितने ड्रोन और मिसाइले तबा हुई है इरान ने इस्रेल पर करीब 5 घंटे तक हमला किया इजरेयली सेना का कहना है कि उसने इरान द्वारा दागे गय करीब 99 फीस्दी ड्रौन और मिसाइल को मार गिराया है दावे के मुताबे इरान के 170 मिसाइल और भून को इजरेयल के बाहर ही मार दिया गया जबकि एरान की 30 круze मिसाईले एक भी इसरैली एैर सस्पेस में नहीं गुस्पाई 30 में से 25 मिसाईले तबाः कर दी गई इरान की 120 बलेस्टिक मिसाईले दागी गई जिने तबाह करने का दावा किया गया है लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि एरान की कुछ बैलेस्टिक मिसाइलों ने इस्राइल के निवात्म ऐर बेस में गिर गई थी इस्राइली सेना ने माना है कि उसे मामूली नुकसान हुआ है कुल मिलाकर एरान के 320 ड्रून और मिसाइलें तबा हुई एरान नेखाया ट्रेलर इश्ट तो अभी बाकिये पिछले कुछ घंटों में जो हालात पश्शिम एशिया में जंग से बने हैं उससे ऐसा लग रहा है कि अमेरिका बिटन जंग में सीधे तोर पर कूट पड़े हैं इस्राइल भी इरान पर जबावी हमले की तैयारी कर रहा है इस्राइल के पिम बेन्यमिन नेतनियाहू फाइटर जेट एफ 15 बेस का दोरा कर चुके है नेतनियाहू भले ही इरान को तबाही की धंटियां दे लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत खदरनाक है जरा देखिये इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है युद्ध तो होना अभी बाकी है इरान को अपनी मिसाइल और रोन ताकत पर जबरदस्ट भरुसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इस्रेल के बीट चल रही जंग से दूर हो जाओ जरा देखिये कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकत इरान के पास नो ऐसी बैलेस्टिक मिसाइल्स हैं जो हसारों किलोमेटर दूर इस्रेल पर हमला बोल सकती है इन मिसाइल में अगर सबसे ख़तरनाक मिसाइल की बात की जाये तो वो है सेज़ ये मिसाइल 17,000 किलोमेटर प्रतीग हंटे की तेजी से 2500 किलोमेटर दूर हमला कर सकती है तो वहीं खेबर मिसाइल की मारफशमताग 2000 किलोमेटर है इसके साथ ही हज कासेन की अटैकिंग रेंज 1400 किलोमेटर है इरान के पास क्रूज मिसाइल भी है जो नूकलियर पावर से लैस है इसके रेंज 3000 किलोमेटर है इरान ने अपने ड्रोन के जखीरे में भी खास काम किया है पूरे मेडल इस्ट क्षेतर की बात की जाये तो इरान आत्मभादी ड्रोन का सबसे बड़ा निर्माता है अब ऐसे हालत मेडर इरान रूस के साथ सीधे जंग में पूट परता है तो फिर अमेरिका बिटन मिल कर भी इस्रेल को इरान से बचा नहीं पाएंगे अब देखना होगा इरान का अगला कदम क्या होगा और इस्रेल इरान के हमले का बदला कैसे लेता है क्योंकि रूस अब इरान के साथ चट्टान बन कर खड़ा हो गया है पूरा अड़तालीस गहन्टे यही डेड्लाइन है युद्ध की आर पार के युद्ध की इस्रेल अपने दुश्मनों को वक्त बता कर मारता है समहलने का मौका भी नहीं देता है हमास के हमले के महज 72 घंटे बाद इस्रेल ने ओपरेशन शुरू कर दिया था लेकिन इरान के पास उतना टाइम भी नहीं है अगर ड्रोन हमले में हिजबुला इस्रेल की 14 सेनिकों को घाल करने में काम्याब रहा तो उसका मतलब ये है कि इस्रेल का एर डिफेंस सिस्टम इस हमले को रोक पाने के लिए बिलकुल भी तयार नहीं था इरान के आमले से भी इस्रेल का आत्म विश्वास बढ़ गया है और नेत्याहूं की भी वार कैबिनिट के अंदर इरान से बदला लेनी की कस्मे खा रही है बिलकुल साफ है कि इरान इस्राल युद्ध चलता हुआ नजर नहीं आ रहा इस्राइल की तरफ से 100% कन्फर्म हो गया है कि वो इरान पर हमला करेगा इस्राइल ने अपने मित्र देश के विदेश मंत्रियों को बता दिया है कि इरान पर पलटवार भ्यानक होगा और इरान को सवक सिखाने के लिए सभी मित्र देशों को इखटा होना होगा पश्चिमेश्या की युद्ध पहेली अब धीरे धीरे खुन रही है एक तरफ इरान के युद्ध पोत इस्राइल की जमीन के आसपास समंदर के किनारों पर चक्कर लगा रहे है और दूसरी तरफ इरान अब दस गुना तेज हमले करने की धमकी दे रहा है किसी भी वक्त इसराइल और इरान का बेहत खतरनाक युद्ध छिडने वाला है दूसरी तरफ इसराइल पर तीन तरफ से हुए 180 डिग्री हमले के बावजूद भी घजा पट्टी पर इसराइल का कहर इतनी खतरनाक तरीके से टूट रहा है कि इसराइल ने सिर्फ एक गोले में 5,000 लोगों को मार डाला है यह हमला घजा सिटी के अलबस्मा IVF सेंटर यानी इन बिट्रो फर्टिलाइजेशन सेंटर पर हुआ जहां पर हजारों की संख्या में मानव भून रखे हुए थे सबसे पहले हम बिटेन की विदेश मंत्री डेविट केमरून के उस बयान की चर्चा करेंगे जिसने इसराइल इरान युद पर 100% मोहर लगा दी है दरसल इरान के पलटवार के बाद इसराइल के मित्र देशों के तमाम विदेश मंत्री रक्षा मंत्री इसराइल के दौरे कर रहे हैं बिटेन और जर्मनी के विदेश मंत्रियों से इसराइल के विदेश मंत्री ने मुलाकात की है इस्राइल के रक्षा मंत्री यॉफ गैलिंट ने इटली के रक्षा मंत्री से मुलाकात की है इस्राइल के अंदर बिटेन के विदेश मंत्री डेविट केमरान और इस्राइल के राश्टपती साख हगोर्स की मुलाकात हुई है और इस मुलाकात के बाद बिटेन की विदेश मंतरी डेविट किमरॉन ने इसाब कर दिया है कि इसराइल ने एरान पर पलटवार करने का फैसला कर लिया है इसराइल की राजधानी के अंदर और क्या चल रहा है इसके बारे में आगे हम बात करेंगे लेकिन सबसे पहले आपको ले चलते हैं तहरान जहां ऐसी रणनीती बन चुकी है कि युक्रेन और घजापट्टी से भी भीशन युद अटल हो गया है एक तरफ बिटेन की विदेश मंतरी डेविट किमरान ये ऐलान कर रहे हैं कि युद अटल है इसराइल हमला करेगा और दूसरी तरफ इरान के उपदेश मंतरी अली बागेरी ने एक बियान जारी किया है और बिल्कुल साफ साफ कहा है कि इसराइल को ये समझ लेना चाहिए कि इरान इस बार इसराइल के हमले का पलटवार करने के लिए 12 दिन का लंबा समय बिल्कुल भी नहीं लेगा इसराइल का हमला होते ही फौरण इरान के पलटवार की प्रतिक्रिया मिल जाएगी और इसराइल को दहला दिया जाएगा इसराइल की राजधानी तेल अवीव में इसराइल के बंतरी अपने साथी गडबंदन देशों के प्रतिनिद्यों के साथ युद के शुरुआत से पहले जबर्दस बैठके कर रहे हैं और दूसरी तरफ इरान की राजधानी सेना दिवस मना रही है लेकिन इस बार सेना दिवस तेहरान की घुली सलक पर नहीं मनाया गया इस बार इरान ने सीकर्ट तरीके से एक बैरिक के अंदर अपना सेना दिवस मनाया है जो अपकी पिछले साल इरान की सेना ने आयातुला-रोहिला-कामन téléphone के मकबरे पर सेना दिवस मनाया था हाला कि एरान ने इसका कोई कारण नहीं दिया है कि उसने गुब तरीके से सेना दिवस क्यों मनाया लेकिन इसे इसराइल के पलटवार के खौफ से जोड़ कर देखा जा रहा है एरान के सेना दिवस में बाकाईदा एरान के राजटपती इबराहीम रईसी का एक बियान भी सामने आया और इस बियान में उन्होंने कहा कि अगर इसराइल ने हमला किया तो इस बार प्रतिकरिया बहुत बड़े पहमाने पर होगी और बहुत कठोर होगी अगर कुचकतरीन तार्रोजी अज नाहिये रजीम स्यूनिस्टी बेखाच वतन मासूरत बिगीरत वब मनाफ़ जम्हूरी इसलामी एरन यगीन बेदानेंट बर खुर्दी बिस्यार शड़ीद इरान को पता है कि इसराइल समुदर में भी कोई बड़ा एक्शन लेकर उसे चौका सकता है इसलिए इरान ने अपने युद्दपोत को लाल सागर की तरफ भेज़ दिया है इरान की नौसेना अपने वेपारिक जहाजों को बाकाइदा एसकौर्ट कर रही है इरान का युद्पोत जमरान फ्रिगेट अधन की खाड़ी में मौझूद है इरान को इस बात का डर है कि कहीं इसराइल उसके किसी वेपारिक जहाज पर अबजा न कर ले इसराइल के सामने इरान का गड़बंदन काफी कमजोर नजर आ रहा है एक तरफ इसराइल की सरकार अपने देश की राजधानी के अंदर इटली के रक्षा मंत्री के साथ मीटिंग कर रही है लेकिन दूसरी तरफ इरान अभी भी अपने सायोग्यों के साथ मजबूत रिष्टे की तलाश में लगा हुआ है इसराइल का पड़ोसी देश जौडन खुलकर इसराइल के साथ खड़ा नजर आ रहा है वेस्ट इशिया के बाकि इसलामी देश असमंजस में नजर आ रहे हैं और वो इस युद्ध से दूर रहने की नीती पर अमल करते हुए दिख रहे हैं इरान और रूस के विदेश मंतरियों ने आपस में फोन पर बाचीज जरूर की है लेकिन फिर भी ये गड़बंदन इसराइल के गड़बंदन के सामने बेहत कमजोर नजर आता है तोकि इसराइल के साथ अमेरिका ना सिर्फ खुलकर खड़ा है बलके अमेरिका के जनरल और अमेरिका फ्रांस और बिटेन का पूरा साथ औ सामान इसराइल की सुरक्षा में तैनात है इरान और उसके सायोग्यों के लिए इस वक्त भी सबसे बड़ी मुसीबत इसराइल का सुरक्षा कवज बना हुआ है लिबनान में एरान के सयोगी इस बुल्ला के पास एरान के दुआरा दी गई मिसाइल ही है और दक्षिन लिबनान में एक बार फिर इस्राइल पर टेस्ट फायर किये गए इस्राइल पर 6 मिसाइलें दागी गई लेकिन इस्राइल ने 6 की 6 मिसाइलें बेकार कर दी और उन्हें इसराइल की धर्ती पर गिंडने से पहले ही मार दिया दूसरी तरफ इसराइल बेखौफ होकर गाजा पट्टी में लगातार कोहरा मचा रहा है बीते 24 घंटे के अंदर इसराइल ने गाजा पट्टी में 24 ठिकानों पर हमले किये और इनमे 56 लोगों को मार दिया है इसराइल अब तक 33,899 फिलिस्टीनियों को गाजा में मार चुका है और 76,664 फिलिस्टीनियों को घायल कर चुका है दूसरी तरफ फिलिस्टीन हर साल के तरह इस साल 20-17 अपरेल को कैदी दिवस मना रहा है इस वक्त भी इसराइल की जेलों में साले 9,000 फिलिस्टीनी राजनीतिक कैदी मौजूद है इनमें से 561 को उम्र कैद की सजा मिली हुई है गाजा पट्टी में 7 अक्तुबर से 15 मार्च के बीच 394 ऐसे हमले हुए जो संयुक्त राश्ट से जुड़े संगठनों पर हुए है जिसमें संयुक्त राश्ट का जंडा पहरा रहा था और इन हमलों में भी 408 विस्तापित दोगों की मौत हुई परमाणू शुद्ध इरान मरेगा या फिर मारेगा अगर इसरेल ने धोखे से भी इरान के परमाणू ठिकानों पर हमला किया तो ये तैमानिये कि इरान के सुप्रीम लीडर के आदेश पर इरान के टॉप जनरल इसरेल पर सीधा हमला पलग जपकते ही कर देंगे इरान के बंकर में घातक मिसाइलों का ऐसा जखीरा मौझूद है जो इसरेल को विनाश करने के लिए काफी है शायद यही वज़े है कि अब इसरेल इरान के परमाणू ठिकानों पर इसलिए हमला करने जा रहा है ताकि इरान के परमाणू हमलों से बचा जा सकते ज़रा देखिए खुफिया रिपोर्ट के आधार पर इसरेल इरान के किल परमाणू ठिकानों पर हमला करने जा रहा है इसरेल के अफ़बार The Times of Israel के मताबिक इरान के फोटो और नटाजन परमाणू ठिकानों पर इसरेल हमला करने जा रहा है खबरों में दाबा किया गया है कि इसरेल अपने लड़ा को विमान F-35A और F-15E-X को हमले में इस्तेमाल करने जा रहा है 80 मीटर गहराई में मौझूद इरान के फोडो परमानू ठिकाने पर 30,000 पाउंड बंकर ब्लस्टर बम किराने का प्लान है ताकि 80 मीटर गहराई में इरान के फोडो परमानू ठिकाने को तबाख किया जा सके ताबा किया जा रहा है कि 1200 किलोमेटर दूर मौझूद फोडो परमानू ठिकाने को अगर इसरेल के F-35A और F-15E-X लड़ाकों विमान तबाख कर देते हैं तो ये इरान के लिए बहुत बड़ा नुक्सान थाबित होगा ऐसा नहीं है कि इसरेल के हमले का दाबा खोखला है क्योंकि इस सुवत इसरेल के फाइटर जेट इरान के परमानू ठिकानों पर जबरदस्थ हमला करने की प्रैक्टिस कर रहे हैं F-35A और F-15E-X लड़ा को एक ऐसा अभ्यास कर रहे हैं जिसमें इसरेल से इरान के बीच और सक 1500 किलोमेटर दूर पर बम गिराना है हमले से जोड़ी इस खबर के पुष्टी एक और खबर भी कर रही है International Atomic Energy Agency यानि IAEA ने ऐसा खुलासा किया है जो वाकई दिल तहला देने वाला है IAEA के चीफ राफेल ग्रासी ने मीडिया को गताया कि इरान के परमाणों ठिकानों कर इसरेल के हमले का खत्रा पर चुगा है जिसकी वज़े से इरान ने अपने कई परमाणों ठिकानों को बंद कर दिया है राफेल ग्रासी के मुताबिक आईये IAEA के अधिकारी इरान के परमाणों ठिकानों का नीरिक्षन नहीं कर सकते जिनकी जाच रोज होती ही इरान में इस्रेली खत्रे को देखते हुए परमाणों साइथें बद का भी है इरान ने भी कच्छी गोलिया नहीं खेली है इरान को भी कही न कहीं दूस से जबरदस्त मदद मिल रही है इस वक्द इरान दुनिया में आग्मगाती ध्रून बनाने में काफी आगे निकल चुका है उसके पास हजारों की दादाव में बलेस्टिक, कूज और हाइपरसोनिक मिसाइले हैं जिसमें से कई परमाणों बं से बहुत कम वक्ट में लैस हो सकती है इसी वज़़े से दावा किया जा रहा है कि इरान के परमाणों फैसलेटी पर हमला करना इसरेल के लिए एराक और सीरिया की तरह आसान नहीं होने वाला है सबसे पहली बाद इरानी परमाणों फैसलेटी विखरी होई है और उनमें से कई पहाड़ीों में इस्थित है दूसरी बाग ये कि इस्रेल से इरान की पर्माणू उस्थलों तक सीधी उरान के लिए भी हवा में इंधन भरने या इंधन भरने के लिए लैंड करने की आवश्यक्ता होगी इरान और इस्रेल के बीच जॉर्डन, इरान और सॉड़ी अरबिस्थिक है जिन मसे कोई भी इस्रेली लड़ाको विमान को ना तो लैंडनिंग के अजाज़त देंगे और ना ही अपने अस्पान से उरान पदने के मनजूरी देगा तीसरा ये है कि इस्रेल से इरान के बीच की दूरी अटारा सौ किलोमेटर देगा अहापर इस्रेली वरुसेना के लड़ाको विमानों के लिए परमान और फिगानों पर हमला करना जरा भी आसान नहीं होगा अब चिनान चे रजीम इसराईल दस दस पा खताब कने इन बार पासुख एरान हमान तोली के मुनीराई मसल्ला इलाम करदन हद अगली नखाहत बूद बलके फौरी वशदीद खाहत इधर इसरेल के पीम बैनमिन नेतन्याहू फाइटर जट एफ-15 बेस का दोरा कर चुके है नेतन्याहू भले ही इरान को दबाही की धमकिया दे लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे है वो बेहत खदरनाक है ज़रा देखिये इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है युद्धतों होना अभी बाकी है इरान को अपनी मिसाइल और ड्रून ताकत पर जबरदस्त भरूसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इसरेल के बीच चल रही जंग से दूर हो जा ज़रा देखिये कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकत इरान के पास नो ऐसी बलेस्टिक मिसाइल से हैं जो हजारों किलोमेटर दूर इसरेल पर हमला बोल सकती है इन मिसाइल में अगर सबसे खतरनाक मिसाइल की बात की जाये तो वो है सेजिए ये मिसाइल 17,000 किलोमेटर प्रति घंटे की तेजी से 2500 किलोमेटर दूर हमला कर सकती है तो वहीं कीब किलोमीटर है इरान ने अपने ढून के जखीरे में भी खास काम किया है पूरे मिडल इस्ट छित्र की बात की जाये तो इरान आत्मधाती ढून का सबसे बड़ा निर्माता है इरान के पास महाज़र 10 नाम का धातर ढून है जिसकी रेंज 2000 किलोमीटर है तो वही महाज़र 10 International Atomic Energy Agency यानि IAEA इरान की परमाणू क्षमता पर क्या दावा करता है खोल मिलाकर अगले 24 से 48 घंटे में अगर इस्राइल इरान पर परमाणू हमला करता है तो पूरा पश्ची मेश या परमाणू भट्टी में भस्म हो जाए तो एरान ने इसराइल पर ताबर तोड़ कई हमले किये हैं और दावा किया है कि ये तो अभी ट्रेलर है असलिए युद्ध अभी बाकी है ऐसे में अब सवाल ये है कि क्या अब होगा परमाणू युद्ध पूरा तो इसराइल और इरान जन से पूरी दुनिया खौफ में आ चुकी है इरान ने पांच घंटे तक इसराइल पर मिसाल और ड्रोन हमले किये हैं इरानी जनरों का दावा है कि ये तो अभी ट्रेलर है युद्ध भी बाकी है और इस बीच कुछ रेपोर्च अब दावा किया जाने लगा है कि अगर इरान पर इसराइल और अमेरिका मिलकर हमला करते हैं तो ऐसी सिथी में रूस इरान के साथ युद्ध में कूट पड़ेगा देखिए ये रिपोर्ट इसराइल से युद्ध इरान के साथ रूस अगर इसराइल, अमेरिका, ब्रिट्र और पश्चम देश ये सोच रहे हैं कि हम इरान को अगले 48 गंटे में तबाह कर देंगे तो ये गलत फेहमी वो जितनी जल्दी दूर कर सकते हैं कर ले क्योंकि कुछ खुफिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि राश्रपति पुतिन का रूस इरान का जन्ग में साथ देने जा रहा है दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि अगर अमेरिका, ब्रिट्र और इसराइल मिलकर इरान पर हमला करते हैं तो रूस की घातक मिसाइले, धून और लड़ाकु जहाज इरान को बचाने के लिए जंग में सीधे कूद पड़ेंगे राश्रपती पोतिन ने इरान को खुफिया तरीके से पूरा वार प्लैन पहुचा दिया है पश्य मीडिया के जानकारों के मताबिक इस्रेयल पर इरान का सीधा हमला साबित करता है कि इरान को रूस से हमले की हरी जंडी पहले ही मिल गई थी अब सबाल उड़ता है कि रूस इरान को बचाने के लिए अमेरिका, ब्रिटन, इस्रेयल और नाटो देशों से जंग क्यों करने पर उतारो है क्या इरान को बचाना रूस का मिशन बन चुका है ज़रा देखिए क्यों रूस इरान का साथ जंग में देने जा रहा है दो साल से ज़्यादा समय से चलरही रूस योकरेन जंग में इरान जंब कर रूस का साथ दे रहा है इसी लिए रूस इरान का जंग में साथ दिने के लिए तयार हो चुका है इरान योकरेन युद में रूस को हजारों गाती ढोन शाहिब 136 मुहासिट 10 जैसे ढोन दे रहा है जिसके जरिये रूस योकरेन को जंग में रौन चुका है यहां तक की खुफिया रिपोर्ट में ये भी दावा किया गया है कि इरान ने रूस को यूकरेन जंग में अपनी घातक में साई ले तीन लाख तोप के गोले दस करोड गोलियां तक दी हैं और उसके बाद भी हजारों रॉकेट जंग का सामान रूस अभी भी भी भेज रहा है डेफेंस एक्सपोर्ट का दावा है कि पोतिन इरान के आसान को दिल से मानते हैं और इरान से वफधारी दिखाते हुए अब जंग में इरान का साथ देने जा रहे हैं रूस के दम से ही इरान ने इसरेल पर घातक हमले किया है और 330 मिसाइल और धून से हमला किया है बरादरान व दूस्तान मान दर मनतगे कि एलात मुद्ध अमरीका दर आन किशवर हा दाराई पाईगाह निजामी इस इलाम करदें कि हदफ मा दर दफाव मश्रू सिर्फन तन्बीह रजीम इसराईल हस्त इसराईल और इरान की जंग में दुनिया तेजी से बट रही है जहां रूस इरान के साथ खड़ा है तो वहीं अमेरिका, बिटे, फ्रांस समेत तमाम पश्यमी और नेटो देश इसराईल के साथ खड़े है अब ज़र आप ये भी जान लीजिए कि इरान के साथ मुस्लिम वॉल्ड के कौन-कौन से देश खड़े है और कौन से मुस्लिम देशों ने इरान के साथ गद़दारी किये पहले आप ये जान लीजिए कि जब इरान आधी रात में इसराईल पर भायानक हमले कर रहा था तो उस वक्त अरब देश जॉर्डन ने इरान के घातक हमलों को नाकाम करने के लिए क्या किया टाइमस अफ इसराईल ने इसराईली सेना के सूत्रों के हवाले से बताया है कि जॉर्डन के जट विमानों ने उत्तरी और मध्य जॉर्डन से होकर इसराईल की ओर जाने वाले दरजनों इरानी ड्रोन को मार गिराया है जॉर्डन की तरफ से इस्रेयल की मदद के लिए अपने जेट भेजना एक बड़ा कदम है इस्रेयली सूत्रों का कहना है कि इरान के ड्रोन जॉर्डन घाटी और हवा में उतारे गए थे और येरुशलम की ओर जा रहे थे लेकिन उससे पहले ही जॉर्डन की फाइटर जेट्स ने इरान के ड्रोन को मार किराया इरान जॉर्डन की गद्दारी से बेहत नाराज है इस्रेयल की मदद करने के लिए इरान की IRGC ने जॉर्डन को धमकी दी है कि अगर वो इस्राइल की और मदद करता है तो इरान का अगला टार्गेट जॉर्डन होगा एक पश्यमी न्यूज एजनसी ने इरान के सूत्रों के हवाले से दाबा किया है इरान की सेना जायोनी शासन के खिलाफ हमले के दोरान जॉर्डन की गदेविधियों की सावधानी पूर्वक निगरानी कर रही है और अगर जॉर्डन हस्तक शेप करता है तो इरान का अगला टार्गेट जॉर्डन होगा इस्राइल पर इरान के हमले के बाद से पूरे इरान में जश्ट मनाया जा रहा है इरान का दावा है कि उसने कई घंटे तक इस्राइल पर हमले किये लेकिन वहीं इस्रेल और अमेरिका का दावा है कि उसने इस्रेल के 300 से ज़ादा ड्रोन और मिसाइलों को मार गिराया है जरा देखिए इरान के कितने ड्रोन और मिसाइले तबा हुई है इरान ने इस्रेल पर करीब 5 घंटे तक हमला किया इजरेयली सेना का कहना है कि उसने इरान द्वारा दागे गए करीब 99 फीस्दी ड्रोन और मिसाइल को मार गिराया है दावे के मुताबे इरान के 170 मिसाइल और ढोन को इस्रेल के बाहर ही मार दिया गया जबकि इरान की 30 क्रूज मिसाइले एक भी इस्रेली एर स्पेस में नहीं घुस्पाई 30 में से 25 मिसाइले तबाह कर दी गई एरान की 120 बले़े के ड़ैय ड़ टावा किया गया है लेकिन ये भी कहा जा रही कि एरान की कुछ बलेस्टिक मिसाइलों ने इसराइल के 29 एयर बेस में गिर गई थी इसराइली सेना ने माना है कि उसे म्मौली नुक्सान हुआ है कौल मलאקר, איראן के तीन सो बीस ड्रून और मसायलें ताबा हुई हमारेका खות अदाइए अदाइमा, अजब लिए नगें लियुका प्रियन खेया प्राइब कर घाएड अब लेकाड़ा प्रूश तारिश जहाना प्रूस और मारेका प्राइब लिएान इरान ने दिखाया ट्रेलर युद तो अभी बाकी है पिछले कुछ घंटों में जो हालात पश्चिम एशिया में जंग से बने है उससे ऐसा लग रहा है कि अमेरिका, बिटन जंग में सीधे तोर पर कूथ पड़े है इस्रेल भी इरान पर जवावी हमले की तैयारी कर रहा है इस्रेल के पीम वेन्यमिन नेतन्याहू फाइटर जेट एफ 15 बेस का दोरा कर चुके है नेतन्याहू भले ही इरान को तबाही की धंकिया दें लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत खदरनाक है जरा देखिये इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है युद्ध तो होना अभी बाकी है इरान को अपनी मिसाइल और रोन ताकत पर जबरदस्त भरुसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इसरैल के बीट चल रही जंग से दूर हो जाओ जरा देखिये कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकत इरान के पास नो ऐसी बेलेस्टिक मिसाइल से हैं जो हसारों किलोमेटर दूर इसरैल पर हमला बोल सकती है इन मिसाइल में अगर सबसे ख़दरनाक मिसाइल की बात की जाए तो वो है सेज़ ये मिसाइल 17,000 किलोमेटर परती घंटे की तेजी से 2500 किलोमेटर दूर हमला कर सकती है तो वह ही खीबर मिसाइल की मारफशमता 2000 किलोमीटर है इसके साथ ही हज का सेम की अटैकिंग रेंज 1400 किलोमीटर है इरान के पास क्रूज मिसाइल भी है जो नुकलियर पावर से लेस है इसकी रेंज 3000 किलोमीटर है इरान ने अपने ड्रोन के जखीरे में भी खास काम किया है पूरे मेडल इस्ट क्षेतर की बात की जाये तो इरान आ स्पोर्टक भी लेजा सकता है अमश एरान पत्का बमतकफा नेगद इसराइल वशिगरा योतर मि-300 ऐयोमी में सुगीं शोनी ऐयूम ऐयरानी पगश अता अलियनות अवीरीत वाटेखनोलोगी शल चल बशिलूब कौालीचिया लोगमत अब ऐसे हालात में अगर इरान रूस के साथ सीधे जंग में कूट पड़ता है तो फिर अमेरिका बिटन मिल कर भी इसराइल को इरान से बचा नहीं पाएंगे अब देखना होगा इरान का अगला कदम क्या होगा और इसराइल इरान के हमले का बदला कैसे लेता है चोंकि रूस अब इरान के साथ चटान बन कर खड़ा हो गया है पुरा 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 अटालीस घंटे यही डेड्लाइन है युद्ध की आर पार के युद्ध की इसराइल अपने दुश्मनों को वक्त बता कर मारता है समहलने का मौका भी नहीं देता है हमास के हमले के महज 72 घंटे बाद इसराइल ने आपरेशन शुरू कर दिया था लेकिन इरान के पास उतना टाइम भी नहीं है अगर ड्रोन हमले में इसराइल की 14 सेनिकों को गाल करने में कामियाब रहा तो उसका मतलब ये है कि इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम इस हमले को रोक पाने के लिए बिलकुल भी तैयार नहीं था इरान के हमले से भी इसराइल का आत्म विश्वास बढ़ गया है और नेत्याहूं की भी वार कैबिनेट के अंदर इरान से बदला लेनी की कसमे खा रही है बिलकुल साफ है कि इरान इसराइल युद्ध चलता हुआ नजर नहीं आ रहा इसराइल की तरफ से 100% कन्फर्म हो गया है कि वो इरान पर हमला करेगा इसराइल ने अपने मित्र देश के विदेश मंत्रियों को बता दिया है कि इरान पर पलटवार भ्यानक होगा और इरान को सवक सिखाने के लिए सभी मित्र देशों को इखटा होना होगा पश्चिमेश्या की युद्ध पहेली अब धीरे धीरे खुन रही है एक तरफ इरान के युद्ध पोत इसराइल की जमीन के आसपास समंदर के किनारों पर चक्कर लगा रहे हैं और दूसरी तरफ इरान अब दस गुना तेज हमले करने की धमकी दे रहा है किसी भी वक्त इसराइल और इरान का बेहत खतरनाक युद्ध छिडने वाला है दूसरी तरफ इसराइल पर तीन तरफ से हुए 180 डिग्री हमले के बावजूद भी गज़ा पट्टी पर इसराइल का कहर इतनी खतरनाक तरीके से ठूट रहा है कि इसराइल ने सिर्फ एक गोले में पाँच हजार लोगों को मार डाला है यह हमला गज़ा सिटी के अलबस्मा आईवी अफ सेंटर यानि इन बिट्रो फर्टिलाइजेशन सेंटर पर हुआ जहां पर हजारों की संक्या में मानब भून रखे हुए थे सबसे पहले हम बिटेन की विदेश मंत्री डेविट केमरून के उस बयान की चर्चा करेंगे जिसने इसराइल इरान युद पर 100% मोहर लगा दी है दरसल इरान के पलटवार के बाद इसराइल के मित्र देशों के तमाम विदेश मंत्री रक्षा मंत्री इसराइल के दोरे कर रहे हैं बिटेन और जर्मनी के विदेश मंत्रियों से इसराइल के विदेश मंत्री ने मुलाकात की है इसराइल के रक्षा मंतरी यॉफ गैलिंट ने इटली के रक्षा मंतरी से मुलाकात की है इसराइल के अंदर बिटेन के विदेश मंतरी डेविट केमरान और इसराइल के राश्टपती साख हगोर्स की मुलाकात हुई है और इस मुलाकात के बाद बिटेन के वि इस्राइल की राजधानी के अंदर और क्या चल रहा है इसके बारे में आगे हम बात करेंगे लेकिन सबसे पहले आपको ले चलते हैं तहरान जहां ऐसी रणनीती बन चुकी है कि युक्रेइन और घजापट्टी से भी भीशन युद्ध अटल हो गया है एक तरफ बिटेन के विदेश मंतरी डेविट केमरान यह ऐलान कर रहे हैं कि युद्ध अटल है इस्राइल हमला करेगा और दूसरी तरफ इरान के उप विदेश मंतरी अली बागेरी ने एक बयान जारी किया है और बिल्कुल साफ साफ कहा है कि इसराइल को ये समझ लेना चाहिए कि इरान इस बार इसराइल के हमले का पलटवार करने के लिए 12 दिन का लंबा समय बिल्कुल भी नहीं लेगा इस्राइल का हमला होते ही फौरण एरान के पलटवार की प्रतिक्रिया मिल जाएगी और इस्राइल को दहला दिया जाएगा इसराइल की राजधानी तेल अवीव में इसराइल के बंतरी अपने साथी गडबंदन देशों के प्रतिनिद्यों के साथ युद के शुरुआत से पहले जबरदस बैठके कर रहे हैं और दूसरी तरफ इरान की राजधानी सेना दिवस मना रही है लेकिन इस बार सेना दिवस तेहरान की खुली सलक पर नहीं मनाया गया इस बार इरान ने सीक्रिट तरीके से एक बैरिक के अंदर अपना सेना दिवस मनाया है जोब की पिछले साल एरान की सेना ने आयातुल्ला, रोहिल्ला, खामनेई के मकबरे पर सेना दिवस मनाया था हाला कि एरान ने इसका कोई कारण नहीं दिया है कि उसने गुप तरीके से सेना दिवस क्यों मनाया लेकिन इसे इसराइल के पलटवार के खौफ से जोड़ कर देखा जा रहा है एरान के सेना दिवस में बाकाइदा एरान के राज्टपती इबराहिम रईसी का एक बयान भी सामने आया और इस बयान में उन्होंने कहा कि अगर इसराइल ने हमला किया तो इस बार प्रतिक्रिया बहुत बड़े पैमाने पर होगी और बहुत कठोर होगी एरान को पता है कि इसराइल समुद्र में भी कोई बड़ा एक्शन लेकर तुसे चौका सकता है इसलिए एरान ने अपने युद पोत को लाल सागर की तरफ भेज़ दिया है इरान की नौसेना अपने वेपारिक जहाजों को बाकाइदा एसकौर्ट कर रही है इरान का युद पोत जमरान फ्रिगेट अदन की खाड़ी में मौझूद है इरान को इस बात का डर है कि कहीं इसराइल उसके किसी वेपारिक जहाज पर अबज़ा न कर ले इसराइल के सामने इरान का गड़बंदन काफी कमजोर नज़र आ रहा है एक तरफ इसराइल की सरकार अपने देश की राजधानी के अंदर इटली के रक्षा मंतरी के साथ मीटिंग कर रही है लेकिन दूसरी तरफ इरान अभी भी अपने सयोग्यों के साथ मजबूत रिष्टे की तलाश में लगा हुआ है इसराइल का पड़ोसी देश जॉडन कुल कर इसराइल के साथ ख़़ा नज़र आ रहा है वेस्ट इशिया के बाकि इसलामी देश असमंजस में नज़र आ रहे हैं और वो इस युद्ध से दूर रहने की नीती पर अमल करते हुए दिख रहे हैं इरान और रूस के विदेश मंतरियों ने आपस में फोन पर बाचीज जरूर की है लेकिन फिर भी ये गड़बंदन इसराइल के गड़बंदन के सामने बेहत कमजोर नज़र आता है क्योंकि इसराइल के साथ अमेरिका ना सिर्फ खुलकर खड़ा है बलके अमेरिका के जनरल और अमेरिका, फ्रांस और बिटेन का पूरा साजो सामान इसराइल की सुरक्षा में तैनात है इरान और उसके सयोग्यों के लिए इस वक्त भी सबसे बड़ी मुसीबत इसराइल का सुरक्षा कवज बना हुआ है लिबनान में एरान के सयोगी इसबुल्ला के पास एरान के द्वारा दी गई मिसाइल ही है और दक्षिन लिबनान में एक बार फिर इस्राइल पर टेस्ट फायर किये गए इस्राइल पर छे मिसाइलें दागी गई लेकिन इसराइल ने 6 की 6 मिसाइले बेकार कर दी और उन्हें इसराइल की धर्ती पर गिनने से पहले ही मार दिया दूसरी तरफ इसराइल बेखौफ होकर गजापटी में लगातार कोहरा मचा रहा है बीते 24 घंटे के अंदर इसराइल ने गाज़ापटी में 24 ठिकानों पर हमले किये और इन में 56 लोहों को मार दिया है इसराइल अब तक 33,899 फिलिस्तिनियों को गाज़ा में मार चुका है और 76,664 फिलिस्तिनियों को घाल कर चुका है दूसरी तरह फिलिस्तीन हर साल की तरह इस साल भी सतना अपरेल को कैदी दिवस मना रहा है इस वक्त भी इसराइल की जेलों में साड़े नौ हजार फिलिस्तीनी राजनीतिक कैदी मौजूद है इन में से 561 को उम्र कैद की सजा मिली हुई है गाजा पट्टी में 7 अक्तूबर से 15 मार्च के बीच 394 ऐसे हमले हुए जो संयुक्त राश्ट से जुड़े संगठनों पर हुए है जिसमें संयुक्त राश्ट का जंड़ा पहरा रहा था और इन हमलों में भी 408 विस्तापित दोगों की मौत हुई परमाणू शुद्ध इरान मरेगा या फिर मारेगा अगर इसरेल ने धोखे से भी इरान के परमाणू ठिकानों पर हमला किया तो ये तैय मानिये कि इरान के सुप्रीम लीडर के आदेश पर इरान के टॉप जनरल इसरेल पर सीधा हमला पलक जपकते ही करतेंगे इरान के बंकर में घातक मिसाईलों का ऐसा जखीरा मौझूद है जो इसरेल को विनाश करने के लिए काफी है शायद यही वज़े है कि अब इसरेल इरान के परमाणू ठिकानों पर इसलिए हमला करने जा रहा है ताकि इरान के परमाणू हमलों से बचा जा सकते ज़रा देखिए खुफिया रिपोर्ट के आधार पर इस्रेल इरान के किन परमाणू ठिकानों पर हमला करने जा रहा है इस्रेल के अफ़ार दे टाइम्स ओफ इस्रेल के मताबिक इरान के फोटो और नटाजन परमाणू ठिकानों पर इस्रेल हमला करने जा रहा है खबरों में दाबा किया गया है कि इसरेल अपने लड़ा को विमान F-35A और F-15E-X को हमले में इस्तेमाल करने जा रहा है 80 मीटर गहराई में मौझूद इरान के फोडो परमाणू ठेकाने पर 30,000 पाउंड बंकर ब्लस्टर बम गिराने का प्लान है ताकि 80 मीटर गहराई में इरान के फोडो परमाणू ठेकाने को तबाख किया जा सके ताबा किया जा रहा है कि 1200 किलोमेटर दूर मौझूद फोडो परमाणू ठेकाने को अगर इस्रेल के F-35A और F-15E-X लड़ाकों विमान तबाख कर देते हैं तो ये इरान के लिए बहुत बड़ा नुक्सान इसाबित होगा ऐसा नहीं है कि इस्रेल के हमले का दाबा खोखला है क्योंकि इस सुवक्ष इस्रेल के फाइटर जेट इरान के परमाणू ठेकानों पर जबरदस्थ हमला करने की प्रैक्टिस कर रहे हैं एफ-35A और एफ-15E-X लड़ा को एक ऐसा अभ्यास कर रहे हैं जिसमें इस्रेल से इरान के बीच और सक 1500 किलोमेटर दूर पर बम गिराना है हमले से जोड़ी इस खबर के पुष्टी एक और खबर भी कर रही है International Atomic Energy Agency यानि IAEA ने ऐसा खुलासा किया है जो वाकई दिल तहला देने वाला है IAEA के चीफ राफेल ग्रासी ने मीडिया को बताया कि इरान के परमाणों ठेकानों पर इस्रेल के हमले का खत्रा बढ़ चुका है जिसकी वज़े से इरान में अपने कई परमाणों ठेकानों को बंद कर दिया है राफेल ग्रासी के मुताबिक IAEA के अधिकारी इरान के परमाणों ठेकानों का निरिक्षन नहीं कर सकते जिनकी जाच रोज होती थी इरान में इस्रेली खत्रे को देखते हुए परमाणों साइटें बद कर भी है परमाणू शुद इरान मरेगा या फिर मारेगा इरान ने भी कच्छी गोलिया नहीं खेली है इरान को भी कही न कहीं दूस से जबरदस्त मदद मिल रही है इस वक्द इरान दुनिया में आत्मगाती ध्रून बनाने में काफी आगे निकल चुका है उसके पास हजारों की दादाद में बलेस्टिक, कूस और हाइपरसोनिक मिसाइले हैं जिसमें से कई परमाणू वं से बहुत कम वक्त में लैस हो सकती हैं इसी वज़ा से दावा किया जा रहा है कि इरान के परमाणू फैसलिटी पर हमला करना इस्रेल के लिए इराक और सीरिया की तरह आसान नहीं होने वाला है सबसे पहली बाद इरानी परमाणू फैसलिटी विखरी होई है और उनमें से कई पहाड़ीों में इस्थित है दूसरी बाद ये कि इस्रेल से इरान की परमाणू फैसलों तक सीधी उडान के लिए भी हवा में इंधन भरने या इंधन भरने के लिए लैंड करने की आवश्यक्ता होगी इरान और इस्रेल के बीच जॉडन, इरान और सौडी अरब इस्थित है जिन मसे कोई भी इस्रेली लड़ाको गुमान को ना तो लैंडनिंग के अजाज़त देंगे और ना ही अपने अस्थित है इस्रेल से इरान के बीच की दूरी 800 किलोमेटर दें जहाँ पर इस्रेली वारु सेना के लड़ाको नुमानों के लिए परमान और फिगानों पर हमला करना जरा भी आसान नहीं होगा अब चनाँच रजीम इस्राइल दस दस पा खता बकने इन बार पासुख एरान हमान तोली के मुनीराई मसल्लह एलाम करदन इधर इस्रेयल के पीम बैनमिन नेतन्याहू फाइटर जट एफ 15 बेस का दोरा कर चुके हैं नेतन्याहू भले ही इरान को दबाही की धंकिया दे लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत खदरनाक है जरा देखिए इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा ह युद्ध तो होना अभी बाकी है इरान को अपनी मिसाइल और ड्रून ताकत पर जबरदस्त भरूसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इसरेयल के बीच चल रही जंग से दूर हो जाओ जड़ा देखिए कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकत इरान के पा पच्चिस सौ किलो मिसाइल दूर हमला कर सकती है तो वहीं कीबर मिसाइल की मारप्षम ताकけて दो SG क Milo है इसके साथ हिए हज कासेम की अटांकिंग रेंज 2400 किलो मिसाइल है इरान के पास क्रूज मिसाइल भी है जो न्यूप्लियर पावसले से है इसकी रेंज 37 किलो मिसाइल तो वही मुहाजर 10 अपने साथ 300 किलोग्राम का विस्पोटक भी ले जा सकता है। तो एरान ने इसराइल पर तावर तोड़ कई हमले किये हैं और दावा किया है कि ये तो अभी ट्रेलर है असलिए युद्ध अभी बाकी है ऐसे में अब सवाल ये है कि क्या अब होगा परमाणू युद्ध? तो इसराइल और इरान जंग से पूरी दुनिया खौफ में आ चुकी है। इसराइल पर मिसाल और ड्रोन हमले किये हैं। इरानी जनरों का दावा है कि ये तो अभी ट्रेलर है युद्ध भी बाकी है। और इस बीच कुछ रेपर्ट अब दावा किया जाने लगा है कि अगर इरान पर इसराइल और अमेर्का मिल कर हमला करते हैं, तो ऐसी सिती में रूस एरान के साथ युद में कूद पड़ेगा देखिए ये रिपोर्ट इसरेल से युद इरान के साथ रूस अगर इसरेल, अमेरिका, ब्रिटर और पश्चम देश ये सोच रहे हैं कि हम इरान को अगले 48 गंटे में तबाह कर देंगे तो ये गलत फैमी वो जितनी जल्दी दूर कर सकते हैं कर ले क्योंकि कुछ खुफिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि राश्रोबति पुतिन का रूस इरान का जंग में साथ देने जा रहा है दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि अगर अमेरिका, बिटन और इस्रेल मिलकर इरान पर हमला करते हैं पश्य मीडिया के जानकारों के मताबिक इस्रेयल पर इरान का सीधा हमला साबित करता है कि इरान को रूस से हमले की हरी जंडी पहले ही मिल गई थी I looked at last night, what it tells me is that we can make good on our commitment to defend Israel It tells me that Israel does have superior military capability Just think about the hardware that Iran threw into the sky and how little damage that caused I mean that's a real testament to how strong the IDF is It also tells me and it should tell everybody else that Israel is not alone अब सबाल उरता है कि रूस इरान को बचाने के लिए अमेरिका, ब्रिटन, इस्रेल और नाटो देशों से जंग क्यों करने पर उतारो है क्या इरान को बचाना रूस का मिशन बन चुका है जरा देखिए क्यों रूस इरान का साथ जंग में देने जा रहा है दो साल से ज्यादा समय से चल रही रूस योकरेन जंग में एरान जम कर रूस का साथ दे रहा है इसलिए अब रूस इरान का जंग में साथ दिने के लिए तयार हो चुका है इरान योकरेन युद में रूस को हजारो अड़ाती ढून शाहित 136 वहां से 10 जैसे धोन दे रहा है जिसके जरिये रूस योकरेन को जंग में रौन चुका है यहां तक कि खुफिया रिपोर्ट में ये भी दावा किया गया है कि एरान ने रूस को योकरेन जंग में अपनी घातक में साई लिए तीन लाख तोप के गोले, दस करोड गोलियां तक दी है और उसके बाद भी हजारों रौकेट, जंग का सामान, रूस अभी भी भी भेज रहा है डेफेंस एक्सपोर्ट का दावा है कि पुतिन इरान के एसान को दिल से मानते है और एरान से वफदारी दिखाते हुए अब जंग में एरान का साथ देने जा रहे है रूस के दम से ही एरान ने इसरेल पर गातक हमले किये है और तीन सौत तीस मिसाईल और गूम से हमला किया है बरादरान व दूस्तान मान दर मनतके कि एलात मुद्धिय अमरीका दर आन किशवर हा दाराई पाईगाह नजामी इस इलाम करदें कि हदफ मा दर दफाए मश्रू सिर्फन तन्बीह रजीम इसराईल हस्त इसराईल और इरान की जंग में दुनिया तेजी से बट रही है जहां रूस इरान के साथ खड़ा है तो वहीं अमेरिका, बिटे, फ्रांस, समेथ तमाम पशिमी और नेटो देश इसराईल के साथ खड़े है अब जराँ आप ये भी जान लीजिए कि इरान के साथ मुस्लिम वॉल्ल के कौन-कौन से देश खड़े है और कौन से मुस्लिम देशों ने इरान के साथ गद़्दारी किये पहले आप ये जान लीजिए कि जब इरान आधी रात में इसरैल पर भायानक हमले कर रहा था तो उस सुख अरब देश जॉर्डन ने इरान के घातक हमलों को नाकाम करने के लिए क्या किया। टाइमस अफ इसरेल ने इसरेली सेना के सूत्रों के हवाले से बताया है कि जॉर्डन के जेट विमानों ने उत्तरी और मध्धी जॉर्डन से होकर इसरेल की ओर जाने वाले दरजनों इरानी ड्रोन को मार गिराया है। जॉर्डन की तरफ से इस्रेयल की मदद के लिए अपने जेट भेजना एक बड़ा कदम है इस्रेयली सूत्रों का कहना है कि इरान के ड्रोन जॉर्डन घाटी और हवा में उतारे गए थे और यरुशलम की ओर जा रहे थे लेकन उससे पहले ही जॉर्डन की फाइटर जेट्स ने इरान के ड्रोन को मार किराया इरान जॉर्डन की गद्दारी से बेहत नाराज है इस्रेयल की मदद करने के लिए इरान की IRGC ने जॉर्डन को धमकी दी है कि अगर वो इस्राइल की और मदद करता है तो इरान का अगला टारगेट जॉर्डन होगा एक पश्यमी न्यूज एजनसी ने इरान के सूत्रों के हवाले से दाबा किया है इरान की सेना जायोनी शासन के खिलाफ हमले के दोरान जॉर्डन की गदेविद्यों की सावधानी पूरवक निगरानी कर रही है और अगर जॉर्डन हस्तक्षिप करता है तो इरान का अगला टारगेट जॉर्डन होगा इस्रेल पर इरान के हमले के बाद से पूरे इरान में जश्ट मनाया जा रहा है इरान का दावा है कि उसने कई घंटे तक इस्रेल पर हमले किये लेकिन वहीं इस्रेल और अमेरिका का दावा है कि उसने इस्रेल के 300 से ज़ादा ड्रोन और मिसाइलों को मार गिराया है जरा देखिए इरान के कितने ड्रोन और मिसाइले दबा हुई है इरान ने इस्रेल पर करीब 5 घंटे तक हमला किया इस्रेल पर इरान के हमले की दोरान अमेरिकी सेना ने 70 से ज़ादा ढ्रोन और कम से कम 3 बैलस्टिक मिसाइलों को मार गिराने का दावा किया है इस्रेली सेना का कहना है कि उसने इरान द्वारा दागे गए करीब 99 फीस्दी ढ्रोन और मिसाइल को मार गिराया है दावे की मुताबे इरान के 170 मिसाइल और ढोन को इस्रेल के बाहर ही मार दिया गया जबकि इरान की 30 क्रूज मिसाइले एक भी इस्रेली एर स्पेस में नहीं घुस्पाई 30 में से 25 मिसाइले तबाह कर दी गई एरान के 120 ब्लेस्टिक मिसाइलें डागी गई, जिने तबाद करने का दावा किया गया है लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि एरान के ब्लेस्टिक मिसाइलों ने इसरे Peninsulaे के 59 एर बेस में गिर गई थी इसरेtalी सिना ने माना है कि उसे मामूली नुकसान हुआ कुल मिलाकर एरान के 320 ड्रॉन और मिसाइलें तबा हुई हमारखा जो अदाइमा अदाइन लो एस्ताइमा अज़ जब लियोत एरानीम वकशुविम लानखायोत साल लोरोत पिकूद आॉरफ वलारेख लेकल तर्खिश एरान ने दिखाया ट्रेलर इशुद तो अभी बाकी है पिछले कुछ घंटों में जो हालात पश्चिम एशिया में जंग से बने है उससे ऐसा लग रहा है कि अमेरिका बिटन जंग में सीधे तोर पर कूद पड़े है इस्रेल भी इरान पर जवावी हमले की तैयारी कर रहा है इस्रेल के पिम वैन्यमिन नेतन्याहू फाइटर जेट एफ-15 बेस का दोरा कर चुके है नेतन्याहू भले ही इरान को तबाही की धंटिया दें लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत ख़दरनाक है जरा देखिये इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है युद्ध तो होना अभी बाकी है इरान को अपनी मिसाइल और रोन ताकत पर जबरदस्ट भरुसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इसरैल के बीट चल रही जंग से दूर हो जाओ जरा देखिये कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकत इरान के पास नो ऐसी बेलेस्टिक मिसाइल्स हैं जो हसारों किलोमेटर दूर इसरैल पर हमला बोल सकती है इन मिसाइल में अगर सबसे ख़दरनाक मिसाइल की बात की जाये तो वो है सेच ये मिसाइल 17,000 किलोमेटर प्रती घंटे की तेजी से 25-100 किलोमेटर दूर हमला कर सकती है तो वहीं खीबर मिसाइल की मारफशमताद 2000 किलोमेटर है इसके साथ ही हज का सेम की अटैकिंग रेंज 1400 किलोमेटर है इरान के पास क्रूज मिसाइल भी है जो नुकलियर पावर से लैस है इसकी रेंज 3000 किलोमेटर है इरान ने अपने ड्रोन के जखीरे में भी खास काम किया है पूरे मेडलिस्ट कशे तरकीबाद कीजाय तो ऐरान अधगाती ब्रॉन का सबसे बड़ा नर्माता है ऐरान के पास मोहाज़ 10 नाम का घातक ब्रॉन भी है जिसकी रेन 2,000 किलोमेटर है तो वही मोहाज़ 10 अपने साथ 300 किलोग्राम का विसफोटक भी लेजा सकता है अमश ऐरान पत्का बमतकफा नगद इसराइल वशिगरा योतर मे-300 इयोमी मसुगीं शोनी ऐयूम ऐरानी पगश अता अलियनות האווירית वाट तेखनोलोगी चल बशिलूव कौलिटिया लोगमत-चजका शियाखद यर्टो एत रुबम हमकरिया शिल ऐयूमी अब ऐसे हालात में अगर इरान रूस के साथ सीधे जंग में पूट पड़ता है तो फिर अमेरिका बिटन मिल कर भी इसराइल को इरान से बचा नहीं पाएंगे अब देखना होगा इरान का अगला कदम क्या होगा और इसराइल इरान के हमले का बदला कैसे लेता है 48 गंटे यही डेडलाइन है युद्ध की आर पार के युद्ध की इसराइल अपने दुश्मनों को वक्त बता कर मारता है समहलने का मौका भी नहीं देता है हमास के हमले के महज 72 गंटे बाद इसराइल ने ओपरेशन शुरू कर दिया था लेकिन इरान के पास उतना टाइम भी नहीं है अगर ड्रोन हमले में हिजबुल्ला इसराइल की 14 सेनिकों को घाल करने में काम्याब रहा तो उसका मतलब यह है कि इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम इस हमले को रोक पाने के लिए बिलकुल भी तैयार नहीं था इरान के आमले से भी इसराइल का आत्म विश्वास बढ़ गया है और नेत्याहूं की भी वार कैबिनेट के अंदर इरान से बदला लेनी की कसमे खा रही है बिलकुल साफ है कि इरान इसराइल युद्ध चलता हुआ नजर नहीं आ रहा इसराइल की तरफ से 100% कनफर्म हो गया है कि वो इरान पर हमला करेगा इसराइल ने अपने मित्र देश के विदेश मंत्रियों को बता दिया है कि इरान पर पलटवार भ्यानक होगा और इरान को सवक सिखाने के लिए सभी मित्र देशों को इखटा होना होगा पश्चिमेश्या की युद्ध पहेली अब धीरे धीरे खुरू रही है एक तरफ इरान के युद्ध पोत इसराइल की जमीन के आसपास समंदर के किनारों पर चक्कर लगा रहे है और दूसरी तरफ इरान अब दसगुना तेज हमले करने की धमकी दे रहा है किसी भी वक्त इसराइल और इरान का बेहत खतरनाक युद्ध छिडने वाला है दूसरी तरफ इसराइल पर तीन तरफ से हुए 180 डिगरी हमले के बावजूद भी घजा पट्टी पर इसराइल का कहर इतनी खतरनाक तरीके से चूट रहा है कि इसराइल ने सिर्फ एक गोले में 5,000 लोगों को मार डाला है यह हमला घजा सिटी के अलबस्मा IVF सेंटर यानी इन बिट्रो फर्टिलाइजेशन सेंटर पर हुआ जहां पर हजारों की संक्या में मानब भून रखे हुए थे सबसे पहले हम बिटेन की विदेश मंत्री डेविट केमरून के उस बयान की चर्चा करेंगे जिसने इसराइल इरान युद पर 100% मोहर लगा दी है दरसल इरान के पलटवार के बाद इसराइल के मित्र देशों के तमाम विदेश मंत्री रक्षा मंत्री इसराइल के दोरे कर रहे हैं ब्रिटेन और जर्मनी के विदेश मंत्रियों से इस्राइल के विदेश मंत्री ने मुलाकात की है इस्राइल के रक्षा मंत्री यॉफ गैलिंट ने इटली के रक्षा मंत्री से मुलाकात की है इसराइल के अंदर बिटेन की विदेश मंतरी डेविट केमरान और इसराइल के राश्टपती साख हगोर्स की मुलाकात हुई है और इस मुलाकात के बाद बिटेन की विदेश मंत्री डेविट किमरॉन ने एसाब कर दिया है कि इसराइल ने इरान पर पलटवार करने का फैसला कर लिया है इसराइल की राजधानी के अंदर और क्या चल रहा है इसके बारे में आगे हम बात करेंगे लेकिन सबसे पहले आपको ले चलते हैं तहरान जहां ऐसी रणनीती बन चुकी है कि युक्रेइन और घजापट्टी से भी भीशन युद अटल हो गया है एक तरफ बिटेन की विदेश मंतरी डेविट किमरान ये एलान कर रहे हैं कि युद अटल है इसराइल हमला करेगा बारा दिन का लंबा समय बिल्कुल भी नहीं लेगा इसराइल का हमला होते ही फौरण इरान के पलटवार की प्रतिक्रिया मिल जाएगी और इसराइल को देहला दिया जाएगा इसराइल की राजधानी तेलवीव में इसराइल के बंतरी अपने साथी गड़बंदन देशों के प्रतिनिद्यों के साथ युद के शुरुआत से पहले जबरदस बैठके कर रहे हैं और दूसरी तरफ इरान की राजधानी सेना दिवस मना रही है लेकिन इस बार सेना दिवस तेहरान की खुली सलक पर नहीं मनाया गया इस बार एरान ने सीक्रिट तरीके से एक बैरिक के अंदर अपना सेना दिवस मनाया है जो अपकी पिछले साल एरान की सेना ने आयातुला, रोहिला, खामनेई के मकबरे पर सेना दिवस मनाया था हाला कि एरान ने इसका कोई कारण नहीं दिया है कि उसने गुब तरीके से सेना दिवस क्यों मनाया लेकिन इसे इसराइल के पलटवार के खौफ से जोड़ कर देखा जा रहा है एरान के सेना दिवस में बाकाइदा एरान के राज़पती इबराहिम रईजी का एक बयान भी सामने आया और इस बयान में उन्होंने कहा कि अगर इसराइल ने हमला किया तो इस बार प्रतिक्रिया बहुत बड़े पैमाने पर होगी और बहुत कठोर होगी अगर कुचकतरीन तर्रोजी अजनाहिया रजीम सेयुनिस्टी बेखाँच वतन मासूरत बिगीरत वब मनाफ़ जमूरी इसलामी रण यगीन बेदानेंट बर खुर्दी बस्यार शडीद इरान को पता है कि इसराइल समुदर में भी कोई बड़ा एक्शन लेकर तुसे चौका सकता है इसलिए इरान ने अपने युद्दपोत को लाल सागर की तरफ भेज़ दिया है इरान की नौसेना अपने वेपारिक जहाजों को बाकाइदा एसकौर्ट कर रही है इरान का युद्दपोत जमरान फ्रिगेट अदन की खाड़ी में मौजूद है इरान को इस बात का डर है कि कहीं इसराइल उसके किसी वेपारिक जहाज पर कबजा न कर ले इसराइल के सामने इरान का गड़बंदन काफी कमजोर नजर आ रहा है एक तरफ इसराइल की सरकार अपने देश की राजधानी के अंदर इटली के रक्षा मंत्री के साथ मीटिंग कर रही है लेकिन दूसरी तरफ इरान अभी भी अपने सयोग्यों के साथ मजबूत रिष्टे की तलाश में लगा हुआ है इसराइल का पड़ोसी देश जौडन खुलकर इसराइल के साथ ख़डा नजर आ रहा है वेस्ट एशिया के बाकि इसलामी देश असमंजस में नजर आ रहे हैं और वो इस युद्ध से दूर रहने की नीती पर अमल करते हुए दिख रहे हैं इरान और रूस के विदेश मंत्रियों ने आपस में फोन पर बाचीज जरूर की है लेकिन फिर भी ये गड़बंदन इसराइल के गड़बंदन के सामने बेहत कमजोर नजर आता है क्योंकि इसराइल के साथ अमेरिका ना सिर्फ खुलकर खड़ा है बलके अमेरिका के जनरल और अमेरिका फ्रांस और बिटेन का पूरा साथ औ सामान इसराइल की सुरक्षा में तैनात है इरान और उसके सयोग्यों के लिए इस वक्त भी सबसे बड़ी मुसीबत इसराइल का सुरक्षा कवज बना हुआ है लेबनान में एरान के सयोगी इसबुल्ला के पास एरान के द्वारा दी गई मिसाइल ही है और दक्षिन लेबनान में एक बार फिर इस्राइल पर टेस्ट फायर किये गए इसराइल पर 6 मिसाइलें दागी गई लेकिन इसराइल ने 6 की 6 मिसाइलें बेकार कर दी और उन्हें इसराइल की धर्ती पर गिनने से पहले ही मार दिया दूसरी तरफ इसराइल बेखौफ होकर गजापटी में लगातार कोहरा मचा रहा है बीते 24 घंटे के अंदर इसराइल ने गाज़ा पट्टी में 24 ठिकानों पर हमले किये और इन में 56 लोगों को मार दिया है इसराइल अब तक 33,899 फिलिस्तीनियों को गाज़ा में मार चुका है और 76,664 फिलिस्तीनियों को घायल कर चुका है दूसरी तरह फिलिस्तीन हर साल की तरह इस साल भी 17 अपरेल को कैदी दिवस मना रहा है इस वक्त भी इसराइल की जेलों में साड़े 9,000 फिलिस्तीनी राज़नीतिक कैदी मौजूद है इन में से 561 को उम्र कैद की सजा मिली हुई है गाजा पट्टी में 7 अक्तूबर से 15 मार्च के बीच 394 ऐसे हमले हुए जो संयुक्त राश्ट से जुड़े संगठनों पर हुए है जिसमें संयुक्त राश्ट का जंड़ा पहरा रहा था और इन हमलों में भी 408 विस्तापित दोगों की मौत हुई परमाणू शुद्ध इरान मरेगा या फिर मारेगा अगर इसरेल ने धोखे से भी इरान के परमाणू ठिकानों पर हमला किया तो ये तैय मानिये कि इरान के सुप्रीम लीडर के आदेश पर इरान के टॉप जनरल इसरेल पर सीधा हमला पलक जपकते ही करतेंगे इरान के बंकर में घातक मिसाईलों का ऐसा जखीरा मौझूद है जो इसरेल को विनाश करने के लिए काफी है शायद यही वज़े है कि अब इसरेल इरान के पर्मालू ठिकानों पर इसलिए हमला करने जा रहा है ताकि इरान के पर्मालू हमलो से बचा जा सकते ज़रा देखिए खुफिया रिपोर्ट के आधार पर इस्रेल इरान के किन परमाणू ठिकानों पर हमला करने जा रहा है इस्रेल के अफ़ार दे टाइम्स ओफ इस्रेल के मताबिक इरान के फोटो और नटाजन परमाणू ठिकानों पर इस्रेल हमला करने जा रहा है खबरों में दाबा किया गया है कि इसरेल अपने लड़ा को विमान F-35A और F-15E-X को हमले में इस्तेमाल करने जा रहा है 80 मीटर गहराई में मौझूद इरान के फोडो परमाणू ठेकाने पर 30,000 पाउंड बंकर ब्लस्टर बम गिराने का प्लान है ताकि 80 मीटर गहराई में इरान के फोडो परमाणू ठेकाने को तबाख किया जा सके ताबा किया जा रहा है कि 1200 किलोमेटर दूर मौझूद फोडो परमाणू ठेकाने को अगर इस्रेल के F-35A और F-15E-X लड़ाकों विमान तबाख कर देते हैं तो ये इरान के लिए बहुत बड़ा नुक्सान इसाबित होगा ऐसा नहीं है कि इस्रेल के हमले का दावा खोखला है क्योंकि इस सुवक्ष इस्रेल के फाइटर जेट इरान के परमाणू ठेकानों पर जबरदस्थ हमला करने की प्रैक्टिस कर रहे हैं एफ-35A और एफ-15E-X लड़ा को एक ऐसा अभ्यास कर रहे हैं जिसमें इस्रेल से इरान के बीच और सक 1500 किलोमेटर दूर पर बम गिराना है हमले से जोड़ी इस खबर के पुष्टी एक और खबर भी कर रही है International Atomic Energy Agency यानि IAEA ने ऐसा खुलासा किया है जो वाकई दिल तहला देने वाला है IAEA के चीफ राफेल ग्रासी ने मीडिया को बताया कि इरान के परमाणों ठेकानों पर इस्रेल के हमले का खत्रा बढ़ चुका है जिसकी वज़े से इरान में अपने कई परमाणों ठेकानों को बंद कर दिया है राफेल ग्रासी के मुताबिक IAEA के अधिकारी इरान के परमाणों ठेकानों का निरिक्षन नहीं कर सकते जिनकी जाच रोज होती थी यान में इस्रेली कटरे को देखते हुए परमाणों साइटें बद कर भी है और अधिक्ण theaters in Iran were informed by the Iranian government that yesterday all the nuclear facilities that we are from falls on security considerations परमाणू शुद इरान मरेगा या फिर मारेगा इरान ने भी कच्छी गोलिया नहीं खेली है इरान को भी कही न कहीं दूस से जबरदस्त मदद मिल रही है इस वक्द इरान दुनिया में आत्मगाती ध्रून बनाने में काफी आगे निकल चुका है उसके पास हजारों की दादाद में बलेस्टे, कूस और हाइपरसोनिक मिसाइले हैं जिसमें से कई परमाणू वं से बहुत कम वक्त में लैस हो सकती हैं इसी वज़ा से दावा किया जा रहा है कि इरान के परमाणू फैसलेटी पर हमला करना इस्रेल के लिए इराक और सीरिया की तरह आसान नहीं होने वाला है सबसे पहली बाद इरानी परमाणू फैसलेटी विखरी होई है और उनमें से कई पहाड़ीों में इस्थित है दूसरी बाद ये कि इस्रेल से इरान की परमाणू फैसलों तक सीधी उडान के लिए भी हवा में इंधन भरने या इंधन भरने के लिए लैंड करने की आवश्यक्ता होगी इरान और इस्रेल के बीच जॉडन, इरान और सौडी अरब इस्थित है जिन मसे कोई भी इस्रेली लड़ाको गुमान को ना तो लैंडनिंग के अजाज़त देंगे और ना ही अपने अस्थित है अरान पदने के मनजूरी देगा तीसरा ये है कि इस्रेल से इरान के बीच की दूरी 800 किलो मेटर दे जहाँ पर इस्रेली वायूसेना के लड़ाको गुमानों के लिए परमान और फिकानों पर हमला करना जरा भी आसान नहीं होगा अब चनाँच रजीम इस्राईल दस दस पा खता बकने इन बार पासुख एरान हमान तोली के मनीराई मसल्लح एलाम करदन इधर इस्रेल के पीम बैनमिन नेतन्याहू फाइटर जट एफ 15 बेस का दौरा कर चुके है नेतन्याहू भले ही इरान को दबाही की धंकिया दे लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत खदरनाक हैं जरा देखिये इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है युद्ध तो होना अभी बाकी है इरान को अपनी मिसाईल और ड्रोन ताकत पर जबरदस्त भरूसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इसरेल के बीच चल रही जंग से दूर हो जा ज़रा देखिये कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकड़ इरान के पास नो ऐसी बलेस्टिक मिसाईल सहें जो हजारों किलोमेटर दूर इसरेल पर हमला बोल सकती है इन मिसाईल में अगर सबसे खतरनाक मिसाईल की गन्टे की तेजी से पच्चिस सो किलोमेटर दूर हमला कर सकती है. तो वहीं कीबर मिसाइल की मारफ्षम ताग 2000 किलोमेटर है. इसके साथ ही हज का सेम की अटांकिंग रेंज 1400 किलोमेटर है. इरान के पास कुरूज मिसाइल भी है, जो न्यूक्लियर पावसलेस है. इसकी रेंज 3,000 किलोमीटर है इरान ने अपने ड्रून के जखीरे में भी खास काम किया है पूरे मिडलीस्ट छित्र की बात की जाये तो इरान आत्मधाती ड्रून का सबसे बड़ा निर्माता है इरान के पास महाजर 10 नाम का घातक भ्रून है जिसकी रेंज 2,000 किलोमीटर है तो वहीं महाजर 10 अपने साथ 300 किलोग्राम का विस्फो टक भी ले जा सकता है अब सवाल उड़ता है कि इरान ऐसे हालत में क्या कर सकता है और क्या वाकई में इरान के पास ऐसे परमाणू बंब है जो इसरेल को तबाह कर सकते है ज़रा देखिए International Atomic Energy Agency यानि IAEA इरान की परमाणू क्षमता पर क्या दाबा करता है खोल मिलाकर अगले 24-48 घंटे में अगर इसरेल इरान पर परमाणू हमला करता है तो पूरा पश्ची मेश या परमाणू भट्टी में भस्म हो जाए तो एरान ने इसराहिल पर ताबर तोड़ कई हमले किये हैं और दावा किया है कि ये तो अभी ट्रेलर है असलिए युद्ध अभी बाकी है ऐसे में अब सवाल ये है कि क्या अब होगा परमाणू युद्ध तो इसराहिल और इरान जंग से पूरी दुनिया खौफ में आ चुकी है इरान ने पांच घंटे तक इसराहिल पर मिसाल और ड्रोन हमले किये है इरानी जनरों का दावा है कि ये तो अभी ट्रेलर है युद्ध भी बाकी है और इस बीच कुछ रेपोर्ट अब दावा किया जाने लगा है कि अगर इरान पर इसराहिल और अमेरका मिलकर हमला करते हैं तो ऐसी सिथी में रूस इरान के साथ युद्ध में कूट पड़ेगा देगे एरपाट इसराहिल से युद्ध इरान के साथ रूस अगर इसराहिल, अमेरिका, ब्रिटर और पश्यम देश ये सोच रहे हैं कि हम इरान को अगले 48 गंटे में तबाह कर देंगे तो ये गलत फैमी वो जितनी जल्दी दूर कर सकते हैं कर ले क्योंकि कुछ खुफिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि राज्श्रोपधि पुतिन का रूस इरान का जंग में साथ बेने जा रहा है दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि अगर अमेरिका, बिटन और इस्रेल मिलकर इरान पर हमला करते हैं तो रूस की घातक मिसाइले, धून और लड़ाकु जहाज इरान को बचाने के लिए जंग में सीधे कूद पड़ेंगे राश्वपती पोतिन ने इरान को खुफिया तरीके से पूरा वार प्लैन पहुचा दिया है पश्य मीडिया के जानकारों के मताबिक इस्रेल पर इरान का सीधा हमला साबित करता है कि इरान को रूस से हमले की हरी जंडी पहले ही मिल गई थी अब सबाल ओरता है कि रूस इरान को बचाने के लिए अमेरिका, ब्रिटन, इस्रेल और नाटो देशों से जंग क्यो करने पर उतारो है क्या इरान को बचाना रूस का मिशन बन चुका है ज़रा देखिये क्यो रूस इरान का साथ जंग में देने जा रहा है दो साल से ज्यादा समय से चल रही रूस योकरेन जंग में इरान जम कर रूस का साथ दे रहा है इसलिए अब रूस इरान का जंग में साथ दिने के लिए तयार हो चुका है यहां तक कि खुफया रिपोर्ट में ये भी दावा किया गया है कि इरान ने रूस को यूकरेन जंग में अपनी घातक में साई लिए तीन लाग तोप के गोले 10 करोड गोलियां तक दी है और उसके बाद भी हजारों रॉकेट जंग का सामान, रूस अभी भी भेज रहा है डेफेंस एक्सपोर्ट्स का दावा है कि पोतिन इरान के आसान को दिल से मानते हैं और इरान से वफ़दारी दिखाते हुए अब जंग में इरान का साथ देने जा रहे हैं रूस के दम से ही एरान ने इजरेल पर गाता कमले किये हैं और 330 मिसाइल और रूम से हमला किया है बरादरान और दूस्तान मान दर मनतके के एलात मुद्धिय अमरीका दर आन किशवर हा दाराई पाईगाह निजामी इस इलाम करदीम कि हदफ मा दर दिफाए मश्रू सिर्फन तन्बीह रजीम इसराईल हस्त इरान के साथ मुस्लिम वर्ड, इस्रेल के साथ नेटो इस्रेल और इरान की जंग में दुनिया तेजी से बट रही है जहां रूस इरान के साथ खड़ा है तो वहीं अमेरिका, बिट्र, फ्रांस समेथ तमाम पश्यमी और नेटो देश इसरेल के साथ खड़े है अब ज़र आप ये भी जान लीजिए कि इरान के साथ मुस्लिम वॉल्ड के कौन-कौन से देश खड़े है और कौन से मुस्लिम देशों ने इरान के साथ गद़दारी किये पहले आप ये जान लीजिए कि जब इरान आधी रात में इसरेल पर भायानक हमले कर रहा था तो उस सुख अरब देश जॉर्डन ने इरान के घातक हमलों को नाकाम करने के लिए क्या किया टाइमस अफ इसरेल ने इसरेली सेना के सूत्रों के हवाले से बताया है कि जॉर्डन के जट विमानों ने उत्तरी और मध्य जॉर्डन से होकर इसरेल की ओर जाने वाले दरजनों इरानी ड्रोन को मार गिराया है जॉर्डन की तरफ से इस्रेयल की मदद के लिए अपने जेट भेजना एक बड़ा कदम है इस्रेयली सूत्रों का कहना है कि इरान के ड्रोन जॉर्डन घाटी और हवा में उतारे गए थे और यरुशलम की ओर जा रहे थे लेकन उससे पहले ही जॉर्डन की फाइटर जेट्स ने इरान के ड्रोन को मार किराया इरान जॉर्डन की गद्दारी से बेहत नाराज है इस्रेयल की मदद करने के लिए इरान की IRGC ने जॉर्डन को धमकी दी है कि अगर वो इस्राइल की और मदद करता है तो इरान का अगला टारगेट जॉर्डन होगा एक पश्यमी न्यूज एजनसी ने इरान के सूत्रों के हवाले से दाबा किया है इरान की सेना जायोनी शासन के खिलाफ हमले के द दौरान जॉर्डन की गदेविधियों की सावधानी पूरवक निगरानी कर रही है और अगर जॉर्डन हस्तक्षइप करता है तो इरान का अगला टारगेट जॉर्डन होगा इस्रेल पर इरान के हमले के बाद से पूरे इरान में जश्ट मनाया जा रहा है इरान का दावा है कि उसने कई घंटे तक इस्रेल पर हमले किये लेकिन वहीं इस्रेल और अमेरिका का दावा है कि उसने इस्रेल के 300 से ज़ादा ड्रोन और मिसाइलों को मार गिराया है जरा देखिए इरान के कितने ड्रोन और मिसाइले दबा हुई है इरान ने इस्रेल पर करीब 5 घंटे तक हमला किया इस्रेल पर इरान के हमले की दोरान अमेरिकी सेना ने 70 से ज़ादा ढ्रोन और कम से कम 3 बैलस्टिक मिसाइलों को मार गिराने का दावा किया है इस्रेली सेना का कहना है कि उसने इरान द्वारा दागे गए करीब 99 फीस्दी ढ्रोन और मिसाइल को मार गिराया है दावे की मुताबे इरान के 170 मिसाइल और ढोन को इस्रेल के बाहर ही मार दिया गया जबकि इरान की 30 क्रूज मिसाइले एक भी इस्रेली एर स्पेस में नहीं घुस्पाई 30 में से 25 मिसाइले तबाह कर दी गई एरान की 120 बलेस्टिक मिसाइलें दागी गई, जेने तबाग करने का दावा किया गया है लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि एरान की कुछ बलेस्टिक मिसाइलों ने इस्राइल के निवात्म एयर बेस में गिर गई थी इस्राइली सिना नमाना है कि उसे मामूली नुकसान हुआ है, कुल मेलाकर एरान के तीन सौबीस ड्रून और मिसाइलें तबा हुई अमारगा थो अद्रून आल पर एरान के ताह एरान के ताहश का द्रून ड्रून उससे ऐसा लग रहा है कि अमेरिका, बिटन, जंग में सीधे तोर पर कूट पड़े हैं। अपनी मिसाइल और प्रोन ताकत पर जबरदस्ट भरुसा है। और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इसरेल के बीट चल रही जंग से दूर हो जाओ। ज़रा देखिए कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकत। इरान के पास नो ऐसी बैलेस्टिक मिसाइल्स हैं जो हसारों किलोमेटर दूर इसरेल पर हमला बोल सकती है। इन मिसाइल में अगर सबसे ख़दरनाक मिसाइल की बात की जाये तो वो है सेचे। ये मिसाइल 17,000 किलोमेटर प्रतिग हंटे की तेजी से 2500 किलोमेटर दूर हमला कर सकती है। तो वही खीवर मिसाइल की मारप्चमताग 2,000 किलोमेटर है। इसके साथ ही हज कासेन की अटैकिंग रेंज 1400 किलो मीटर है इरान के पास क्रूज मिसाइल भी है जो न्यूख्लियर पावर से लैस है इसकी रेंज 3000 किलो मीटर है इरान ने अपने ड्रोन के जखीरे में भी खास काम किया है पूरे मेडलिस्ट कशे तरकी बाद की जाय तो ऐरान अधगाती ब्रॉन का सबसे बड़ा निर्माता है ऐरान के पास मोहाज़ 10 नाम का धातक ब्रॉन भी है जिसकी रेन 2,000 किलोमेटर है तो वही मोहाज़ 10 अपने साथ 300 किलोग्राम का ब्रॉन तरक भी लेजा सकता है अमश एरान पत्का बमतकफा नगद इसराइल वशिगरा योतर मे-300 योमी में सुगीं शोनी ऐयूम ऐरानी पगश अता अलियनות अवीरीत वाटिकनोलोगित शल बशिलूव कोवालिट्सिया लोगमत चजका शियाखद इर्टो एत रुबम हमकरिया शिल ऐयूमी अब ऐसे हालात मेदर ऐरान रूस के साथ सीधे जंग में पूट पड़ता है तो फिर अमेरिका बिटन मिलकर भी इसरैल को इरान से बचा नहीं पाएंगे अब देखना होगा इरान का अगला कदम क्या होगा और इसरैल इरान के हमले का बदला कैसे लेता है चोंकि रूस अब इरान के साथ चट्टान बन कर खड़ा हो गया है पुरा अणतालीस घंटे यही डेडलाइन है युद्ध की आर पार के युद्ध की इसरैल अपने दुश्मनों को वक्त बता कर मारता है समहलने का मौका भी नहीं देता है हमास के हमले के महज 72 घंटे बाद इसरैल ने आपरेशन शुरू कर दिया था लेकिन इरान के पास उतना टाइम भी नहीं है अगर ड्रोन हमले में हिस्बॉल्ला इसरैल की 14 सेनिकों को घाल करने में काम्याब रहा तो उसका मतलब यह है कि इसरैल का एर डिफेंस सिस्टम इस हमले को रोक पाने के लिए बिलकुल भी तयार नहीं था इरान के हमले से भी इस बॉल्ला का आत्म विश्वास बढ़ गया है और नेत्याहूं की भी वार कैबिनेट के अंदर इरान से बदला लेनी की कसमे खा रही है बिलकुल साफ है कि इरान इसराल युद्ध चलता हुआ नजर नहीं आ रहा इसराइल की तरफ से 100% कनफर्म हो गया है कि वो इरान पर हमला करेगा इसराइल ने अपने मित्र देश के विदेश मंत्रियों को बता दिया है कि इरान पर पलटवार भ्यानक होगा और इरान को सवक सिखाने के लिए सभी मित्र देशों को इखटा होना होगा पश्चिमेश्या की युद्ध पहेली अब धीरे धीरे खुन रही है एक तरफ इरान के युद्ध पोत इसराइल की जमीन के आसपास समंदर के किनारों पर चक्कर लगा रहे है और दूसरी तरफ इरान अब दसगुना तेज हमले करने की धमकी दे रहा है किसी भी वक्त इसराइल और इरान का बेहत खतरनाक युद्ध छिडने वाला है दूसरी तरफ इसराइल पर तीन तरफ से हुए 180 डिगरी हमले के बावजूद भी घजा पट्टी पर इसराइल का कहर इतनी खतरनाक तरीके से चूट रहा है कि इसराइल ने सिर्फ एक गोले में 5,000 लोगों को मार डाला है यह हमला गजा सिटी के अलबस्मा IVF सेंटर यानी इन बिट्रो फर्टिलाइजेशन सेंटर पर हुआ जहां पर हजारों की संक्या में मानब भून रखे हुए थे सबसे पहले हम बिटेन की विदेश मंत्री डेविट केमरून के उस बयान की चर्चा करेंगे जिसने इसराइल इरान युद पर 100% मोहर लगा दी है दरसल इरान के पलटवार के बाद इसराइल के मित्र देशों के तमाम विदेश मंत्री रक्षा मंत्री इसराइल के दोरे कर रहे हैं ब्रिटेन और जर्मनी के विदेश मंत्रियों से इस्राइल के विदेश मंत्री ने मुलाकात की है इस्राइल के रक्षा मंत्री यॉफ गैलिंट ने इटली के रक्षा मंत्री से मुलाकात की है इसराइल के अंदर बिटेन की विदेश मंतरी डेविट केमरान और इसराइल के राश्टपती साख हगोर्स की मुलाकात हुई है और इस मुलाकात के बाद बिटेम की विदेश मंत्री डेविट किमरॉन ने इसाब कर दिया है कि इसराइल ने इरान पर पलटवार करने का फैसला कर लिया है इसराइल की राजधानी के अंदर और क्या चल रहा है इसके बारे में आगे हम बात करेंगे लेकिन सबसे पहले आपको ले चलते हैं तहरान जहां ऐसी रणनीती बन चुकी है कि युक्रेइन और घजापट्टी से भी भीशन युद अटल हो गया है एक तरफ बिटेन के विदेश मंतरी डेविट किमरान ये ऐलान कर रहे हैं कि युद अटल है इसराइल हमला करेगा और दूसरी तरफ इरान के विदेश मंतरी अली बागेरी ने एक बियान जारी किया है और बिल्कुल साफ साफ कहा है कि इसराइल को ये समझ लेना चाहिए कि इरान इस बार इसराइल के हमले का पलटवार करने के लिए बारा दिन का लंबा समय बिल्कुल भी नहीं लेगा इसराइल का हमला होते ही फौरण इरान के पलटवार की प्रतिक्रिया मिल जाएगी और इसराइल को दहला दिया जाएगा इसराइल की राजधानी तेलवीव में इसराइल के बंतरी अपने साथी गड़बंदन देशों के प्रतिनिद्यों के साथ युद के शुरुआत से पहले जबरदस बैठके कर रहे हैं और दूसरी तरफ इरान की राजधानी सेना दिवस मना रही है लेकिन इस बार सेना दिवस तेहरान की खुली सलक पर नहीं मनाया गया इस बार इरान ने सीक्रिट तरीके से एक बैरिक के अंदर अपना सेना दिवस मनाया है जो अपकी पिछले साल एरान की सेना ने आयातुल्ला, रोहिल्ला, खामनेई के मकबरे पर सेना दिवस मनाया था हाला कि एरान ने इसका कोई कारण नहीं दिया है कि उसने गुब तरीके से सेना दिवस क्यों मनाया लेकिन इसे इसराइल के पलटवार के खौफ से जोड़ कर देखा जा रहा है एरान के सेना दिवस में बाकाइदा एरान के राश्टपती इबराहिम रईसी का एक बयान भी सामने आया और इस बयान में उन्होंने कहा कि अगर इसराइल ने हमला किया तो इस बार प्रतिक्रिया बहुत बड़े पैमाने पर होगी और बहुत कठोर होगी एरान को पता है कि इसराइल समुद्र में भी कोई बड़ा एक्शन लेकर तुसे चौका सकता है इसलिए एरान ने अपने युद्दबोत को लाल सागर की तरफ भेज़ दिया है इरान की नौसेना अपने वेपारिक जहाजों को बाकाइदा एसकौट कर रही है इरान का युद्दबोत जमरान फ्रिगेट अदन की खाड़ी में मौझूद है इरान को इस बात का डर है कि कहीं इसराइल उसके किसी वेपारिक जहाज पर खबजा न कर ले इसराइल के सामने इरान का गड़बंदन काफी कमजोर नजर आ रहा है एक तरफ इसराइल की सरकार अपने देश की राजधानी के अंदर इटली के रक्षामंत्री के साथ मीटिंग कर रही है लेकिन दूसरी तरफ इरान अभी भी अपने सयोग्यों के साथ मजबूत रिष्टे की तलाश में लगा हुआ है इसराइल का पड़ोसी देश जॉडन कुल कर इसराइल के साथ ख़़ा नजर आ रहा है वेस्ट इश्या के बाकि इसलामी देश असमंजस में नजर आ रहे हैं और वो इस युद्ध से दूर रहने की नीती पर अमल करते हुए दिख रहे हैं इरान और रूस के विदेश मंत्रियों ने आपस में फोन पर बाचीज जरूर की है लेकिन फिर भी ये कड़बंदन इसराइल के कड़बंदन के सामने बेहत कमजोर नजर आता है तोकि इसराइल के साथ अमेरिका ना सिर्फ खुलकर खड़ा है बलके अमेरिका के जनरल और अमेरिका, फ्रांस और बिटेन का पूरा साजो सामान इसराइल की सुरक्षा में तैनात है इरान और उसके सयोगलों के लिए इस वक्त भी सबसे बड़ी मुसीबत इसराइल का सुरक्षा कवज बना हुआ है लिबनान में एरान के सयोगी इस बुल्ला के पास एरान के दुआरा दी गई मिसाइल ही है और दक्षिन लिबनान में एक बार फिर इस्राइल पर टेस्ट फायर किये गए इस्राइल पर छे मिसाइलें दागी गई लेकिन इसराइल ने 6 की 6 मिसाइले बेकार कर दी और उन्हें इसराइल की धर्ती पर गिंडने से पहले ही मार दिया दूसरी तरफ इसराइल बेखौफ होकर गजापटी में लगातार कोहरा मचा रहा है बीते 24 गंटे के अंदर इसराइल ने गाज़ापट्टी में 24 ठिकानों पर हमले किये और इनमें 56 लोहों को मार दिया है इसराइल अब तक 33,899 फिलिस्टीनियों को गाज़ा में मार चुका है और 76,664 फिलिस्टीनियों को घायल कर चुका है दूसरी तरफ फिलिस्तीन हर साल की तरह इस साल भी 17 अपरेल को कैदी दिवस मना रहा है इस वक्त भी इजराइल की जेलों में साड़े 9000 फिलिस्तीनी राज़नीतिक कैदी मौजूद है इन में से 561 को उम्र कैद की सजा मिली हुई है गाजा पट्टी में 7 अक्तूबर से 15 मार्च के बीच 394 ऐसे हमले हुए जो संयुक्त राश्ट से जुड़े संगठनों पर हुए है जिसमें संयुक्त राश्ट का जंड़ा पहरा रहा था और इन हमलों में भी 408 विस्तापित दोगों की मौत हुई परमाणू शुद्ध इरान मरेगा या फिर मारेगा अगर इसरेल ने धोखे से भी इरान के परमाणू ठिकानों पर हमला किया तो ये तैय मानिये कि इरान के सुप्रीम लीडर के आदेश पर इरान के टॉप जनरल इसरेल पर सीधा हमला पलक जपकते ही करतेंगे इरान के पंकर में घातक मिसाइलों का ऐसा जखीरा मौझूद है जो इसरेल को विनाश करने के लिए काफी है शायद यही वज़े है कि अब इसरेल इरान के पर्माणू ठिकानों पर इसलिए हमला करने जा रहा है ताकि इरान के पर्माणू हमलों से बचा जा सकते जड़ा देखिए खुफिया रिपोर्ट के आधार पर इस्राईल इरान के किन परमाणो ठीकानों पर हमला करने जा रहा है इस्राईल के अफ़़ार The Times of Israel के मताभिक इरान के फोटो और नटासन परमाणो ठीकानों पर इस्राईल हमला करने जा रहा है खबरों में दाबा किया गया है कि इसरेल अपने लड़ा को विमाद F-35A और F-15E-X को हमले में इस्तेमाल करने जा रहा है 80 मीटर गहराई में मौझूद इरान के फोडो परमाणू ठेकाने पर 30,000 पाउंड बंकर ब्लस्टर बम गिराने का प्लान है ताकि 80 मीटर गहराई में इरान के फोडो परमाणू ठेकाने को तबाख किया जा सके ताबा किया जा रहा है कि 1200 किलोमेटर दूर मौझूद फोडो परमाणू ठेकाने को अगर इसरेल के F-35A और F-15E-X लड़ाकों विमान तबाख कर देते हैं तो ये इरान के लिए बहुत बड़ा नुकसान थाबित होगा ऐसा नहीं है कि इसरेल के हमले का दावा खोखला है क्योंकि इस सुवत इसरेल के फाइटर जेट इरान के परमाणू ठेकानों पर जबरदस्थ हमला करने की प्रैक्टिस कर रहे हैं एफ-35A और एफ-15E-X लड़ा को एक ऐसा अभ्यास कर रहे हैं जिसमें इसरेल से इरान के बीच और सक 1500 किलोमेटर दूर पर बम गिराना है हमले से जोड़ी इस खबर के पुष्टी एक और खबर भी कर रही है International Atomic Energy Agency यानी IAEA ने ऐसा खुलासा किया है जो वाकई दिल तहला देने बाला है IAEA की चीफ राफेल ग्रासी ने मीडिया को गटाया कि इरान के परमाणों ठेकानों कर इसरेल के हमले का खत्रा बढ़ चुका है जिसकी वज़े से इरान ने अपने कई परमाणों ठेकानों को बंद कर दिया है राफेल ग्रासी के मुताबिक आईये IAEA के अधिकारी इरान के परमाणों ठेकानों का निरिक्षन नहीं कर सकते जिनकी जाच रोज होती ही इरान में इस्रेली खत्रे को देखते हुए परमाणों साइटें बद का भी है परमाणों शुद इरान मरेगा या फिर मारेगा इरान ने भी कच्छी गोलिया नहीं खेली है इरान को भी कहीं न कहीं दूस से जबरदस्त मदद मिल रही है इस वक्द इरान दुनिया में आग्मगादी भून बनाने में काफी आगे निकल चुका है उसके पास हजारों की दादाद में बलेस्टे, क्रूस और हाइपरसोनिक मिसाईले हैं जिसमें से कई परमाणों वं से बहुत कम वक्ष में लैस हो सकती है इसी वज़़ा से दावा किया जा रहा है कि इरान के परमाणों फैसलेटी पर हमला करना इसरेल के लिए इराक और सीरिया की तरह आसान नहीं होने वाला है सबसे पहली बार इरानी परमाणों फैसलेटी विक्री होई है और उनमें से कई पहाड़ियों में इस्थित है दूसरी बाग ये कि इस्रेल से इरान के पर्माणों उस्थलों तक सीधी उडान के लिए भी हवा में इंधन भरने या इंधन भरने के लिए लैंड करने के अवश्रक्ता होगी इरान और इस्रेल के बीच जॉर्डन, इरान और सौधी अरब इस्थिक है जिन मसे कोई भी इस्रेली लडाको विमान को ना तो लैंडिंग के अजज़त देंगे और ना ही अपने अस्थमान से उरान पदने के मनजोरी देगा तीसरा यहने के इस्रेल से एरान के बीच की दूरी अट्वार सौ किलो मेंटर जहापर इस्रेली वरुसीना के लडाको विमानो के लिए परमान और फिकानो पर हमला करना जरा भी आसान नहीं होगा इधर इस्रेल के पी-म बेनमी नेतनियाहू फाइटर जट एफ-15 बेस का दारा कर चुके है नेतनियाहू भले ही एरान को दबाही की धमकिया दे लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत खदरनाक है जरा देखिये इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है युद्ध तो होना अभी बाकि है इरान को अपनी मिसाइल और ड्रोन ताकत पर जबरदस्थ भरुसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इसरेल के बीच चल रही जंग से दूर हो जाओ जरा देखिये कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकत इरान के पास नो ऐसी बलेस्टिक मिसाइल्स हैं जो हजारों किलोमेटर दूर इसरेल पर हमला बोल सकती है इन मिसाइल में अगर सबसे खतरनाक मिसाइल की बात की जाये तो वो है सेजिन ये मिसाइल 17,000 किलोमेटर प्रति घंटे की तेजी से 2500 किलोमेटर दूर हमला कर सकती है तो वहीं कीबर मिसाइल की मारप्षम ताग 2000 किलोमेटर है इसके साथ ही हज कासेम की अटांकिंग रेंज 1400 किलोमेटर है इरान के पास क्रूज मिसाइल भी है जो न्योक्लियर पावस एलैस है इसकी रेंज 3000 किलोमेटर है इरान ने अपने डूरून के जखीरे में भी खास काम किया है पूरे मिडलीस्ट छित्र की बात की जाये तो इरान आत्मधाती डूरून का सबसे बड़ा निर्माता है इरान के पास ऐसे पर्माडू बंब है जो इस्रेयल को तबाह कर सकते हैं जरा देखिए इंटरनाश्टल एक्टॉमिक एनरजी एजनसी यानि आई एए एए इरान की पर्माडू क्षमता पर क्या दावा करता है खोल मिलाकर अगले 24 से 48 घंटे में अगर इस्रेयल इरान पर पर्माडू हमला करता है तो पूरा पश्ची मेश या पर्माडू बढ़्टी में भस्म हो जाएगी तो एरान ने इसराइल पर तावर तोड़ कई हमले किये हैं और दावा किया है कि ये तो अभी ट्रेलर है असली युद्ध अभी बाकी है ऐसे में अब सवाल ये है कि क्या अब होगा पर्माडू युद्ध तो इसराइल और इरान जन से पूरी दुनिया खौफ में आ चुकी है इरान ने पांच घंटे तक इसराइल पर मिसाल और ड्रोन हमले किये है इरानी जनरों का दावा है कि ये तो अभी ट्रेलर है युद्ध भी बाकी है और इस बीच कुछ रेपोर्ट अब दावा किया जाने लगा है कि अगर इरान पर इसराइल और अमेरका मिलकर हमला करते है तो ऐसी सिथी में रूस इरान के साथ युद्ध में कूट पड़ेगा देखिए ये रेपोर्ट इसराइल से युद्ध इरान के साथ रूस अगर इसराइल, अमेरिका, ब्रिट्र और पश्चम देश ये सोच रहे हैं कि हम इरान को अगले 48 घंटे में तबाह कर देंगे तो ये गलत फेहमी वो जितनी जल्दी दूर कर सकते हैं कर ले क्योंकि कुछ खुफिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि राश्रपति पुतिन का रूस इरान का जन्ग में साथ देने जा रहा है दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि अगर अमेरिका, बिटर और इस्रेल मिलकर इरान पर हमला करते हैं तो रूस की घातक मिसाइले, धून और लड़ाकु जहाज इरान को बचाने के लिए जन्ग में सीधे कूद पड़ेंगे राश्रपती पोतिन ने इरान को खुफिया तरीके से पूरा वार प्लैन पहुचा दिया है बश्य मीडिया के जानकारों के मताबिक इस्रेल पर इरान का सीधा हमला साबित करता है कि इरान को रूस से हमले की हरी जंडी पहले ही मिल गई थी अब सबाल उड़ता है कि रूस इरान को बचाने के लिए अमेरिका, ब्रिटन, इस्रैल और नाटो देशों से जंग क्यों करने पर उतारू है क्या इरान को बचाना रूस का मिशन बन चुका है ज़रा देखिये क्यों रूस इरान का साथ जंग में देने जा रहा है इसी लिए अब रूस इरान का जंग में साथ देने के लिए तयार हो चुका है इरान योकरेन युद में रूस को हजारों आदम घाती ध्रों शाहित 136 वहां से 10 जैसे ध्रों दे रहा है जिसके जर्ये रूस इरान को जंग में रॉंद चुका है यहां तक कि खुफिया रिपोर्ट में ये भी दावा किया गया है कि इरान ने रूस को योकरेन जंग में अपनी घातक में साई लिए तीन लाख तोप के गोले दस करोड गोलियां तक दी है और उसके बाद भी हजारों रॉकेट जंग का सामान रूस अभी भी भेज रहा है डेफेंस एक्सपोर्ट का दावा है कि पोतन इरान के असान को दिल से मानते हैं और इरान से वफ़दारी दिखाते हुए अब जंग में इरान का साथ देने जा रहे हैं रूस के दम से ही एरान ने इसरेल पर गातक हमले किये हैं और 330 मिसाइल और रूम से हमला किया है बरादरान और दूस्तान मां दर मनतके के एलात मुटधी अमरीका दर आन किशवर हा दाराई पाईगाह निजामी इस इलाम करदीम के हदफ मां दर दिफाए मश्रू सिर्फन तन्बीह रजीम इसराईल है इरान के साथ मुस्लिम वर्ड, इस्रेल के साथ नेटो इस्रेल और इरान की जंग में दुनिया तेजी से बट रही है जहां रूस इरान के साथ खड़ा है तो वहीं अमेरिका, बिटे, फ्रांस, समेथ तमाम पशिमी और नेटो देश इसरेल के साथ खड़े है अब ज़र आप ये भी जान लीजिए कि इरान के साथ मुस्लिम वॉल्ड के कौन-कौन से देश खड़े है और कौन से मुस्लिम देशों ने इरान के साथ गट़दारी किये पहले आप ये जान लीजिए कि जब इरान आधी रात में इसरेल पर भायानक हमले कर रहा था तो उस वक्त अरब देश जॉर्डन ने इरान के घातक हमलों को नाकाम करने के लिए क्या किया टाइमस अब इसरेल ने इसरेली सेना के सूत्रों के हवाले से बताया है कि जॉर्डन के जट विमानों ने उत्तरी और मध्य जॉर्डन से होकर इसरेल की ओर जाने वाले दरजनों इरानी ड्रोन को मार गिराया है जॉर्डन की तरफ से इस्रेयल की मदद के लिए अपने जेट भेजना एक बड़ा कदम है इस्रेयली सूत्रों का कहना है कि इरान के ड्रोन जॉर्डन घाटी और हवा में उतारे गए थे और यरुशलम की ओर जा रहे थे लेकन उससे पहले ही जॉर्डन की फाइटर जेट्स ने इरान के ड्रोन को मार किराया इरान जॉर्डन की गद्दारी से बेहत नाराज है इस्रेयल की मदद करने के लिए इरान की आई आर जीसी ने जॉर्डन को धमकी दी है कि अगर वो इस्राइल की और मदद करता है तो इरान का अगला टार्गेट जॉर्डन होगा एक पश्यमी न्यूज एजनसी ने इरान के सूत्रों के हवाले से दाबा किया है इरान की सेना जायोनी शासन के खिलाफ हमले के दोरान जॉर्डन की गदिविद्यों की सावधानी पूर्वक नेगरानी कर रही है और अगर जॉर्डन हस्तक शेप करता है तो इरान का अगला टार्गेट जॉर्डन होगा इस्राइल पर इरान के हमले के बाद से पूरे इरान में जश्ट मनाया जा रहा है इरान का दावा है कि उसने कई घंटे तक इस्राइल पर हमले किये लेकिन वहीं इस्रेल और अमेरिका का दावा है कि उसने इस्रेल के 300 से ज़ादा ड्रोन और मिसाइलों को मार गिराया है जरा देखिए इरान के कितने ड्रोन और मिसाइले दबा हुई है इरान ने इस्रेल पर करीब 5 घंटे तक हमला किया इस्रेल पर इरान के हमले की दोरान अमेरिकी सेना ने 70 से ज़ादा ढों और कम से कम 3 बैलेस्टिक मिसाइलों को मार गिराने का दावा किया है इस्रेली सेना का कहना है कि उसने इरान द्वारा दागे गए करीब 99 फीस्दी ढों और मिसाइल को मार गिराया है दावे के मुताबे इरान के 170 मिसाइल और ढोन को इस्रेल के बाहर ही मार दिया गया जबकि इरान की 30 क्रूज मिसाइले एक भी इस्रेली एर स्पेस में नहीं घुस्पाई 30 में से 25 मिसाइले तबाह कर दी गई एरान की 120 बैलेस्टिक मिसाइले दागी गई जेने तबाह करने का दावा किया गया है लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि एरान की कुछ बैलेस्टिक मिसाइलों ने इसरेल के निवात्म एयर बेस में गिर गई थी इस्राइली सिना नमाना है कि उसे मामूली नुकसान हुआ है, कुल मेला कर एरान के तीन सौबीस ड्रून और मिसाइलें तबा हुई एरान नדखाया ट्रिलर इश्ट तो अभी बाकिये पिछले कुछ घंटों में जो हालात पश्शिम एशिया में जंग से बने हैं उससे ऐसा लग रहा है कि अमेरिका, बिटन जंग में सीधे तोर पर कूट पड़े हैं इस्रेल भी इरान पर जवावी हमले की तैयारी कर रहा है इस्रेल के पिम बेनियमिन नेतनियाहू फाइटर जेट एफ 15 बेस का दोरा कर चुके हैं नेतनियाहू भले ही इरान को तबाही की धंटियां दें लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत खदरनाक है ज़रा देखिये इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है युद्ध तो होना अभी बाकी है इरान को अपनी मिसाइल और रोन ताकत पर जबरदस्ट भरुसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इस्रेल के बीट चल रही जंग से दूर हो जाओ जरा देखिये कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकत इरान के पास नो ऐसी बैलेस्टिक मिसाइल्स हैं जो हसारों किलोमेटर दूर इस्रेल पर हमला बोल सकती है इन मिसाइल में अगर सबसे ख़दरनाक मिसाइल की बात की जाये तो वो है सेच ये मिसाइल 17,000 किलोमेटर प्रती घंटे की तेजी से 2500 किलोमेटर दूर हमला कर सकती है तो वहीं खीवर मिसाइल की मारफ शमताथ 2000 किलोमेटर है इसके साथ ही हज कासेन की अटैकिंग रेंज 1400 किलोमेटर है इरान के पास क्रूज मिसाइल भी है जो न्यूकलियर पावर से लैस है इसके रेंज 3000 किलोमेटर है इरान ने अपने ड्रोन के जखीरे में भी खास काम किया है पूरे मेडलिस्ट क्शे तकिबाद कीजाए तो ईरान अट घ्रोन का सबसे बड़ा नर्माता है ईरान के पास मोहाजर 10 नाम का घ्रोन भी है जिसके रेंग 2000 किलोमेटर है तो वही मोहाजर 10 अपने साथ 300 किलोग्राम का विसफोर तक भी लेजा सकता है अमश एरान पत्का बमतकफा नगद इसराइल वशिगरा योतर म-300 इयोमी मसुगीं शोनी ऐयूम ऐरानी पगश अता अलियनות האווירית वाट तकनोलोगी चल बशिलूव कौलिटीया लोगमत चजका शियाखद यरतो एत रुबम हमकरिया शिल ऐयूमी अब ऐसे हालात में अगर इरान रूस के साथ सीधे जंग में पूर पड़ता है तो फिर अमेरिका बिटन मिलकर भी इसराइल को इरान से बचा नहीं पाएंगे अब देखना होगा इरान का अगला कदम क्या होगा और इसराइल इरान के हमले का बदला कैसे लेता है चोंकि रूस अब इरान के साथ चटान बन कर खड़ा हो गया है पूरा अटालीस गांटे यही डेडलाइन है युद्ध की आर पार के युद्ध की इसराइल अपने दुश्मनों को वक्त बता कर मारता है समहलने का मौका भी नहीं देता है हमास के हमले के महज 72 घंटे बाद इसराइल ने आपरेशन शुरू कर दिया था लेकिन इरान के पास उतना टाइम भी नहीं है अगर ड्रोन हमले में इसराइल की 14 सेनिकों को घाल करने में कामियाब रहा तो उसका मतलब ये है कि इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम इस हमले को रोक पाने के लिए बिलकुल भी तैयार नहीं था इरान के आमले से भी इसराइल का आत्म विश्वास बढ़ गया है और नेत्याहूं की भी वार कैबिनिट के अंदर इरान से बदला लेनी की कस्मे खा रही है बिलकुल साफ है कि इरान इसराइल युद्ध चलता हुआ नजर नहीं आ रहा इसराइल की तरफ से 100% कनफर्म हो गया है कि वो इरान पर हमला करेगा इसराइल ने अपने मित्र देश के विदेश मंत्रियों को बता दिया है कि इरान पर पलटवार भ्यानक होगा और इरान को सवक सिखाने के लिए सभी मित्र देशों को इखटा होना होगा पश्चिमेश्या की युद्ध पहेली अब धीरे धीरे खुन रही है एक तरफ इरान के युद्ध पोत इसराइल की जमीन के आसपास समंदर के किनारों पर चक्कर लगा रहे है और दूसरी तरफ इरान अब दसगुना तेज हमले करने की धमकी दे रहा है किसी भी वक्त इसराइल और इरान का बेहत खतरनाक युद्ध छिडने वाला है दूसरी तरफ इसराइल पर तीन तरफ से हुए 180 डिग्री हमले के बावजूद भी घजा पट्टी पर इसराइल का कहर इतनी खतरनाक तरीके से टूट रहा है कि इसराइल ने सिर्फ एक गोले में 5,000 लोगों को मार डाला है यह हमला घजा सिटी के अलबस्मा IVF सेंटर यानी इन विट्रो फर्टिलाइजेशन सेंटर पर हुआ जहां पर हजारों की संख्या में मानव भून रखे हुए थे सबसे पहले हम बिटेन की विदेश मंत्री डेविट केमरून के उस बयान की चर्चा करेंगे जिसने इसराइल इरान युद पर 100% मोहर लगा दी है दरसल इरान के पलटवार के बाद इसराइल के मित्र देशों के तमाम विदेश मंत्री रक्षा मंत्री इसराइल के दौरे कर रहे हैं ब्रिटेन और जर्मनी के विदेश मंत्रियों से इसराइल के विदेश मंत्री ने मुलाकात की है इस्राइल के रक्षा मंत्री यॉफ गैलिंट ने इटली के रक्षा मंत्री से मुलाकात की है इस्राइल के अंदर बिटेन के विदेश मंत्री डेविट केमरान और इस्राइल के राश्टपती साख हगोर्स की मुलाकात हुई है और इस मुलाकात के बाद बिटेन की विदेश मंतरी डेविट किमरॉन ने एसाब कर दिया है कि इसराइल ने इरान पर पलटवार करने का फैसला कर लिया है इसराइल की राजधानी के अंदर और क्या चल रहा है इसके बारे में आगे हम बात करेंगे लेकिन सबसे पहले आपको ले चलते हैं तहरान जहां ऐसी रणनीती बन चुकी है कि युक्रेन और घजापट्टी से भी भीशन युद अटल हो गया है एक तरफ बिटेन की विदेश मंतरी डेविट किमरान ये ऐलान कर रहे हैं कि युद अटल है इसराइल हमला करेगा और दूसरी तरफ इरान के उपविदेश मंतरी अली बागेरी ने एक बियान जारी किया है और बिल्कुल साफ साफ कहा है कि इसराइल को ये समझ लेना चाहिए कि इरान इस बार इसराइल के हमले का पलटवार करने के लिए बारा दिन का लंबा समय बिल्कुल भी नहीं और इसराइल को देहला दिया जाएगा इसराइल की राजधानी तेलवीव में इसराइल के बंतरी अपने साथी गड़बंदन देशों के प्रतिनिद्यों के साथ युद के शुरुआत से पहले जबरदस बैठके कर रहे हैं और दूसरी तरफ इरान की राजधानी सेना जो अपकी पिछले साल इरान की सेना ने आयातुला, रोहिला, खामनेई के मकबरे पर सेना दिवस मनाया था हाला कि इरान ने इसका कोई कारण नहीं दिया है कि उसने गुप तरीके से सेना दिवस क्यों मनाया लेकिन इसे इसराइल के पलटवार के खौफ से जोड़ कर ठोर होगी, अगर खुचकतरीन ठार रोजी अजना हिया रजीम से यूनिस्टी बेखाच वतन मासूरत बिगीरत वब मनाफ़ जो मूरी इसलामी इरान यगीन बेदानेंट बर खुर्दी बस्यार शड़ीद इरान को पता है कि इसराइल समुदर में भी कोई बड़ा एक्शन लेकर उसे चौका सकता है इसलिए इरान ने अपने युद्दपोत को लाल सागर की तरफ भेज़ दिया है इरान की नौसेना अपने वेपारिक जहाजों को बाकाइदा एसकौर्ट कर रही है इरान का युद्पोत जमरान फ्रिगेट अधन की खाड़ी में मौझूद है इरान को इस बात का डर है कि कहीं इसराइल उसके किसी वेपारिक जहाज पर अबजा न कर ले इसराइल के सामने इरान का गड़बंदन काफी कमजोर नजर आ रहा है एक तरफ इसराइल की सर्कार अपने देश की राजधानी के अंदर इटली के रक्षा मंत्री के साथ मीटिंग कर रही है लेकिन दूसरी तरफ इरान अभी भी अपने सायोग्यों के साथ मजबूत रिष्टे की तलाश में लगा हुआ है इसराइल का पड़ोसी देश जौडन खुलकर इसराइल के साथ ख़डा नजर आ रहा है वेस्ट इशिया के बाकि इसलामी देश असमंजस में नजर आ रहे हैं और वो इस युद्ध से दूर रहने की नीती पर अमल करते हुए दिख रहे हैं इरान और रूस के विदेश मंतरियों ने आपस में फोन पर बाचीज जरूर की है लेकिन फिर भी ये गड़बंदन इसराइल के गड़बंदन के सामने बेहत कमजोर नजर आता है तोकि इसराइल के साथ अमेरिका ना सिर्फ खुलकर खड़ा है बलके अमेरिका के जनरल और अमेरिका फ्रांस और बिटेन का पूरा साथ औ सामान इसराइल की सुरक्षा में तैनात है इरान और उसके सायोग्यों के लिए इस वक्त भी सबसे बड़ी मुसीबत इसराइल का सुरक्षा कवज बना हुआ है लेबनान में एरान के सयोगी इस बुल्ला के पास एरान के द्वारा दी गई मिसाइल ही है और दक्षिन लेबनान में एक बार फिर इस्राइल पर टेस्ट फायर किये गए इसराइल पर 6 मिसाईलें दागी गई लेकिन इसराइल ने 6 की 6 मिसाईलें बेकार कर दी और उन्हें इसराइल की धरती पर गिंड़ने से पहले ही मार दिया दूसरी तरफ इसराइल बेखौफ होकर गाज़ा पटी में लगातार कोहरा मचा रहा है बीते 24 घं ते के अंदर इसराइल ने गाज़पटी में 24 ठिकानों पर हमले किये और इनमें 56 लोहों को मार दिया है इसराइल अब तक 33,899 फिलिस्तिनियों को गाजा में मार चुका है और 76,664 फिलिस्तिनियों को घाल कर चुका है दूसरी तरफ फिलिस्तीन हर साल की तरह इस साल भी सतना अपरेल को कैदी दिवस मना रहा है इस वक्त भी इजराइल की जेलों में साड़े नौ हजार फिलिस्तीनी राज़नीतिक कैदी मौजूद है इन में से 561 को उम्र कैद की सजा मिली हुई है गाजा पट्टी में 7 अक्तूबर से 15 मार्च के बीच 394 ऐसे हमले हुए जो संयुक्त राश्ट से जुड़े संगठनों पर हुए है जिसमें संयुक्त राश्ट का जंड़ा पहरा रहा था और इन हमलों में भी 408 विस्तापित दोगों की मौत हुई परमाणू शुद्ध इरान मरेगा या फिर मारेगा अगर इसरेल ने धोखे से भी इरान के परमाणू ठिकानों पर हमला किया तो ये तैय मानिये कि इरान के सुप्रीम लीडर के आदेश पर इरान के टॉप जनरल इसरेल पर सीधा हमला पलक जपकते ही करतेंगे इरान के पंकर में घातक मिसाईलों का ऐसा जखीरा मौझूद है जो इसरेल को विनाश करने के लिए काफी है शायद यही वज़े है कि अब इसरेल इरान के परमानों ठिकानों पर इसलिए हमला करने जा रहा है ताकि इरान के परमानों हमलों से बचा जा सकते ज़रा देखिए खुफिया रिपोर्ट के आधार पर इस्रेल इरान के किन परमाणू ठिकानों पर हमला करने जा रहा है इस्रेल के अफ़ार दे टाइम्स ओफ इस्रेल के मताबिक इरान के फोटो और नटाजन परमाणू ठिकानों पर इस्रेल हमला करने जा रहा है खबरों में दावा किया गया है कि इसरेल अपने लड़ा को विमाद F-35A और F-15E-X को हमले में इस्तेमाल करने जा रहा है 80 मीटर गहराई में मौझूद इरान के फोडो परमाणू ठेकाने पर 30,000 पाउंड बंकर ब्लस्टर बम गिराने का प्लान है ताकि 80 मीटर गहराई में इरान के फोडो परमाणू ठेकाने को तबाख किया जा सके दाबा किया जा रहा है कि 1200 किलोमेटर दूर मौझूद फोडो परमाणू ठेकाने को अगर इस्रेल के F-35A और F-15E-X लड़ाकों विमान तबाख कर देते हैं तो ये इरान के लिए बहुत बड़ा नुकसान इसाबित होगा ऐसा नहीं है कि इस्रेल के हमले का दाबा खोखला है क्योंकि इस सुवत इस्रेल के फाइटर जेट इरान के परमाणू ठेकानों पर जबरदस्थ हमला करने की प्रैक्टिस कर रहे हैं एफ-35A और एफ-15E-X लड़ा को एक ऐसा अभ्यास कर रहे हैं जिसमें इस्रेल से इरान के बीच और सत पंद्रा सो किलोमेटर दूर पर बम गिराना है हमले से जोड़ी इस खबर के पुष्टी एक और खबर भी कर रही है International Atomic Energy Agency यानि IAEA ने ऐसा खुलासा किया है जो वाकई दिल तहला देने बाला है IAEA की चीफ राफेल ग्रासी ने मीडिया को गताया कि इरान के परमाणों ठेकानों पर इस्रेल के हमले का खत्रा बढ़ चुका है जिसकी वज़े से इरान में अपने कई परमाणों ठेकानों को बंद कर दिया है राफेल ग्रासी के मुताबिक आईये IAEA के अधिकारी इरान के परमाणों ठेकानों का निरिक्षन नहीं कर सकते जिनकी जाच रोज होती ही इरान में इस्रेली खत्रे को देखे हुए परमाणों साइटें बढ़ का भी है तर दो अब चल्च भी है परमाणू शुद इरान मरेगा या फिर मारेगा इरान ने भी कच्छी गोलिया नहीं खेली है इरान को भी कही न कहीं दूस से जबरदस्त मदद मिल रही है इस वक्द इरान दुनिया में आत्मखाती भून बनाने में काफी आगे निकल चुका है उसके पास हजारों की दादाद में बलेस्टे, कूस और हाइपरसोनिक मिसाइले हैं जिसमें से कई परमाणू वं से बहुत कम वक्ट में लैस हो सकती है इसी वज़ा से दावा किया जा रहा है कि इरान के परमाणू फैसलेटी पर हमला करना इस्रेल के लिए इराक और सीरिया की तरह आसान नहीं होने वाला है सबसे पहली बाद इरानी परमाणू फैसलेटी बिखरी होई है और उनमें से कई पहाड़ीों में इस्थित है दूसरी बाद ये कि इस्रेल से इरान के परमाणू फैसलों तक सीधी उडान के लिए भी हवा में इंधन भरने या इंधन भरने के लिए लैंड करने के अवश्यक्ता होगी इरान और इस्रेल के बीच जॉडन, इरान और सौधी अरबिस्तिक है जिन मसे कोई भी इस्रेली लडाको गुमान को ना तो लैंडनिंग के अजाज़त देंगे और ना ही अपने अस्पान से औरान पदने के मनजूरी देगा तीसरा ये है कि इस्रेल से इरान के बीच की दूरी अटारा सौ किलोमेटर है जहाँ पर इस्रेली वारुसेना के लडाको गुमानों के लिए परमान और ठिकानों पर हमला करना जरा भी आसान नहीं होगा अब चनाँच रजीम इसराईल दस दस पा खताब कने इन बार पासुख एरान हमान तोली के मुनीराई मसल्ला इलाम करदन इधर इसरेल के पी-म बैनमिन नेतन्याहू फाइटर जट एफ-15 बेस का दौरा कर चुके है नेतन्याहू भले ही इरान को दबाही की धमकिया दे लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत खदरनाक है जरा देखिये इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है युद्ध तो होना अभी बाकी है इरान को अपनी मिसाइल और ड्रून ताकत पर जबरदस्थ भरूसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इसरेल के बीच चल रही जंग से दूर हो जा जरा देखिये कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकत इरान के पास नो ऐसी बलेस्टिक मिसाइल्स हैं जो हजारों किलोमेटर दूर इसरेल पर हमला बोल सकती है इन मिसाइल में अगर सबसे खतरनाक मिसाइल की बात की जाये तो वो है सेचर ये मिसाइल 17,000 किलोमेटर परतिघंडे के तیजि से 2500 किलोमेटर दूर हमला कर सकती है तो वहीं कीबर मिसाइल के मारप्षम ताक 2000 किलोमेटर है इसके साथ ही हज कासेम की अटांकिंग रेंज 1400 किलो मीटर है। इरान के पास क्रूज मिसाइल भी है जो न्योक्लियर पावसल एस है। इसकी रेंज 3000 किलो मीटर है। इरान ने अपने डून के जखीरे में भी खास काम किया है। पूरे मिडल इस चित्र की बात की जाये तो इर इरान आत्मधाती ध्रोन का सबसे बड़ा निर्माता है। खोल मिलाकर अगले 24-48 घंटे में अगर इसराइल इरान पर पर्माणू हमला करता है तो पूरा पश्ची मेश या पर्माणू भट्टी में भस्म हो जाएगी। तो एरान ने इसराइल पर तावर तोड़ कई हमले किये हैं और दावा किया है कि ये तो अभी ट्रेलर है असलिए युद्ध अभी बाकी है। ऐसे में अब सवाल ये है कि क्या अब होगा पर्माणू युद्ध। तो इसराइल और इरान जन से पूरी दुनिया खौफ में आ चुकी है। पांच घंटे तक इसराइल पर मिसाइल और ड्रोन हमले किये है। इरानी जनरों का दावा है कि ये तो अभी ट्रेलर है युद्ध भी बाकी है। और इस बीच कुछ रिपोर्ट अब दावा किया जाने लगा है कि अगर इरान पर इसराइल और अमेरिका मिलकर हमला करते हैं तो ऐसी सिथी में रूस इरान के साथ युद्ध में कूट पड़ेगा। बड़ेगा। इस्रेल से युद्ध इरान के साथ रूस अगर इस्रेल, अमेरिका, ब्रित्र और पश्यम देश ये सोच रहे हैं कि हम इरान को अगले 48 गंटे में तबाह कर देंगे तो ये गलत फैमी वो जितनी जल्दी दूर कर सकते हैं कर ले क्योंकि कुछ खुफिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि राश्रोपति पुतिन का रूस इरान का जंग में साथ बेने जा रहा है दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि अगर अमेरिका, बिटन और इस्रेल मिलकर इरान पर हमला करते हैं तो रूस की घातक मिसाइले, धून और लड़ाकु जहाज इरान को बचाने के लिए जंग में सीधे कूद पड़ेंगे राश्वपती पोतिन ने इरान को खुफिया तरीके से पूरा वार प्लैन पहुचा दिया है पश्य मीडिया के जानकारों के मुताबिक इस्रेल पर इरान का सीधा हमला साबित करता है कि इरान को रूस से हमले की हरी जंडी पहले ही मिल गई थी अब सबाल उड़ता है कि रूस इरान को बचाने के लिए अमेरिका, ब्रिटन, इस्रेल और नाटो देशों से जंग क्यो करने पर उतारू है क्या इरान को बचाना रूस का मिशन बन चुका है ज़रा देखिये क्यों रूस इरान का साथ जंग में देने जा रहा है दो साल से ज्यादा समय से चल रही रूस योकरेन जंग में इरान जंग कर रूस का साथ दे रहा है इसलिए अब रूस इरान का जंग में साथ देने के लिए तयार हो चुका है इरान योकरेन युद में रूस को हजारो अगाती ढोंग शाहिद 136 मुहासे 10 जैसे ढोंग दे रहा है जिसके जर्ये रूस योकरेन को जंग में रौंद चुका है यहां तक कि खुफिया रिपोर्ट में ये भी दावा किया गया है कि इरान ने रूस को योकरेन जंग में अपनी घातक में साई ले तीन लाग तोप के गोले 10 करोड गोलियां तक दी है और उसके बाद भी हजारो रौकेट जंग का सामान रूस अभी भी भी भेज रहा है डेफेंस एक्सपोर्ट का दावा है कि पोतिन इरान के आसान को दिल से मानते हैं और इरान से वफ़दारी दिखाते हुए अब जंग में इरान का साथ देने जा रहे हैं रूस के दम से ही इरान ने इसरेल पर घातक हमले किये हैं और 330 मिसाइल और गूम से हमला किया है बरादरान और दूस्तान मान दर मनतके के एलात मुदादी अमरीका दर आन किशवर हा दाराई पाईगाह निजामी इस इलाम करदीम के हदफ मा दर दिफाए मशरू सिर्फन तन्बीह रजीम इसराईल हस्त इरान के साथ मुस्लिम वार्ड, इसरेल के साथ नाटू इसरेल और इरान की जंग में दुनिया तेजी से बट रही है जहां रूस इरान के साथ खड़ा है तो वहीं अमेरिका, बिट्र, फ्रांस समेथ तमाम पशिमी और नैटो देश इसरेल के साथ खड़े है अब ज़र आप ये भी जान लीजिए कि इरान के साथ मुस्लिम वाल के कौन-कौन से देश खड़े है और कौन से मुस्लिम देशों ने इरान के साथ गड़दारी किये पहले आप ये जान लीजिए कि जब इरान आधी रात में इसरेल पर भायानक हमले कर रहा था तो उस सुख अरब देश जॉर्डन ने इरान के घातक हमलों को नाकाम करने के लिए क्या किया टाइमस अफ इसरेल ने इसरेली सेना के सूत्रों के हवाले से बताया है कि जॉर्डन के जट विमानों ने उत्तरी और मध्ध जॉर्डन से होकर इसरेल की ओर जाने वाले दरजुनों इरानी ड्रोन को मार गिराया है जॉर्डन की तरफ से इस्रेयल की मदद के लिए अपने जेट भेजना एक बड़ा कदम है इस्रेयली सूत्रों का कहना है कि इरान के ड्रोन जॉर्डन घाटी और हवा में उतारे गए थे और यरुशलम की ओर जा रहे थे लेकन उससे पहले ही जॉर्डन की फाइटर जेट्स ने इरान के ड्रोन को मार किराया इरान जॉर्डन की गद्डारी से बेहत नाराज है इस्रेयल की मदद करने के लिए इरान की IRGC ने जॉर्डन को धमकी दी है कि अगर वो इस्राइल की और मदद करता है तो इरान का अगला टारगेट जॉर्डन होगा एक पश्यमी न्यूज एजनसी ने इरान के सूत्रों के हवाले से दाबा किया है इरान की सेना जायोनी शासन के खिलाफ हमले के दोरान जॉर्डन की गदेविधियों की सावधानी पूरवक नेगरानी कर रही है और अगर जॉर्डन हस्तक शिप करता है तो इरान का अगला टारगेट जॉर्डन होगा इस्रेल पर इरान के हमले के बाद से पूरे इरान में जश्ट मनाया जा रहा है इरान का दावा है कि उसने कई घंटे तक इस्रेल पर हमले किये लेकिन वहीं इस्रेल और अमेरिका का दावा है कि उसने इस्रेल के 300 से ज़ादा ड्रोन और मिसाइलों को मार गिराया है जरा देखिए इरान के कितने ड्रोन और मिसाइले दबा हुई है इरान ने इस्रेल पर करीब 5 गंटे तक हमला किया इस्रेल पर इरान के हमले की दोरान अमेरिकी सेना ने 70 से ज़ादा ढ्रोन और कम से कम 3 बैलस्टिक मिसाइलों को मार गिराने का दावा किया है इस्रेली सेना का कहना है कि उसने इरान द्वारा दागे गए करीब 99 फीस्दी ढ्रोन और मिसाइल को मार गिराया है दावे की मुताबे इरान के 170 मिसाइल और ढोन को इसरेल के बाहर ही मार दिया गया जबकि इरान की 30 क्रूज मिसाइले एक भी इसरेली एर स्पेस में नहीं घुस्पाई 30 में से 25 मिसाइले तबाह कर दी गई एरान की 120 बैलेस्टिक मिसाइलें दागी गई, जेने तबाह करने का दावा किया गया है लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि एरान की कुछ बैलेस्टिक मिसाइलों ने इस्राइल के निवात्म एयर बेस में गिर गई थी इस्राइली सिना नमाना है कि उसे मामूली नुकसान हुआ है, कुल मेलाकर एरान के 320 ड्रून और मिसाइलें तबा हुई एरान के खाया टरियलर, इस्यट, तबाब ही बाकिये पिछले कुछ घंटों में जो हालात पश्यम एशिया में जंग से बने हैं उससे ऐसा लग रहा है कि अमेरिका, बिर्टन जंग में सीधे तोर पर कूत पड़े हैं इस्रेल भी इरान पर जबावी हमले की तैयारी कर रहा है इस्रेल के पिम बैन्यमी नेतनियाहू फाइटर जेट एफ 15 बेस का दोरा कर चुके हैं नेतनियाहू भले ही इरान को तबाही की धंगिया दें लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत खदरनाक है ज़रा देखिये इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है युद्ध तो होना अभी बाकी है इरान को अपनी मिसाइल और रोन ताकत पर जबरदस्ट भरुसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इस्रेल के बीट चल रही जंग से दूर हो जाओ ज़रा देखिये कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकत इरान के पास नो ऐसी बैलेस्टिक मिसाइल्स हैं जो हसारों किलोमेटर दूर इस्रेल पर हमला बोल सकती है इन मिसाइल में अगर सबसे ख़दरनाक मिसाइल की बात की जाये तो वो है सेज़ ये मिसाइल 17,000 किलोमेटर प्रती घंटे की तेजी से 25-100 किलोमेटर दूर हमला कर सकती है तो वहीं कहीबर मिसाइल की मारफशमताग 2000 किलोमेटर है इसके साथ ही हज कासेन की अटैकिंग रेंज 1400 किलोमेटर है इरान के पास क्रूज मिसाइल भी है जो न्यूक्लियर पावर से लैस है इसके रेंज 3000 किलोमेटर है इरान ने अपने ड्रोन के जखीरे में भी खास काम किया है पूरे मेडलिस्ट क्शे तरकिबात कीजाए तो ईरान अट घ्रोन का सबसे बड़ा निर्माता है ईरान के पास मोहाज़ 10 नाम का घ्रोन भी है जिसके रेंग 2000 किलोमेटर है तो वही मोहाज़ 10 अपने साथ 300 किलोग्राम का विस्पोटक भी लेजा सकता है अमश एरान पत्का बमतकफा नगद इसराइल वशिगरा योतर मे-300 इयोमी मसुगीं शोनी ऐयूम ऐरानी पगश अता अलियनות अवीरीत वाट तेकनोलोगीत शल बशिलूव कोऐलिटिया लोगमत चजका शियाखद इरतू अत रुबा ममख्रिया शल आयूमीम अब ऐसे हालात में अगर एरान रूस के साथ सीधे जंग में पूट पड़ता है तो फिर अमेरिका बिटन मिल कर भी इसराइल को एरान से बचा नहीं पाएंगे अब देखना होगा इरान का अगला कदम क्या होगा और इस रैन इरान के हमले का बदला कैसे लेता है चोंकि रूस अब इरान के साथ चटान बन कर खड़ा हो गया है पुरा अटालीस गहन्टे यही डेडलाइन है युद की आर पार के युद की इस्रैल अपने दुश्मनों को वक्त बता कर मारता है समहलने का मौका भी नहीं देता है हमास के हमले के महज 72 घंटे बाद इस्रैल ने ओपरेशन शुरू कर दिया था लेकिन इरान के पास उतना टाइम भी नहीं है अगर ड्रोन हमले में हिजबुला इस्रैल की 14 सेनिकों को घाल करने में कामियाब रहा तो उसका मतलब ये है कि इस्रैल का एर डिफेंस सिस्टम इस हमले को रोक पाने के लिए बिलकुल भी तयार नहीं था इरान के आमले से भी इस्रैल का आत्म विश्वास बढ़ गया है और नेत्याहूं की भी वार कैबिनिट के अंदर इरान से बदला लेनी की कसमे खा रही है बिलकुल साफ है कि इरान इस्रैल युद्ध चलता हुआ नजर नहीं आ रहा इस्रैल की तरफ से 100% कन्फर्म हो गया है कि वो इरान पर हमला करेगा इस्रैल ने अपने मित्र देश के विदेश मंत्रियों को बता दिया है कि इरान पर पलटवार भ्यानक होगा और इरान को सवक सिखाने के लिए सभी मित्र देशों को इखटा होना होगा पश्चिमेश्या की युद्ध पहेली अब धीरे धीरे खुन रही है एक तरफ इरान के युद्ध पोत इस्रैल की जमीन के आसपास समंदर के किनारों पर चक्कर लगा रहे है और दूसरी तरफ इरान अब दस गुना तेज हमले करने की धमकी दे रहा है किसी भी वक्त इसराइल और इरान का बेहत खतरनाक युद्ध छिडने वाला है दूसरी तरफ इसराइल पर तीन तरफ से हुए 180 डिग्री हमले के बावजूद भी घजा पट्टी पर इसराइल का कहर इतनी खतरनाक तरीके से तूट रहा है कि इसराइल ने सिर्फ एक गोले में 5,000 लोगों को मार डाला है यह हमला घजा सिटी के अलबस्मा IVF सेंटर यानि इन विट्रो फर्टिलाइजेशन सेंटर पर हुआ जहां पर हजारों की संख्या में मानब भून रखे हुए थे सबसे पहले हम बिटेन की विदेशमंत्री डेविट केमरून के उस बयान की चर्चा करेंगे जिसने इसराइल इरान युद पर 100% मोहर लगा दी है दरसल इरान के पलटवार के बाद इसराइल के मित्र देशों के तमाम विदेशमंत्री रक्षामंत्री इसराइल के दौरे कर रहे हैं बिटेन और जर्मनी के विदेशमंत्रियों से इसराइल के विदेशमंत्री ने मुलाकात की है इस्राइल के रक्षा मंतरी यॉफ गैलिंट ने इटली के रक्षा मंतरी से मुलाकात की है इस्राइल के अंदर बिटेन के विदेश मंतरी डेविट कैमरान और इस्राइल के राश्टपती साख हगोर्स की मुलाकात हुई है और इस मुलाकात के बाद बिटेन की विदेश मंतरी डेविड किमरॉन ने इसाब कर दिया है कि इसराइल ने एरान पर पलटवार करने का फैसला कर लिया है इसराइल की राजधानी के अंदर और क्या चल रहा है इसके बारे में आगे हम बात करेंगे लेकिन सबसे पहले आपको ले चलते हैं तहरान जहां ऐसी रणनीती बन चुकी है कि युक्रेन और घजापट्टी से भी भीशन युद अटल हो गया है एक तरफ बिटेन की विदेश मंतरी डेविड किमरान ये एलान कर रहे हैं कि युद अटल है इसराइल हमला करेगा और दूसरी तरफ इरान के उप्विदेश मंतरी अलीब आगेरी ने एक बियान जारी किया है और बिल्कुल साफ साफ कहा है कि इसराइल को ये समझ लेना चाहिए कि इरान इस बार इसराइल के हमले का पलटवार करने के लिए 12 दिन का लंबा समय बिल्कुल भी नहीं लेगा इसराइल का हमला होते ही फौरण इरान के पलटवार की प्रतिक्रिया मिल जाएगी और इसराइल को दहला दिया जाएगा इसराइल की राजधानी तेलवीव में इसराइल के बंतरी अपने साथी गड़बंदन देशों के प्रतिनिद्यों के साथ युद के शुरुआत से पहले जबरदस बैठके कर रहे हैं और दूसरी तरफ इरान की राजधानी सेना दिवस मना रही है लेकिन इस बार सेना दिवस तेहरान की खुली सड़क पर नहीं मनाया गया इस बार इरान ने सीक्रिट तरीके से एक बैरिक के अंदर अपना सेना दिवस मनाया है जो अपकी पिछले साल इरान की सेना ने आयातुला, रोहिला, खामनेई के मकबरे पर सेना दिवस मनाया था हाला कि इरान ने इसका कोई कारण नहीं दिया है कि उसने गुब तरीके से सेना दिवस क्यों मनाया लेकिन इसे इसराइल के पलटवार के खौफ से जोड़ कर देखा जा रहा है इरान के सेना दिवस में बाकाइदा इरान के राश्टपती इबराहिम रईसी का एक बयान भी सामने आया और इस बयान में उन्होंने कहा कि अगर इसराइल ने हमला किया तो इस बार प्रतिक्रिया बहुत बड़े पैमाने पर होगी और बहुत कठोर होगी अगर खुचकतरीन तर्रोजी अज नाहिया रजीम सेनिस्टी बे खाक वतन मासूरत बिगीरत वब मनाफ़ जमूरी इसलामी इरान यगीन बदानेंट बर खुर्दी बस्यार शड़ीद इरान को पता है कि इसराइल समुदर में भी कोई बड़ा एक्शन लेकर तुसे चौका सकता है इसलिए इरान ने अपने युद्दपोत को लाल सागर की तरफ भेज दिया है इरान की नौसेना अपने वेपारिक जहाजों को बाकाइदा एसकौर्ट कर रही है इरान का युद्पोत जमरान फ्रिगेट अदन की खाड़ी में मौझूद है इरान को इस बात का डर है कि कहीं इसराइल उसके किसी वेपारिक जहाज पर अबजा न कर ले इसराइल के सामने इरान का गड़बंदन काफी कमजोर नजर आ रहा है एक तरफ इसराइल की सरकार अपने देश की राजधानी के अंदर इटली के रक्षा मंत्री के साथ मीटिंग कर रही है लेकिन दूसरी तरफ इरान अभी भी अपने सयोग्यों के साथ मजबूत रिष्टे की तलाश में लगा हुआ है इसराइल का पड़ोसी देश जौडन खुल कर इसराइल के साथ ख़़ा नजर आ रहा है वेस्ट एशिया के बाकि इसलामी देश असमंजस में नजर आ रहे हैं और वो इस युद्ध से दूर रहने की नीती पर अमल करते हुए दिख रहे हैं इरान और रूस के विदेश मंत्रियों ने आपस में फोन पर बाचीज जरूर की है लेकिन फिर भी ये गड़बंदन इसराइल के गड़बंदन के सामने बेहत कमजोर नजर आता है तोकि इसराइल के साथ अमेरिका ना सिर्फ खुल कर खड़ा है बलकि अमेरिका के जनरल और अमेरिका फ्रांस और बिटेन का पूरा साथ औ सामान इसराइल की सुरक्षा में तैनात है इरान और उसके सायोग्यों के लिए इस वक्त भी सबसे बड़ी मुसीबत इसराइल का सुरक्षा कबज बना हुआ है लेबनान में एरान के सयोगी इसबुल्ला के पास एरान के द्वारा दी गई मिसाइल ही है और दक्षिन लेबनान में एक बार फिर इस्राइल पर टेस्ट फायर किये गए इस्राइल पर छे मिसाइलें दागी गई लेकिन इसराइल ने 6 की 6 मिसाईले बेकार कर दी और उन्हें इसराइल की धर्ती पर गिंडने से पहले ही मार दिया दूसरी तरफ इसराइल बेखौफ होकर गजापटी में लगातार कोहरा मचा रहा है बीते 24 घंटे के अंदर इसराइल ने गाज़ापटी में 24 ठिकानों पर हमले किये और इनमें 56 लोगों को मार दिया है इसराइल अब तक 33,899 फिलिस्तीनियों को गाज़ा में मार चुका है और 76,664 फिलिस्तीनियों को घायल कर चुका है दूसरी तरफ फिलिस्तीन हर साल की तरह इस साल 27 अपरेल को कैदी दिवस मना रहा है इस वक्त भी इजराइल की जेलों में 9,000 फिलिस्तीनी राज़नीतिक कैदी मौजूद है इनमें से 561 को उम्र कैद की सजा मिली हुई है गाजा पट्टी में 7 अक्तूबर से 15 मार्च के बीच 394 ऐसे हमले हुए जो संयुक्त राश्ट से जुड़े संगठनों पर हुए है जिसमें संयुक्त राश्ट का जंडा पहरा रहा था और इन हमलों में भी 408 विस्तापित दोगों की मौत हुई परमाणू शुद्ध इरान मरेगा या फिर मारेगा अगर इसरेल ने धोखे से भी इरान के परमाणू ठिकानों पर हमला किया तो ये तैय मानिये कि इरान के सुप्रीम लीडर के आदेश पर इरान के टॉप जनरल इसरेल पर सीधा हमला पलग जपकते ही करतेंगे इरान के पंकर में घातक मिसाइलों का ऐसा जखीरा मौजूद है जो इसरेल को विनाश करने के लिए काफी है शायद यही वज़े है कि अब इसरेल इरान के पर्माणू ठिकानों पर इसलिए हमला करने जा रहा है ताकि इरान के पर्माणू हमलों से बचा जा सकते ज़रा देखिए खुफिया रिपोर्ट के आधार पर इस्रेल इरान के किन परमाणू ठिकानों पर हमला करने जा रहा है इस्रेल के अफ़ार दे टाइम्स आफ इस्रेल के मताबिक इरान के फोटो और नटजन परमाणू ठिकानों पर इस्रेल हमला करने जा रहा है खबरों में दावा किया गया है कि इसरेल अपने लड़ा को विमान F-35A और F-15E-X को हमले में इस्तेमाल करने जा रहा है 80 मीटर गहराई में मौझूद इरान के फोडो परमाणू ठेकाने पर 30,000 पाउंड बंकर ब्लस्टर बम गिराने का प्लान है ताकि 80 मीटर गहराई में इरान के फोडो परमाणू ठेकाने को तबाख किया जा सके ताबा किया जा रहा है कि 1200 किलोमेटर दूर मौझूद फोडो परमाणू ठेकाने को अगर इस्रेल के F-35A और F-15E-X लड़ाकों विमान तबाख कर देते हैं तो ये इरान के लिए बहुत बड़ा नुकसान थाबित होगा ऐसा नहीं है कि इस्रेल के हमले का दाबा खोखला है क्योंकि इस सुवक्ड इस्रेल के फाइटर जेट इरान के परमाणू ठेकानों पर जबरदस्थ हमला करने की प्रैक्टिस कर रहे हैं एफ-35A और एफ-15E-X लड़ा को एक ऐसा अभ्यास कर रहे हैं जिसमें इस्रेल से इरान के बीच और सक 1500 किलोमेटर दूर पर बम गिराना है हमले से जोड़ी इस खबर के पुष्टी एक और खबर भी कर रही है International Atomic Energy Agency यानि IAEA ने ऐसा खुलासा किया है जो वाकई दिल तहला देने बाला है IAEA की चीफ राफेल ग्रासी ने मीडिया को बताया कि इरान के परमाणों ठेकानों पर इस्रेल के हमले का खत्रा बढ़ चुका है जिसकी वज़े से इरान ने अपने कई परमाणों ठेकानों को बंद कर दिया है राफेल ग्रासी के मुताबिक IAEA के अधिकारी इरान के परमाणों ठेकानों का नीरिक्षन नहीं कर सकते जिनकी जाच रोज होती थी इरान में इस्रेली खत्रे को देखते हुए परमाणों साइथें बढ़ का भी है और इस्पेक्टर को देखते हुए परमाणों साइथें बढ़ का भी है परमाणों शुद इरान मरेगा या फिर मारेगा इरान ने भी कच्छी गोलिया नहीं खेली है इरान को भी कही न कहीं दूस से जबरदस्त मदद मिल रही है इस वक्त इरान दुनिया में आत्मगाती ध्रून बनाने में काफी आगे निकल चुका है उसके पास हजारों की दादाद में बलेस्टिक, कूस और हाइपरसोनिक मिसाइले हैं जिसमें से कई परमाणों वं से बहुत कम वक्त में लैस हो सकती हैं इसी वज़ा से दावा किया जा रहा है कि इरान के परमाणों फैसलेटी पर हमला करना इसरेल के लिए इराक और सीरिया की तरह आसान नहीं होने वाला है सबसे पहली बार इरानी परमाणों फैसलेटी विखरी होई है और उनमें से कई पहाड़ीों में इस्थित है दूसरी बाग ये कि इसरेल से इरान की परमाणों फैसलों तक सीधी उडान के लिए भी हवा में इंधन भरने या इंधन भरने के लिए लैंड करने की आवश्यक्ता होगी इरान और इसरेल के बीच जॉडन, इरान और सौधी अरब इस्थित है जिन मसे कोई भी इसरेली लड़ाको विमान को ना तो लैंडिन के अजाज़त देंगे और ना ही अपने अस्थित है अरान पदने के मनजूरी देगा तीसरा ये है कि इसरेल से इरान के बीच की दूरी 800 किलोमेटर दे जहाँ पर इसरेली वारु सेना के लड़ाको विमानों के लिए परमानों प्रेगानों पर हमला करना जरा भी आसान नहीं होगा इधर इसरेल के पीम बेनमिन नेतनियाहू फाइटर जट एफ 15 बेस का दारा कर चुके है नेतनियाहू भले ही इरान को दबाही की धमकिया दे लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत खदरनाक है जरा देखिये इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है युद्ध तो होना अभी बाकि है इरान को अपनी मिसाइल और ड्रोन ताकत पर जबरदस्त भरूसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इसरेल के बीच चल रही जंग से दूर हो जाओ ज़रा देखिये कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकत इरान के पास 9 ऐसी बलेस्टिक मिसाइल से हैं जो हजारों किलोमेटर दूर इसरेल पर हमला बोल सकती है इन मिसाइल में अगर सबसे खतरनाक मिसाइल की बात की जाये तो वो है सेजिग ये मिसाइल 17,000 किलोमेटर प्रति घंटे की तेजी से 2500 किलोमेटर दूर हमला कर सकती है तो वही कीबर मिसाइल की मारक्षम तक 2000 किलोमेटर है इसके साथ ये हज का सेम की अटांकिंग रेंज 1400 किलोमेटर है इरान के पास क्रूज मिसाइल भी है जो न्यूक्लियर पावस एलैस है इसकी रेंज 3000 किलोमेटर है इरान ने अपने डूरून के जखीरे में भी खास काम किया है पूरे मिडलीस च्रित्र की बात की जाये तो इरान आतुधाती भून का सबसे बड़ा निर्मा था है इरान के पास मुहाजर 10 नाम का खातक भून है जिसकी रेंज 2000 किलोमेटर है तो वहीं मुहाजर 10 अपने साथ 300 किलोग्राम का विस्पूटक भी ले जा सकता है अब सवाल उड़ता है कि इरान ऐसे हालत में क्या कर सकता है और क्या वाकई में इरान के पास ऐसे परमाणू बंब है जो इस्रेल को तबाह कर सकते हैं जरा देखिए International Atomic Energy Agency यानि IAEA इरान की परमाणू ख्शंता पर क्या दावा करता है खोल मिलाकर अगले 24 से 48 घंटे में अगर इस्रेल इरान पर परमाणू हमला करता है तो पूरा पश्शी मेश या परमाणू भट्टी में भस्म हो जाएगी तो इरान ने इस्रेल पर ताबर तोड़ कई हमले किये हैं और दावा किया है कि ये तो अभी ट्रेलर है असली युद्ध अभी बाकी है ऐसे में अब सवाल ये है कि क्या अब होगा परमाणू युद्ध तो इस्राइल और इरान जन से पूरी दुनिया खौफ में आ चुकी है इरान ने पाँच गंटे तक इस्राइल पर मिसाल और ड्रोन हमले किये है इरानी जनरों का दावा है कि ये तो अभी ट्रेलर है युद्ध भी बाकी है और इस बीच कुछ रेपोर्ट अब दावा किया जाने लगा है कि अगर इरान पर इस्राइल और अमेरका मिलकर हमला करते है तो ऐसी सिथी में रूस इरान के साथ युद्ध में कूट पड़ेगा देखिए ये रेपोर्ट इस्राइल से युद्ध इरान के साथ रूस अगर इस्राइल, अमेरिका, ब्रित्राइल और पश्चम देश ये सोच रहे हैं कि हम इरान को अगले 48 गंटे में तबाह कर देंगे तो ये गलत फैमी वो जितनी जल्दी दूर कर सकते हैं कर ले क्योंकि कुछ खुफिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि राश्रपती पुतिन का रूस इरान का जंग में साथ देने जा रहा है दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि अगर अमेरिका, ब्रित्राइल और इस्राइल मिलकर इरान पर हमला करते हैं तो रूस की घातक मिसाइलें, धून और लड़ाकु जहाज इरान को बचाने के लिए जंग में सीधे कूद पड़ेंगे राश्रपती पुतिन ने इरान को खुफिया तरीके से पूरा वार प्लैन पहुचा दिया है बश्य मीडिया के जानकारों के मताबिक इस्रेयल पर इरान का सीधा हमला साबित करता है कि इरान को रूस से हमले की हरी जंडी पहले ही मिल गई थी अब सबाल उड़ता है कि रूस इरान को बचाने के लिए अमेरिका, ब्रिटन, इस्रेयल और नाटो देशों से जंग क्यों करने पर उतारो है क्या इरान को बचाना रूस का मिशन बन चुका है ज़रा देखिए क्यों रूस इरान का साथ जंग में देने जा रहा है कि अब रूस इरान का जंग में साथ दिने के लिए तयार हो चुका है इरान योकरेन युद में रूस को हजारों आदंगाती ड्रों शाहित 136 वहां से 10 जैसे ड्रों दे रहा है जिसके जरिये रूस इरान को जंग में रौन चुका है यहां तक कि खुफिया रिपोर्ट में ये भी दावा किया गया है कि इरान ने रूस को योकरेन जंग में अपनी घातक में साइल तीन लाख तोप के गोले दस करोड गोलियां तक दी है और उसके बाद भी हजारों रौकेट जंग का सामाद रूस अभी भी भी भेज रहा है डेफन्स एक्सपोर्ट का दावा है कि पुतिन इरान के आसान को दिल से मानते हैं और इरान से वफदारी दिखाते हुए अब जंग में इरान का साथ देने जा रहे हैं रोस के दम से ही एरान ने इसरेल पर गातक हमले किये हैं और 330 मिसाइल और रूम से हमला किया है बरादरान और दूस्तान मां दर मनतके के एलात मुटधी अमरीका दर आन किशवर हा दाराई पाईगाह निजामी इस इस इलाम करदीम के हदफ मां दर दिफाए मशरू सिर्फन तन्बीह रजीम इसराईल हस्ट इरान के साथ मुस्लिम वाल इसरेल के साथ नाटू इसरेल और इरान की जंग में दुनिया तेजी से बट रही है जहां रूस इरान के साथ खड़ा है तो वहीं अमेरिका, बिटे, फ्रांस समेथ तमाम पशिमी और नैटो देश इसरेल के साथ खड़े हैं अब ज़र आप ये भी जान लीजिए कि इरान के साथ मुस्लिम वाल के कौन-कौन से देश खड़े हैं और कौन से मुस्लिम देशों ने इरान के साथ खड़दारी कियें पहले आप ये जान लीजिए कि जब इरान आधी रात में इसरेल पर भायानक हमले कर रहा था तो उस सुख अरब देश जॉर्डन ने इरान के घातक हमलों को नाकाम करने के लिए क्या किया टाइमस अफ इसरेल ने इसरेली सेना के सूत्रों के हवाले से बताया है कि जॉर्डन के जट विमानों ने उत्तरी और मध्य जॉर्डन से होकर इसरेल की ओर जाने वाले दरजुनों इरानी ड्रोन को मार गिराया है जॉर्डन की तरफ से इस्रेयल की मदद के लिए अपने जेट भेजना एक बड़ा कदम है इस्रेयली सूत्रों का कहना है कि इरान के ड्रोन जॉर्डन घाटी और हवा में उतारे गए थे और यरुशलम की ओर जा रहे थे लेकन उससे पहले ही जॉर्डन की फाइटर जेट्स ने इरान के ड्रोन को मार किराया इरान जॉर्डन की गद्दारी से बेहत नाराज है इस्रेयल की मदद करने के लिए इरान की IRGC ने जॉर्डन को धमकी दी है कि अगर वो इस्राइल की और मदद करता है तो इरान का अगला टार्गेट जॉर्डन होगा एक पश्यमी न्यूज एजनसी ने इरान के सूत्रों के हवाले से दाबा किया है इरान की सेना जायोनी शासन के खिलाफ हमले के दोरान जॉर्डन की गदेविद्यों की सावधानी पूरवक निगरानी कर रही है और अगर जॉर्डन हस्तक्षेप करता है तो इरान का अगला टार्गेट जॉर्डन होगा इस्राइल पर इरान के हमले के बाद से पूरे इरान में जश्ट मनाया जा रहा है इरान का दावा है कि उसने कई घंटे तक इस्राइल पर हमले किये लेकिन वहीं इस्रेल और अमेरिका का दावा है कि उसने इस्रेल के 300 से ज़ादा ड्रोन और मिसाइलों को मार गिराया है जरा देखिए इरान के कितने ड्रोन और मिसाइले दबा हुई है इरान ने इस्रेल पर करीब 5 घंटे तक हमला किया इस्रेल पर इरान के हमले की दौरान अमेरिकी सेना ने 70 से ज़ादा ड्रोन और कम से कम 3 बैलस्टिक मिसाइलों को मार गिराने का दावा किया है इस्रेली सेना का कहना है कि उसने इरान द्वारा दागे गए करीब 99 फीस्दी ड्रोन और मिसाइल को मार गिराया है दावे की मुताबे इरान के 170 मिसाइल और ढोन को इस्रेल के बाहर ही मार दिया गया जबकि इरान की 30 क्रूज मिसाइले एक भी इस्रेली एर स्पेस में नहीं घुस्पाई 30 में से 25 मिसाइले तबाह कर दी गई एरान की 120 बलेस्टिक मिसाइले दागी गई जेने तबाह करने का दावा किया गया है लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि एरान की कुछ बलेस्टिक मिसाइलों ने इसरेल के निवात्म एयर बेस्ट में गिर गई थी इस्राइली सिना नमाना है कि उसे मामूली नुकसान हुआ है, कौल मेलाकर ऐरान के 320 डूरून और मिसाइलें तबा हुई अमार्गा थो अद्राइली नुकसान हुआ है, कौल मेलाकर प्रदाइली नुकसान हुआ है उससे ऐसा लग रहा है कि अमेरिका, बिटन, जंग में सीधे तोर पर कूट पड़े है इस्राइल भी इरान पर जवावी हमले की तैयारी कर रहा है इस्राइल के पीम वेन्यमिन नेतन्याहू फाइटर जेट F-15 बेस का दोरा कर चुके है नेतन्याहू भले ही इरान को तबाही की धम्तियां दें लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत ख़दरनाक है ज़रा देखिये इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है, युद्ध तो होना अभी बाकी है इरान को अपनी मिसाइल और रोन ताकत पर जबरदस्ट भरुसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इसरैल के बीट चल रही जंग से दूर हो जाओ ज़रा देखिये कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकत इरान के पास 9 ऐसी बैलेस्टिक मिसाइल्स हैं जो हजारों किलोमेटर दूर इस्रैल पर हमला बोल सकती है इन मिसाइल में अगर सबसे खतरनाक मिसाइल की बात की जाए तो वो है सेच ये मिसाइल 17,000 किलो मीटर प्रती घंटे की तेजी से 2500 किलो मीटर दूर हमला कर सकती है तो वहीं खीबर मिसाइल की मारफ शम्ताग 2000 किलो मीटर है इसके साथ ही हज कासेन की अटैकिंग रेंज 1400 किलो मीटर है इरान के पास क्रूज मिसाइल भी है जो न्यूक्लियर पावर से लैस है इसके रेंज 3000 किलो मीटर है इरान ने अपने ड्रोन के जखीरे में भी खास काम किया है पूरे मेडल इस्ट क्षेतर की बात की जाए तो इरान आत्गाती ड्रोन का सबसे बड़ा निर्माता है इरान के पास मोहाज़ तेन नाम काधा तक ब्रोन भी है जिसके रेंज 2000 किलो मीटर है तो वही मोहाज़ तेन अपने साथ 300 किलो ग्राम काव बस्पोर तक भी लेजा सकता है अमश एरान पत्का बमतकफा नגद इसराइल वशिगरा योतर मेश्मूट इयोमी मसुगीं शोनी ऐयूम हाई एरानी पगश अता अलियनות האवीरीत वाट तेकनोलोगी चल बशिलूव कौलिटिया लोगमत चजका अब ऐसे हालात में अगर एरान रूस के साथ सीधे जंग में पूट पड़ता है तो फिर अमेरिका बिटन मिल कर भी इसराइल को एरान से बचा नहीं पाएंगे अब देखना होगा कि एरान का अगला कदम क्या होगा और एसराइल इरान के हमले का बदला कैसे लेता है चोंकि रूस अब इरान के साथ चटान बन कर खड़ा हो गया है उरा अनतालीस गहंटे यही डेडलाइन है युद्ध की आर पार के युद्ध की इसराइल अपने दुश्मनों को वक्त बता कर मारता है समहलने का मौका भी नहीं देता है हमास के हमले के महज 72 घंटे बाद इसराइल ने आपरेशन शुरू कर दिया था लेकिन इरान के पास उतना टाइम भी नहीं है अगर ड्रोन हमले में इसराइल की 14 सेनिकों को घाल करने में कामियाब रहा तो उसका मतलब ये है कि इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम इस हमले को रोक पाने के लिए बिलकुल भी तैयार नहीं था इरान के हमले से भी इसराइल का आत्म विश्वास बढ़ गया है और नेत्याहूं की भी वार कैबिनिट के अंदर इरान से बदला लेनी की कस्मे खा रही है बिलकुल साफ है कि इरान इसराइल युद्ध चलता हुआ नजर नहीं आ रहा इसराइल की तरफ से 100% कनफर्म हो गया है कि वो इरान पर हमला करेगा इसराइल ने अपने मित्र देश के विदेश मंत्रियों को बता दिया है कि इरान पर पलटवार भ्यानक होगा और इरान को सवक सिखाने के लिए सभी मित्र देशों को इखटा होना होगा पश्चिमेश्या की युद्ध पहेली अब धीरे धीरे खुन रही है एक तरफ इरान के युद्ध पोत इसराइल की जमीन के आसपास समंदर के किनारों पर चक्कर लगा रहे है और दूसरी तरफ इरान अब दसगुना तेज हमले करने की धमकी दे रहा है किसी भी वक्त इसराइल और इरान का बेहत खतरनाक युद्ध छिडने वाला है दूसरी तरफ इसराइल पर तीन तरफ से हुए 180 डिग्री हमले के बावजूद भी घजा पट्टी पर इसराइल का कहर इतनी खतरनाक तरीके से टूट रहा है कि इसराइल ने सिर्फ एक गोले में 5,000 लोगों को मार डाला है यह हमला घजा सिटी के अलबस्मा IVF सेंटर यानी इन विट्रो फर्टिलाइजेशन सेंटर पर हुआ जहां पर हजारों की संख्या में मानव भून रखे हुए थे सबसे पहले हम बिटेन की विदेश मंत्री डेविट केमरून के उस बयान की चर्चा करेंगे जिसने इसराइल इरान युद पर 100% मोहर लगा दी है दरसल इरान के पलटवार के बाद इसराइल के मित्र देशों के तमाम विदेश मंत्री रक्षा मंत्री इसराइल के दौरे कर रहे हैं बिटेन और जर्मनी के विदेश मंत्रियों से इसराइल के विदेश मंत्री ने मुलाकात की है इस्राइल के रक्षा मंत्री यॉफ गैलिंट ने इटली के रक्षा मंत्री से मुलाकात की है इस्राइल के अंदर बिटेन के विदेश मंत्री डेविट केमरान और इस्राइल के राश्टपती साख हगोर्स की मुलाकात हुई है और इस मुलाकात के बाद बिटेन की विदेश मंतरी डेविट किमरॉन ने इसाब कर दिया है कि इसराइल ने एरान पर पलटवार करने का फैसला कर लिया है इसराइल की राजधानी के अंदर और क्या चल रहा है इसके बारे में आगे हम बात करेंगे लेकिन सबसे पहले आपको ले चलते हैं तहरान जहां ऐसी रणनीती बन चुकी है कि युक्रेन और घजापट्टी से भी भीशन युद्ध अटल हो गया है एक तरफ बिटेन के विदेश मंत्री डेविट केमरान ये ऐलान कर रहे हैं कि युद्ध अटल है इसराइल हमला करेगा और दूसरी तरफ एरान के विदेश मंत्री अली बागेरी ने एक बियान जारी किया है और बिल्कुल साफ साफ कहा है कि इसराइल को ये समझ लेना चाहिए कि इरान इस बार इसराइल के हमले का पलटवार करने के लिए 12 दिन का लंबा समय बिल्कुल भी नहीं लेगा इसराइल का हमला होते ही फौरण एरान के पलटवार की प्रतिक्रिया मिल जाएगी और इसराइल को दहला दिया जाएगा इसराइल की राजधानी तेल अवीव में इसराइल के बंतरी अपने साथी गडबंदन देशों के प्रतिनिद्यों के साथ युद के शुरुआत से पहले जबर्दस बैठके कर रहे हैं और दूसरी तरफ इरान की राजधानी सेना दिवस मना रही है लेकिन इस बार सेना दिवस तेहरान की खुली सलक पर नहीं मनाया गया इस बार इरान ने सीक्रिट तरीके से एक बैरिक के अंदर अपना सेना दिवस मनाया है जो अपकी पिछले साल एरान की सेना ने आयातुल्ला, रोहिल्ला, खामनेई के मकबरे पर सेना दिवस मनाया था हाला कि एरान ने इसका कोई कारण नहीं दिया है कि उसने गुप तरीके से सेना दिवस क्यों मनाया लेकिन इसे इसराइल के पलटवार के खौफ से जोड़ कर देखा जा रहा है एरान के सेना दिवस में बाकाइदा एरान के राज्टपती इबराहिम रईसी का एक बयान भी सामने आया और इस बयान में उन्होंने कहा कि अगर इसराइल ने हमला किया तो इस बार प्रतिक्रिया बहुत बड़े पैमाने पर होगी और बहुत कठोर होगी एरान को पता है कि इसराइल समुद्र में भी कोई बड़ा एक्शन लेकर तुसे चौका सकता है इसलिए एरान ने अपने युद्दबोत को लाल सागर की तरफ भेज़ दिया है इरान की नौसेना अपने वेपारिक जहाजों को बाकाइदा एसकौर्ट कर रही है इरान का युद्दबोत जमरान फ्रिगेट अदन की खाड़ी में मौझूद है इरान को इस बात का डर है कि कहीं इसराइल उसके किसी वेपारिक जहाज पर अबज़ा न कर ले इसराइल के सामने इरान का गड़बंदन काफी कमजोर नज़र आ रहा है एक तरफ इसराइल की सरकार अपने देश की राजधानी के अंदर इटली के रक्षा मंतरी के साथ मीटिंग कर रही है लेकिन दूसरी तरफ इरान अभी भी अपने सयोग्यों के साथ मजबूत रिष्टे की तलाश में लगा हुआ है इसराइल का पड़ोसी देश जॉर्डन खुलकर इसराइल के साथ ख़़ा नज़र आ रहा है वेस्ट इशिया के बाकि इसलामी देश असमंजस में नज़र आ रहे हैं और वो इस युद्ध से दूर रहने की नीती पर अमल करते हुए दिख रहे हैं इरान और रूस के विदेश मंतरियों ने आपस में फोन पर बाचीज जरूर की है लेकिन फिर भी ये गड़बंदन इसराइल के गड़बंदन के सामने बेहत कमजोर नज़र आता है तोकि इसराइल के साथ अमेरिका ना सिर्फ खुलकर खड़ा है बलकि अमेरिका के जनरल और अमेरिका, फ्रांस और बिटेन का पूरा साज़ो सामान इसराइल की सुरक्षा में तैनाथ है इरान और उसके स्योग्यों के लिए इस वक्त भी सबसे बड़ी मुसीबत इसराइल का सुरक्षा कवज बना हुआ है लेबनान में एरान के सयोगी इस बुल्ला के पास एरान के द्वारा दी गई मिसाइल ही है और दक्षिन लेबनान में एक बार फिर इस्राइल पर टेस्ट फायर किये गए इसराइल पर 6 मिसाईलें दागी गई लेकिन इसराइल ने 6 की 6 मिसाईलें बेकार कर दी और उन्हें इसराइल की धर्ती पर गिंने से पहले ही मार दिया दूसरी तरफ इसराइल बेखौफ होकर गाज़ा पट्टी में लगातार कोहरा मचा रहा है बीते 24 घंटे के अंदर इसराइल ने गाज़ा पट्टी में 24 ठिकानों पर हमले किये और इन में 56 लोगों को मार दिया है इसराइल अब तक 33,899 फिलिस्तीनियों को गाज़ा में मार चुका है और 76,664 फिलिस्तीनियों को घायल कर चुका है दूसरी तरफ फिलिस्तीन हर साल की तरह इस साल भी 17 अपरेल को कैदी दिवस मना रहा है इस वक्त भी इसराइल की जेलों में 9,000 फिलिस्तीनी राज़नीतिक कैदी मौजूद है इन में से 561 को उम्र कैद की सजा मिली हुई है गजा पट्टी में 7 अक्तूबर से 15 मार्च के बीच 394 ऐसे हमले हुए जो संयुक्त राश्ट से जुड़े संगठनों पर हुए है जिसमें संयुक्त राश्ट का जंड़ा पहरा रहा था और इन हमलों में भी 408 विस्तापित दोगों की मौत हुई परमाणू शुद्ध इरान मरेगा या फिर मारेगा अगर इसरेल ने धोखे से भी इरान के परमाणू ठिकानों पर हमला किया तो ये तैय मानिये कि इरान के सुप्रीम लीडर के आदेश पर इरान के टॉप जनरल इसरेल पर सीधा हमला पलग जपकते ही करतेंगे इरान के पंकर में घातक मिसाइलों का ऐसा जखीरा मौजूद है जो इसरेल को विनाश करने के लिए काफी है शायद यही वज़े है कि अब इसरेल इरान के पर्माणू ठिकानों पर इसलिए हमला करने जा रहा है ताकि इरान के पर्माणू हमलों से बचा जा सकते ज़रा देखिए खुफिया रिपोर्ट के आधार पर इस्रेल इरान के किन परमाणू ठिकानों पर हमला करने जा रहा है इस्रेल के अफ़ार ताइम्स आफ इस्रेल के मताबिक इरान के फोटो और नटजन परमाणू ठिकानों पर इस्रेल हमला करने जा रहा है खबरों में दावा किया गया है कि इसरेल अपने लड़ा को विमान F-35A और F-15E-X को हमले में इस्तेमाल करने जा रहा है 80 मीटर गहराई में मौझूद इरान के फोडो परमाणू ठिकाने पर 30,000 पाउंड बंकर ब्लस्टर बम गिराने का प्लान है ताकि 80 मीटर गहराई में इरान के फोडो परमाणू ठिकाने को तबाख किया जा सके ताबा किया जा रहा है कि 1200 किलोमेटर दूर मौझूद फोडो परमाणू ठिकाने को अगर इस्रेल के F-35A और F-15E-X लड़ाकों विमान तबाख कर देते हैं तो ये इरान के लिए बहुत बड़ा नुकसान थाबित होगा ऐसा नहीं है कि इस्रेल के हमले का दावा खोखला है क्योंकि इस सुवक्ड इस्रेल के फाइटर जेट इरान के परमाणू ठिकानों पर जबरदस्थ हमला करने की प्रैक्टिस कर रहे हैं एफ-35A और एफ-15E-X लड़ा को एक ऐसा अभ्यास कर रहे हैं जिसमें इस्रेल से इरान के बीच और सक 1500 किलोमेटर दूर पर बम गिराना है हमले से जोड़ी इस खबर के पुष्टी एक और खबर भी कर रही है International Atomic Energy Agency यानि IAEA ने ऐसा खुलासा किया है जो वाकई दिल तहला देने बाला है IAEA की चीफ राफेल ग्रासी में मीडिया को बताया कि इरान के परमाणों ठेकानों पर इस्रेल के हमले का खत्रा बढ़ चुका है जिसकी वज़े से इरान ने अपने कई परमाणों ठेकानों को बंद कर दिया है राफेल ग्रासी के मुताबिक IAEA के अधिकारी इरान के परमाणों ठेकानों का निरिक्षन नहीं कर सकते जिनकी जाच रोज होती थी इरान में इस्रेली खत्रे को देखते हुए परमाणों साइथें बद का भी है परमाणों शुद इरान मरेगा या फिर मारेगा इरान ने भी कच्छी गोलिया नहीं खेली है इरान को भी कही न कहीं दूस से जबरदस्त मदद मिल रही है इस वक्त इरान दुनिया में आत्मगाती ध्रून बनाने में काफी आगे निकल चुका है उसके पास हजारों की दादाद में बलेस्टे, कूस और हाइपरसोनिक मिसाइले हैं जिसमें से कई परमाणों वं से बहुत कम वक्त में लैस हो सकती हैं इसी वज़ा से दावा किया जा रहा है कि इरान के परमाणों फैसलेटी पर हमला करना इस्रेल के लिए इराक और सीरिया की तरह आसान नहीं होने वाला है सबसे पहली बार इरानी परमाणों फैसलेटी बिखरी हुई है और उनमें से कई पहाड़ीों में इस्थित है दूसरी बाग ये कि इस्रेल से इरान के परमाणों फैसलों तक सीधी उडान के लिए भी हवा में इंधन भरने या इंधन भरने के लिए लैंड करने के आवश्यक्ता होगी इरान और इस्रेल के बीच जॉडन, इरान और सौधी अरब इस्थित है जिन मसे कोई भी इस्रेली लड़ाको विमान को ना तो लैंडिन के अजाज़त देंगे और ना ही अपने अस्पान से औरान पदने के मनजूरी देगा तीसरा ये है कि इस्रेल से इरान के बीच की दूरी 800 किलोमेटर देगे जहाँ पर इस्रेली वारु सेना के लड़ाको विमानों के लिए परमान और फिगानों पर हमला करना जरा भी आसान नहीं होगा इधर इस्रेल के पीम बेनमे नेतनियाहू फाइटर जट एफ 15 बेस का दौरा कर चुके है नेतनियाहू भले ही इरान को दबाही की धमकिया दे लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत खदरनाक है जरा देखिये इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है युद्ध तो होना अभी बाकि है इरान को अपनी मिसाइल और ड्रोन थाकत पर जबरदस्थ भरूसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इसरेल के बीट चल रही जंग से दूर हो जाओ जरा देखिये कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकर इरान के पास नो ऐसी बलेस्टिक मिसाइल्स हैं जो हजारों किलोमेटर दूर इसरेल पर हमला बोल सकती है इन मिसाइल में अगर सबसे खतरनाक मिसाइल की बात की जाए तो वो है सेजिन ये मिसाइल 17,000 किलोमेटर प्रति घंटे की तेजी से 2500 किलोमेटर दूर हमला कर सकती है तो वही कीबर मिसाइल की मारक्षम ताग 2000 किलोमेटर है इसके साथ ही हज कासेम की अटांकिंग रेंज 1400 किलोमेटर है इरान के पास क्रूज मिसाइल भी है जो न्यूक्लियर पावसलेस है इसकी रेंज 3000 किलोमेटर है इरान ने अपने ढून के जखीरे में भी खास काम किया है पूरे मिडलीस च्रित्र की बात की जाये तो इरान आतुधाती ढून का सबसे बड़ा निर्माता है इरान के पास महाजर 10 नाम का खातक भून है जिसकी रेंज 2000 किलोमेटर है तो वहीं महाजर 10 अपने साथ 300 किलोग्राम का विस्पोटक भी ले जा सकता है अब सवाल उड़ता है कि इरान ऐसे हालक में क्या कर सकता है और क्या वाकई में इरान के पास ऐसे परमाणू बंब हैं जो इसरेल को तबाह कर सकते हैं। जरा देखिये, International Atomic Energy Agency यानि IAEA इरान की परमाणू प्षमता पर क्या दावा करता है। खोल मिलाकर अगले 24 से 48 घंटे में अगर इसरेल इरान पर परमाणू हमला करता है, तो पूरा पश्ची मेश या परमाणू भट्टी में भश्म हो जाएगी। तो एरान ने इसराइल पर तावर तोड़ कई हमले किये हैं और दावा किया है कि ये तो अभी ट्रेलर है, असलिए युद्ध अभी बाकी है, ऐसे में अब सवाल ये है कि क्या अब होगा परमाणू युद्ध? तो एसराइल और एरान जन से पूरी दुनिया खौफ में आ चुकी है, एरान ने पांच घंटे तक इसराइल पर मिसाल और ड्रोन हमले किये हैं, एरानी जनरों का दावा है कि ये तो अभी ट्रेलर है, युद्ध भी बाकी है, और इस बीच कुछ रेपोच अब दावा किया जाने लगा है कि अगर एरान पर इसराइल और अमेरिका मिलकर हमला करते हैं, तो ऐसी सिथी में रूस एरान के साथ युद्ध में कूट पड़ेगा, देखिए ये रिपोर्ट इसराइल से युद्ध इरान के साथ रूस अगर इसराइल, अमेरिका, ब्रित्र और पश्चम देश ये सोच रहे हैं कि हम इरान को अगले 48 गंटे में तबाह कर देंगे तो ये गलत फेहमी वो जितनी जल्दी दूर कर सकते हैं कर ले क्योंकि कुछ खुफिया रिपोर्ट में दाबा किया जा रहा है कि राश्चरपति पुतिन का रूस इरान का जंग में साथ देने जा रहा है अगर अमेरिका, ब्रित्र और इसराइल मिलकर इरान पर हमला करते हैं तो रूस की घातक मिसाइलें, धून और लड़ाकु जहाज इरान को बचाने के लिए जंग में सीधे कूद पड़ेंगे राश्रपती पोतिन ने इरान को खुफिया तरीके से पूरा वार प्लैन पहुचा दिया है वश्य मीडिया के जानकारों के मताविक इस्रेयल पर इरान का सीधा हमला साबित करता है कि इरान को रूस से हमले की हरी जंडी पहले ही मिल गई थी अब सबाल उड़ता है कि रूस इरान को बचाने के लिए अमेरिका, ब्रिटन, इस्रेयल और नाटो देशों से जंग क्यों करने पर उतारू है क्या इरान को बचाना रूस का मिशन बन चुका है ज़रा देखिए क्यों रूस इरान का साथ जंग में देने जा रहा है दो साल से ज्यादा समय से चल रही रूस इरान जंग में इरान जंग कर रूस का साथ दे रहा है इसलिए अब रूस इरान का जंग में साथ दिने के लिए तयार हो चुका है इरान योक्रेन युदमे रूसको बहां क गाती ध्रोंच शाहिद 136, मुहांसर 10 जैसे ध्रोंच दे रहा है जसके जर्वे रूस योक्रेन को जंग मेर रौनद चुका है यहां तक कि खुफिया रेपोर्ट में ये भी दावा किया गया है कि इरान ने रूस को यूकरेन जंग में अपनी घातक में साई ले तीन लाख तोप के गोले दस करोड गोलियां तक दी हैं और उसके बाद भी हजारों रॉकेट जंग का सामान रूस अभी भी भी भेज रहा है डेफेंस एक्सपोर्ट्स का दावा है कि पोतिन इरान के एसान को दिल से मानते हैं और इरान से वफदारी दिखाते हुए अब जंग में इरान का साथ देने जा रहे हैं रूस के दम से ही इरान ने इस्रेल पर घातक हमले किये हैं और दीन साथ इस मिसाइल और गूम से हमला किया है बरादरान व दूस्तान मान दर मनतगे के एलात मुदादी अमरीका दर आन किशवर हा दाराई पाईगाह निजामी इस इलाम करदीम के हदफ मा दर दिफाए मश्रू सिर्फन तन्बीह रजीम इसराईल है इरान के साथ मुस्लिम वर्ड इस्रेल के साथ नेटो इस्रेल और इरान की जंग में दुनिया तेजी से बट रही है जहां रूस इरान के साथ खड़ा है तो वहीं अमेरिका, बिटें, फ्रांस समेथ तमाम पशिमी और नेटो देश इसरेल के साथ खड़े हैं अब ज़र आप ये भी जान लीजिए कि इरान के साथ मुस्लिम वर्ड के कौन-कौन से देश खड़े है और कौन से मुस्लिम देशों ने इरान के साथ गतदारी किये पहले आप ये जान लीजे कि जब इरान आधी रात में इस्रेल पर भायानक हमले कर रहा था तो उस स्वक्त अरब देश जॉर्डन ने इरान के घातक हमलों को नाकाम करने के लिए क्या किया टाइमस अफ इस्रेल ने इस्रेली सेना के सूत्रों के हवाले से बताया है कि जॉर्डन के जट विमानों ने उत्तरी और मध्ध जॉर्डन से होकर इस्रेल की ओर जाने वाले दरजुनों इरानी ड्रोन को मार गिराया है जॉर्डन की तरब से इस्रेल की मदद के लिए अपने जट भेजना एक बड़ा कदम है इस्रेली सूत्रों का कहना है कि इरान के ड्रोन जॉर्डन घाटी और हवा में उतारे गए थे और यरुशलम की ओर जा रहे थे लेकन उससे पहले ही जॉर्डन के फाइटर जेट्स ने इरान के ड्रोन को मार गिराया इरान जॉर्डन की गद्दारी से बेहद नाराज है सब्सक्राइट के हवाले से डावा किया है इरान की सेना जायोनी शासन के खिलाफ हमले के दौरान जॉर्डन की गद्द्ध weDh frozen की सावधानी पूरवक्ट निख्रानी कर रही है और अगर Jordan हस्तक्षीप करता है तो इरान का अगला टारगेट Jordan होगा इस्रेल पर इरान के हमले के बाद से पूरे इरान में जश्ट मनाया जा रहा है इरान का दावा है कि उसने कई घंटे तक इस्रेल पर हमले किये लेकिन वहीं इस्रेल और अमेरिका का दावा है कि उसने इस्रेल के 300 से ज़ादा ड्रोन और मिसाइलों को मार गिराया है जरा देखिए इरान के कितने ड्रोन और मिसाइले दबा हुई है इरान ने इस्रेल पर करीब 5 घंटे तक हमला किया इस्रेल पर इरान के हमले की दोरान अमेरिकी सेना ने 70 से जादा ढोन और कम से कम 3 बैलस्टिक मिसाइलों को मार गिराने का दावा किया है इस्रेली सेना का कहना है कि उसने इरान द्वारा दागे गए करीब 99 फीस्दी ढोन और मिसाइल को मार गिराया है दावे की मुताबे इरान के 170 मिसाइल और ढोन को इस्रेल के बाहर ही मार दिया गया जबकि इरान की 30 क्रूज मिसाइले एक भी इस्रेली एर स्पेस में नहीं घुस्पाई 30 में से 25 मिसाइले तबाह कर दी गई ओरन की 120 बलेस्टीG मिसालें दागी गई जिन legislature τबाा करने का दवा किया गया है लेकि भी कहा जा रहा है कि एरान की कुछ बलेस्टीG मिसालों ने इसरेelin के 79 एर बेस में गिर गई थी इसरेalonी से नाने माना है कि उसे मामूली नुकसान हुआ है कौलमलाकर ऐरान के तीन सोब ब्स जरून और मसायलें तबा हुए हमाराखा जो अद्था जड़्किन लुट ऑिरानीं वुष्डवीं लगादी बाइदा लियून पिछले कुछ घंटों में जो हालात पश्चिम एशिया में जंग से बने हैं उससे ऐसा लग रहा है कि अमेरिका बिटन जंग में सीधे तोर पर पूत पड़े हैं इस्रेल भी इरान पर जवावी हमले की तैयारी कर रहा है इस्रेल के पिम बेन्यमिन नेतनियाहू फाइटर जेट एफ 15 बेस का दोरा कर चुके हैं नेतनियाहू भले ही इरान को तबाही की धम्तियां दें लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत ख़दरनाक है जरा देखिये इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है युद्ध तो होना अभी बाकी है इरान को अपनी मिसाइल और रोन ताकत पर जबरदस्ट भरुसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इसरैल के बीट चल रही जंग से दूर हो जाओ जरा देखिये कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकत इरान के पास नो ऐसी बेलेस्टिक मिसाइल्स हैं जो हसारों किलोमेटर दूर इसरैल पर हमला बोल सकती है इन मिसाइल में अगर सबसे ख़तरनाक मिसाइल की बात की जाये तो वो है सेच यह मिसाइल 17,000 किलोमेटर प्रती घंटे की तेजी से 2500 किलोमेटर दूर हमला कर सकती है तो वहीं खीबर मिसाइल की मारफशम ताक 2000 किलोमेटर है इसके साथ ही हज का सेन की अटैकिंग रेंज 1400 किलोमेटर है इरान के पास क्रूज मिसाइल भी है जो न्यूक्लियर पावर से लैस है इसकी रेंज 3000 किलोमेटर है इरान ने अपने ड्रोन के जखीरे में भी खास काम किया है पूरे मेडलिस्ट कशे तरकिबाद कीजाय तो ऐरान अधगाती ब्रॉन का सबसे बड़ा नर्माता है ऐरान के पास मोहाज़त 10 नाम का धगातक ब्रॉन भी है जिसकी रेन, 2000 किलोमीटर है, तो वही मोहाज़त 10 अपने साथ 300 किलोग्राम का ब्रॉन का ब्रॉन का ब्रॉन भी लेज़ा सकता है अमश एरान पत्का बमतकफा नगद इसराईल वशिगरा योतर मेशलोश्मूट इयोमी में सुगीं शोनीं अईयूम ऐरानी पगश अता अलियोनות अवीरीत वाटिकनोलोगीट शल बशिलोव कौलिट्सिया लुखमत चजका शियाखद इर्टो एत रुबाम हमकरिया शिल ऐयूमीं अब ऐसे हालात में अगर ऐरान रूस के साथ सीधे जग में कूट पड़ता है तो फिर अमेरिका बिटन मिलकर भी इसरेल को इरान से बचा नहीं पाएंगे अब देखना होगा कि इरान का अगला कदम क्या होगा और इसरेल इरान के हमले का बदला कैसे लेता है चोंकि रूस अब इरान के साथ चट्टान बन कर खड़ा हो गया है पुरा यही डेडलाइन है युद्ध की आर पार के युद्ध की इसरेल अपने दुश्मनों को वक्त बता कर मारता है समलने का मौका भी नहीं देता है हमास के हमले के महज 72 घंटे बाद इस्राइल ने ओपरेशन शुरू कर दिया था लेकिन इरान के पास उतना टाइम भी नहीं है अगर ड्रोन हमले में हिजबुल्ला इस्राइल की 14 सेनिकों को घाल करने में काम्याब रहा तो उसका मतलब ये है कि इस्राइल का एर डिफेंस सिस्टम इस हमले को रोक पाने के लिए बिलकुल भी तयार नहीं था इरान के आमले से भी इस्राइल का आत्म विश्वास बढ़ गया है और नेतनियाहूं की भी वार कैबिनिट के अंदर इरान से बदला लेनी की कसमे खा रही है बिलकुल साफ है कि इरान इस्राइल युद्ध चलता हुआ नजर नहीं आ रहा इस्राइल की तरफ से 100% कन्फर्म हो गया है कि वो इरान पर हमला करेगा इस्राइल ने अपने मित्र देश के विदेश मंत्रियों को बता दिया है कि इरान पर पलटवार भ्यानक होगा और इरान को सवक सिखाने के लिए सभी मित्र देशों को इखटा होना होगा पश्चिमेश्या की युद्ध पहेली अब धीरे धीरे खुर रही है एक तरफ इरान के युद्ध पोत इस्राइल की जमीन के आसपास समंदर के किनारों पर चक्कर लगा रहे है और दूसरी तरफ इरान अब दस गुना तेज हमले करने की धमकी दे रहा है किसी भी वक्त इस्राइल और इरान का बेहत खतरनाक युद्ध छिडने वाला है दूसरी तरफ इस्राइल पर तीन तरफ से हुए 180 डिग्री हमले के बावजूद भी घजा पट्टी पर इस्राइल का कहर इतनी खतरनाक तरीके से तूट रहा है कि इस्राइल ने सिर्फ एक गोले में पाँच हजार लोगों को मार डाला है यह हमला घजा सिटी के अलबस्मा आईवी अफ सेंटर यानी इन बिट्रो फर्टिलाइजेशन सेंटर पर हुआ दरसल इरान के पलटवार के बाद इस्राइल के मित्र देशों के तमाम विदेश मंत्री रक्षा मंत्री इस्राइल के दौरे कर रहे हैं ब्रिटेन और जर्मनी के विदेश मंत्रियों से इस्राइल के विदेश मंत्री ने मुलाकात की है इस्राइल के रक्षा मंत्री यॉफ गैलिंट ने इटली के रक्षा मंत्री से मुलाकात की है इस्राइल के अंदर बिटेन के विदेश मंत्री डेविट केमरान और इस्राइल के राश्टपती साख हगोर्स की मुलाकात हुई है और इस मुलाकात के बाद बिटेन की विदेश मंतरी डेविट किमरॉन ने इसाब कर दिया है कि इसराइल ने एरान पर पलटवार करने का फैसला कर लिया है इसराइल की राजधानी के अंदर और क्या चल रहा है इसके बारे में आगे हम बात करेंगे लेकिन सबसे पहले आपको ले चलते हैं तहरान जहां ऐसी रणनीती बन चुकी है कि युक्रेन और घजापटी से भी भीशन युद अटल हो गया है एक तरफ बिटेन की विदेश मंतरी डेविट किमरान ये एलान कर रहे हैं कि युद अटल है इसराइल हमला करेगा और दूसरी तरफ इरान के उप्विदेश मंतरी अली बागेरी ने एक बियान जारी किया है और बिल्कुल साफ साफ कहा है कि इसराइल को ये समझ लेना चाहिए कि इस बार इसराइल के हमले का पलटवार करने के लिए बारा दिन का लंबा समय बिल्कुल भी नहीं लेगा इसराइल का हमला होते ही फौरण इरान के पलटवार की प्रतिक्रिया मिल जाएगी और इसराइल को दहला दिया जाएगा इसराइल की राजधानी तेल अवीव में इसराइल के बंतरी अपने साथी गडबंदन देशों के प्रतिनिद्यों के साथ युद के शुरुआत से पहले जबरदस बैठके कर रहे हैं और दूसरी तरफ इरान की राजधानी सेना दिवस मना रही है लेकिन इस बार सेना दिवस तेहरान की खुली सलक पर नहीं मनाया गया इस बार इरान ने सीक्रिट तरीके से एक बैरिक के अंदर अपना सेना दिवस मनाया है जो अपकी पिछले साल इरान की सेना ने आयातुला रोहिला खामनेई के मकबरे पर सेना दिवस मनाया था हाला कि एरान ने इसका कोई कारण नहीं दिया है कि उसने गुब तरीके से सेना दिवस क्यों मनाया लेकिन इसे इसराइल के पलटवार के खौफ से जोड़ कर देखा जा रहा है इरान के सेना दिवस में बाकाइदा इरान के राज़्टपती इबराहिम रईसी का एक बयान भी सामने आया और इस बयान में उन्होंने कहा कि अगर इसराइल ने हमला किया तो इस बार प्रतिक्रिया बहुत बड़े पेमाने पर होगी और बहुत कट्छुर होगी अगर कुचकतरीन तर्रोजी अजनाहिय रजीम स्यूनिस्टी बे खाक वतन मासूरत बिगीरत वब मनाफ़ जम्हूरी इसलामी एरन यगीन बेदानन बर खुर्दी बस्यार शडीद इरन को पता है कि इसराइल समुद्र में भी कोई बड़ा एक्शन लेकर तुसे चौका सकता है इसलिए इरन ने अपने युद्दपोत को लाल सागर की तरफ भेज़ दिया है इरन की नौसेना अपने वेपारिक जहाजों को बाकाइदा एसकौर्ट कर रही है इरन का युद्पोत जमरान फ्रिगेट अधन की खाड़ी में मौझूद है इरन को इस बात का डर है कि कहीं इसराइल उसके किसी वेपारिक जहाज पर अबजा न कर ले इसराइल के सामने इरन का गड़बंदन काफी कमजोर नज़र आ रहा है एक तरफ इसराइल की सरकार अपने देश की राजधानी के अंदर इटली के रक्षा मंत्री के साथ मीटिंग कर रही है लेकिन दूसरी तरफ इरन अभी भी अपने सयोग्यों के साथ मजबूत रिष्टे की तलाश में लगा हुआ है इसराइल का पड़ोसी देश जौडन खुलकर इसराइल के साथ ख़डा नज़र आ रहा है वेस्ट एशिया के बाकि इसलामी देश असमंजस में नज़र आ रहे हैं और वो इस युद्ध से दूर रहने की नीती पर अमल करते हुए दिख रहे हैं इरान और रूस के विदेश मंत्रियों ने आपस में फोन पर बाचीज जरूर की है लेकिन फिर भी ये कड़बंदन इसराइल के कड़बंदन के सामने बेहत कमजोर नज़र आता है क्योंकि इसराइल के साथ अमेरिका ना सिर्फ खुलकर खड़ा है बलके अमेरिका के जनरल और अमेरिका फ्रांस और बिटेन का पूरा साथ औ सामान इसराइल की सुरक्षा में तैनात है इरान और उसके सयोगलों के लिए इस वक्त भी सबसे बड़ी मुसीबत इसराइल का सुरक्षा कबज बना हुआ है लेबनान में एरान के सयोगी इसबुल्ला के पास एरान के द्वारा दी गई मिसाइल ही है और दक्षिन लेबनान में एक बार फिर इस्राइल पर टेस्ट फायर किये गए इस्राइल पर छे मिसाइलें दागी गई लेकिन इसराइल ने 6 की 6 मिसाइले बेकार कर दी और उन्हें इसराइल की धर्ती पर गिनने से पहले ही मार दिया दूसरी तरफ इसराइल बेखौफ होकर गजापटी में लगातार कोहरा मचा रहा है बीते 24 घंटे के अंदर इसराइल ने गाजा पट्टी में 24 ठिकानों पर हमले किये और इन में 56 लोहों को मार दिया है इसराइल अब तक 33,899 फिलिस्तीनियों को गाजा में मार चुका है और 76,664 फिलिस्तीनियों को घायल कर चुका है दूसरी तरह फिलिस्तीन हर साल की तरह इस साल भी सतना अपरेल को कैदी दिवस मना रहा है इस वक्त भी इसराइल की जेलों में साड़े नौ हजार फिलिस्तीनी राजनीतिक कैदी मौजूद है इन में से 561 को उम्र कैद की सजा मिली हुई है गाजा पट्टी में 7 अक्तूबर से 15 मार्च के बीच 394 ऐसे हमले हुए जो संयुक्त राश्ट से जुड़े संगठनों पर हुए है जिसमें संयुक्त राश्ट का जंड़ा पहरा रहा था और इन हमलों में भी 408 विस्तापित दोगों की मौत हुई परमाणू शुद्ध इरान मरेगा या फिर मारेगा अगर इसरेल ने धोखे से भी इरान के परमाणू ठिकानों पर हमला किया तो ये तैमानिये कि इरान के सुप्रीम लीडर के आदेश पर इरान के टॉप जनरल इसरेल पर सीधा हमला पलक जपकते ही करतेंगे इरान के बंकर में घातक मिसाइलों का ऐसा जखीरा मौझूद है जो इसरेल को विनाश करने के लिए काफी है शायद यही वज़े है कि अब इसरेल इरान के परमानों ठिकानों पर इसलिए हमला करने जा रहा है ताकि इरान के परमानों हमलों से बचा जा सकते जड़ा देखिए खुफिया रिपोर्ट के आधार पर इस्रेल इरान के किन परमाणू ठिकानों पर हमला करने जा रहा है इस्रेल के अफ़ार दे टाइम्स ओफ इस्रेल के मताबिक इरान के फोटो और नटजन परमाणू ठिकानों पर इस्रेल हमला करने जा रहा है खबरों में दाबा किया गया है कि इसरेल अपने लड़ा को विमान F-35A और F-15EX को हमले में इस्तेमाल करने जा रहा है 80 मीटर गहराई में मौझूद इरान के फोडो परमाणू ठेकाने पर 30,000 पाउंड बंकर ब्लस्टर बम किराने का प्लान है ताकि 80 मीटर गहराई में इरान के फोडो परमाणू ठेकाने को तबाख किया जा सके ताबा किया जा रहा है कि 1200 किलोमेटर दूर मौझूद फोडो परमाणू ठेकाने को अगर इस्रेल के F-35A और F-15EX लड़ाकों विमान तबाख कर देते हैं तो ये इरान के लिए बहुत बड़ा नुकसान थाबित होगा ऐसा नहीं है कि इस्रेल के हमले का दाबा खोखला है क्योंकि इस सुवत इस्रेल के फाइटर जेट इरान के परमाणू ठेकानों पर जबरदस्थ हमला करने की प्रैक्टिस कर रहे हैं एफ-35A और एफ-15E-X लड़ा को एक ऐसा अभ्यास कर रहे हैं जिसमें इस्रेल से इरान के बीच और सत 1500 किलोमेटर दूर पर बम गिराना है हमले से जोड़ी इस खबर के बुष्टी एक और खबर भी कर रही है International Atomic Energy Agency यानि IAEA ने ऐसा खुलासा किया है जो वाकई दिल तहला देने वाला है IAEA के चीफ राफेल ग्रासी ने मीडिया को गताया कि इरान के परमाणों ठेकानों पर इस्रेल के हमले का खत्रा बढ़ चुगा है जिसकी वज़े से एरान ने अपने कई परमाणों ठेकानों को बंद कर दिया है राफेल ग्रासी के मुताबिक IAEA के अधिकारी एरान के परमाणों ठेकानों का नीरिक्षन नहीं कर सकते जिनकी जाच रोज होती ही इरान में इस्रेली खत्रे को देखते हुए परमाणों साइथें बद कभी है परमाणों शुद इरान मरेगा या फिर मारेगा इरान ने भी कच्छी गोलिया नहीं खेली है इरान को भी कहीं न कहीं दूस से जबरदस्त मदद मिल रही है इस वक्द इरान दुनिया में आत्मगादी ध्रून बनाने में काफी आगे निकल चुका है उसके पास हजारों की दादाद में बलेस्टिक, क्रूस और हाइपरसोनिक मिसाईले हैं जिसमें से कई परमाणों बम से बहुत कम वक्त में लेस हो सकती हैं इसी वज़़े से दावा किया जा रहा है कि इरान के परमाणों फैसलेटी पर हमला करना इस्रेल के लिए इराक और सीरिया की तरह आसान नहीं होने वाला है सबसे पहली बार इरानी परमाणों फैसलेटी विखरी होई है और उनमें से कई पहाड़ियों में इस्थित है दूसरी बाग ये कि इस्रेल से इरान के परमाणों फैसलों तक सीधी उडान के लिए भी हवा में इंधन भरने या इंधन भरने के लिए लैंड करने की अवश्यक्ता होगी इरान और इस्रेल के बीच जॉडन, इरान और साओडी अरब इस्तिक है जिन मसे कोई भी इस्रेली लड़ाको विमान को ना तो लैंडनिंग के अजाज़त देंगे और ना ही अपने अस्पान से उरान पदने के मनजूरी देगा तीसरा ये है कि इस्रेल से इरान के बीच की दूरी अटार सा किलो मेड़ दे जहाँ पर इस्रेली वरुसेना के लड़ाको विमानो के लिए परमान और फिगानो पर हमला करना जरा भी आसान नहीं होगा अब चनाँच रजीम इस्राईल दस दस पा खताब कने इन बार पासुख एरान हमान तोली के मोनी राई मसल्ला इलाम करदन इधर इस्रेल के पी-म बैनमिन नेतन्याहू फाइटर जट एफ-15 बेस का दोरा कर चुके है नेतन्याहू भले ही इरान को तबाही की धमकिया दे लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत खदरनाक है ज़रा देखिये इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है युद्ध तो होना अभी बाकी है इरान को अपनी मिसाइल और ड्रोन ताकत पर जबरदस्त भरुसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इसरेल के बीच चल रही जंग से दूर हो जा ज़रा देखिये कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकत इरान के पास नो ऐसी बलेस्टिक मिसाइल्स हैं जो हजारों किलोमेटर दूर इसरेल पर हमला बोल सकती है इन मिसाइल में अगर सबसे खतरनाक मिसाइल की बात की जाये तो वो है सेज़े ये मिसाइल सत्रह हजार किलोमेटर प्रति घंटे की तेजी से पच्चिस सौ किलोमेटर दूर हमला कर सकती है तो वही कीबर मिसाइल की मारफशम ताक दो हजार किलोमेटर है इसकी साथ ही हज कासेम की attacking range 1450 किलोमीटर है। इरान के पास crewled मिसाइल भी है जो nuclear power SOLS है। इसकी range 3000 किलोमीटर है। इरान ने अपने drone के जखीरे में भी खास काम किया है। पूरे मिडलिस्ट छित्र की बात की जाये तो इरान आत्मिधादी drone का सबसे बड़ा निर्माता है। इरान के पास मुहाजर 10 नाम का खातक फ्रोन है, जिसकी रेंज 2,000 किलोमीटर है, तो वहीं मुहाजर 10 अपने साथ 300 किलोग्राम का विस्पू टक भी ले जा सकता है। अब सवाल उड़ता है कि इरान ऐसे हालत में क्या कर सकता है? और क्या वाकई में इरान के पास ऐसे परमाणू बंब हैं, जो इसरेल को तबाह कर सकते हैं? जरा देखिये, International Atomic Energy Agency यानी IAEA इरान की परमाणू प्षमता पर क्या दाबा करता है? खोल मिलाकर अगले 24 से 48 घंटे में अगर इसरेल इरान पर परमाणू हमला करता है, तो पूरा पश्ची मेश या परमाणू भट्टी में भस्त हो जाएगी। तो इसराइल और इरान जंग से पूरी दुनिया खोफ में आ चुकी है, इरान ने पांच घंटे तक इसराइल पर मिसाइल और ड्रोन हमले किये है, इरानी जनरों का दावा है कि ये तो अभी ट्रेलर है, युद्ध भी बाकी है, और इस बीच कुछ रेपोर्ट अब दावा किया जाने लगा है कि अगर इरान पर इसराइल और अमेरिका मिलकर हमला करते हैं, तो ऐसी सिथी में रूस इरान के साथ युद्ध मे कूद पड़ेगा, देखियो ये रेपोर्ट झाल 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 झाल